Hello and welcome back dear students to Unacademy JEE channel. I am Sameer Chincholikar, your mathematics mentor, and we are back again with junoon-e-jee session. और आज हम यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक कवर करने वाले हैं, statistics one shot के अंदर। यहाँ पे वैसे भी हर बार ही कवर होता है, लेकिन हाँ यहाँ पर हमारा जो सीरीज चल रहा है junoon-e-jee का, जिसके अंदर हम यहाँ पे बड़े-बड़े टॉपिक्स भी यहाँ पे वन शॉट में फिनिश कर रहे हैं। आपने अभी यहाँ पर जो है स्ट्रेट लाइंस के यहाँ पर वन शॉट डेफिनेटली देखा होगा, मुझे यकीन है। और उसके साथ में यहाँ पर जो है आपका सर्कल्स का भी यहाँ पे वन शॉट होने वाला है इसी वीक में। तो उसके बीच में मैंने सोचा कि यहाँ पर जो एक छोटा मोटा टॉपिक ले लेते हैं, क्योंकि आप यहाँ पे जितनी मेहनत स्ट्रेट लाइन सर्कल्स के ऊपर करने वाले हैं उससे कई गुना कम मेहनत आप यहाँ पे statistics के ऊपर करोगे, लेकिन इसके ऊपर से आपको डेफिनेट क्वेश्चन मिलता है। और आप यहाँ पे आज के सेशन में जितने क्वेश्चंस मैं करा रहा हूं, अगर उतने क्वेश्चंस को भी अगर कर लोगे तो आपको अलग से यहाँ पे जो है हाथ पैर मारने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप यहाँ पे गारंटी के साथ में अपने जो है एक मार्क जो है अपने सॉरी एक क्वेश्चन जो है मतलब चार मार्क अपने यहाँ पर जो है JEE Main के अंदर फिक्स मान सकते हैं। आपको यहाँ पर जो है इसकी फ्रीक्वेंसी देख के काफी आश्चर्य होगा कि यार कितने फ्रीक्वेंटली यहाँ पर जो है statistics के ऊपर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं in last two three years, and ये ट्रेंड आगे भी यहाँ पे डेफिनेटली बरकरार रहने वाला है। अब तो यहाँ पर आपको पता है कि 2023 से इस टॉपिक का इंपॉर्टेंस JEE advanced में भी बनने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर सारे बच्चे इसको अच्छे से पढ़ना स्टार्ट डेफिनेटली कर दें। आपके अंदर लेकिन अगर जुनून की कमी हो रही है तो मेरे ख्याल से ये लाइन आपके लिए यहाँ पे बिल्कुल सही रहेगी। अपने कॉलेज को यहाँ पे लेकिन आपको दिमाग में रखना है, अपने गर्लफ्रेंड को नहीं, ठीक है। जुनून है मेरा बनू मैं तेरे काबिल। हम यहाँ पर जो है ऐसा वैसे जो है जो है रैंडमली तुक्के मार के जो है पहुंचना नहीं चाहते हैं अपने जो है डेस्टिनेशन पे, हम यहाँ पे काबिल बन के वहां तक पहुंचना चाहते हैं। इस बात को भी अपने दिमाग में रखना, और वो एफर्ट लगाने से आपको यहाँ पे कोई रोक नहीं सकता है। काबिल बनने के लिए आपको यहाँ पे जो एफर्ट लगाने हैं वो बहुत ही जेन्युइन होना चाहिए, और अगर वो यहाँ पर आप लगाते हो तो आपको यहाँ पे सिलेक्शन डेफिनेटली तय है। जुनून है मेरा बनू मैं तेरे काबिल, तेरे बिना गुजारा ए दिल है मुश्किल। इस फीलिंग के साथ में यहाँ पर जो है आपने junoon-e-jee के सारे सेशंस को देखना स्टार्ट करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर कुछ सेशंस हमारे यहाँ पे वाकई काफी बड़े होते हैं, छह, साढ़े छह, सात घंटे के भी यहाँ पर जो हमने सेशंस लिए हैं। लेकिन मुझे लगता है कि वो बहुत अमेजिंग तरीका है अपने जो है फाइनल रिवीजन को करने का और यहाँ पर जो टॉपिक्स को सीखने का, अगर आपने बाय चांस उनको पहले नहीं सीखा है तो। लेकिन बच्चों आपको पता होगा कि Unacademy JEE की पूरी टीम यहाँ पर जो है आपके साथ में कनेक्टेड रहती है और आपको यहाँ पर जो है लाइव सेशंस के थ्रू डेडिकेटेडली हर दिन हेल्प करती है। आपके यहाँ पे जेई लाइव डेली के जो सेशंस है, थ्री डॉट के जो सेशंस हैं लगभग खत्म हो चुके हैं। आपको यहाँ पर सारे ही सेशन जो है एक सिंगल लिंक के ऊपर मिल जाएंगे, live daily dot M E slash JEE. जिन बच्चों के पास में यहाँ पे समय थोड़ा सा ज्यादा है उन बच्चों ने यहाँ पे इस लिंक के ऊपर जाके जो डिटेल्ड हमारे यहाँ पर जो लेक्चर्स है उनको डेफिनेटली रेफर करना चाहिए। हालांकि यहाँ पे junoon-e-jee सेशंस भी अपने आप में सफिशिएंट है, लेकिन हाँ इसके बाद में आपको प्रैक्टिस की ज्यादा जरूरत पड़ेगी। अगर आप थ्री डॉट ओ के सेशंस को अगर देखोगे तो आपको यहाँ पर जो है फर्दर प्रैक्टिस भी बहुत ज्यादा करना नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो अपने आप में बहुत ज्यादा डिटेल्ड है और उसके अंदर हमने यहाँ पे कोशिश करी कि आपके JEE Main JEE advance के क्वेश्चंस भी इंकॉर्पोरेट हो जाएं, एंड इससे आपको यहाँ पर जो पीवाईक्यूज वाला टेंशन भी यहाँ पे नहीं होता है, ठीक है। सो बहुत ही अमेजिंग रिसोर्सेज बच्चों आपके साथ में यहाँ पे ऑलरेडी अवेलेबल है, लेकिन हम आपके साथ में यहाँ पे रेगुलरली कनेक्टेड रहते हैं टेलीग्राम के ऊपर भी। आप यहाँ पे T dot M E slash live JEE के साथ में यहाँ पे Unacademy JEE का Telegram Channel ज्वाइन जरूर करें, और उसी के साथ साथ आप यहाँ पर मेरे साथ में कनेक्टेड रह सकते हैं through this ID T dot M E slash Sameer chat, ठीक है। तो काफी आसान है यहाँ पर बच्चों के साथ में जुड़े रहना। और मैं यहाँ पे रिसेंटली ही एक्टिव हुआ हूँ टेलीग्राम के ऊपर एंड uh, मुझे लगता है कि यहाँ पर बच्चों के साथ में जो इंटरेक्शन है, जो हमारा कम्युनिकेशन है, वो बेटर डेफिनेटली हुआ है। आप सबके साथ में यहाँ पे लाइव चैट के अंदर तो मैं काफी आसानी से इंटरेक्ट कर पाता हूँ, लेकिन if sessions are not happening, यहाँ पर अगर जो है लेटेस्ट संडे है या फिर एक दो दिन तक अगर सेशन नहीं है, तब भी यहाँ पर जो है कनेक्शन फील होता है। So make sure that you are here, T dot M E slash Sameer chat, हम यहाँ पर कनेक्टेड हमेशा रहेंगे आपके साथ में। और आप यहाँ पर फर्दर हमारे जो प्रोफाइल है उनको फॉलो कर सकते हो Unacademy App के ऊपर। स्पेशली अब क्योंकि यहाँ पे समय बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है आपके लिए, यहाँ पर हमने जो है Fastrack Revision Series भी लॉन्च कर दी है। आ, उसका आगाज यहाँ पर जो है मेरे ही सेशन के साथ में होने वाला है फ्रॉम फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी, मतलब परसों से। आ, तो हम यहाँ पर बच्चों आ, उसका पूरा का पूरा जो शेड्यूल है आपके साथ में शेयर कर चुके हैं। मेक श्योर कि आप यहाँ पे किसी भी क्लास को उसके अंदर मिस ना करें। और साथ ही साथ आपका क्विक रिविजन सीरीज भी यहाँ पे ऑलरेडी जो है लॉन्च हो चुका है। कई सारे बच्चे यहाँ पर ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं। अगर आपने अभी भी जो है इसका शेड्यूल नहीं देखा है तो आप इस क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं। This is definitely your QR code to success. यहाँ पर आपको जो पूरा कोर्स का पेज है क्विक रिवीजन सीरीज का, वो यहाँ पर दिखाई देगा, पूरा शेड्यूल दिखाई देगा और आपको यहाँ पर जो है पूरी प्लानिंग के साथ में यहाँ पर जो है अपना सिलेबस कंप्लीट करते आएगा। So make sure that you are part of this batch if you are already on plus. अगर प्लस में नहीं हो तो आप यहाँ पे प्लस पे डेफिनेटली आ सकते हैं, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं and that will be your one step ahead towards your preparation. क्योंकि बच्चों अभी भी आपका यहाँ पर जो है कोरोना के वजह से आपका जो प्रिपरेशन का स्पैन है वो यहाँ पे बढ़ते जाएगा। लास्ट uh, दो साल से ये हो रहा है, इस साल भी यहाँ पर एक्सपेक्टेड है कि आपको यहाँ पर ज्यादा समय मिलने वाला है। तो अभी भी आपके पास में यहाँ पे लगभग छह महीने है एडवांस आने आने तक। तो आप यहाँ पे मान के चले कि जो है आपको यहाँ पर जो है अभी भी अगर सब्सक्रिप्शन अगर आप ले रहे हो तो आप काफी कुछ यहाँ पर जो है सीख सकते हो और अपनी लर्निंग को आगे बढ़ा सकते हो। SAMEERLIVE के साथ में आप बच्चों यहाँ पे प्लस चाहे आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लोगे, आपको दोनों में ही यहाँ पर मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट के साथ में अपनी पढ़ाई स्टार्ट करते आ जाएगी। ड्यूरेशन डेफिनेटली आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं कितना है, लेकिन आइकॉनिक में यहाँ पर जो है आपको जो पर्सनल कोच के साथ में यहाँ पर जो है एक डेडिकेटेड मेंटर मिलता है, आपको यहाँ पर जो स्टडी प्लानर मिलता है, notes मिलते हैं, वो सारी चीजें आपको यहाँ पे फर्दर हेल्प करती हैं। तो you can definitely decide between these two and let us start with today's discussion. आज का डिस्कशन यहाँ पर काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। uh, मुझे लगता है यहाँ पर जो है बच्चे statistics को अगर वाकई सही तरीके से देखेंगे तो उनको इस टॉपिक में इंटरेस्ट भी आएगा, वो इनफैक्ट यहाँ पे इसको और ज्यादा एक्सप्लोर करने में इंटरेस्टेड रहेंगे। हालाँकि ज्यादा करने की जरूरत नहीं है, जितना हम यहाँ पर आज करने वाले हैं वो सफिशिएंट है अपने आप में यहाँ पर जो है आपके जो है jee के जो है क्वेश्चन को क्रैक करने के लिए। लेकिन if you really want to understand the importance of this topic statistics, तो आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि statistics बेसिकली यहाँ पर जो है जो है डेटा का बेसिकली जो है यहाँ पे डिस्कशन होता है इसके अंदर। And you will be surprise कि how much important data is. ठीक है, अगर आपके पास में यहाँ पे डेटा है then you can take out some inferences from it, और आपके अगर यहाँ पे इन्फरेंसेस उस डेटा को देख के अगर सही निकले हैं तो आपके फ्यूचर के स्टेप्स आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हो कि आपने यहाँ पर क्या करना चाहिए ताकि आपको यहाँ पर जो है मैक्सिमम आउटपुट मिले। ठीक है, एंड uh, आपको यहाँ पर एक बार फिर से एक जो स्टैंडर्ड डेफिनेशन है वो एक बार दिखाना चाहता हूं मैं। Statistics is a branch of mathematics, मतलब ये बिल्कुल ही एक अलग चीज है, इसको हमने इंपॉर्टेंस के साथ में पढ़ना चाहिए ऐसा ये बोल रहा है।
वर्किंग विद डेटा कलेक्शन, मतलब यहाँ पर, अ, वैसे तो है डेटा का कलेक्शन तो आपको यहाँ पर फर्स्ट स्टेप में करना ही पड़ेगा। अगर डेटा नहीं है तो फिर यहाँ पर आप बेसिकली जो है, अ, करोगे क्या, है ना, काम करने के लिए कुछ तो आपको यहाँ पे रॉ इंफॉर्मेशन चाहिए होती है, ठीक है। So data collection is the first step. After that basically you organise that data systematically. हम यहाँ पर जो है टेबल्स में अरेंज करते हैं, अ, या फिर जो है उसको किसी और तरीके से पाई चार्ट के फॉर्मेट में या फिर बार ग्राफ के फॉर्मेट में जो उसको ऑर्गेनाइज करने की कोशिश करते हैं। उसके बाद क्या करना होता है, हमें उसको एनालाइज करना होता है, इंटरप्रीट करना होता है और फिर प्रेजेंट करना चाहिए इस तरीके से ताकि सामने वाला भी जो है उस डेटा से कुछ ना कुछ इन्फ्रेंस निकालते आए उसको और वो अपने जो है फ्यूचर के स्टेप्स यहाँ पे ले पाए, ठीक है। और डेटा का इंपॉर्टेंस यहाँ पर जो है समझाने के लिए मेरे ख्याल से ये दो कोट्स ही अपने आप में यहाँ पे सफिशिएंट है। यार ये समझो आप, है ना, अगर कोई ये कोट बोल सकता है और अगर ये फेमसली अगर जो है सबको यूजुअली पता होता है तो समझो कि यहाँ पर डेटा कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, स्पेशली इन टुडेज जनरेशन, जहां पर जो है सब कुछ इतना कनेक्टेड है और यहाँ पर हम क्योंकि ऑनलाइन मोड में यहाँ पे हर जगह अपनी इंफॉर्मेशन जो है, अ, अपलोड करते रहते हैं, तो everybody has a lot of data to work on. और इसलिए यहाँ पर जो है आपने देखा होगा कि आजकल यहाँ पर जो, अ, आपके फेसबुक एड्स हैं या फिर इंस्टाग्राम एड्स हैं वो बहुत ज्यादा, अ, सही तरीके से टारगेटेड होते हैं क्योंकि उनके पास में काफी अमेजिंग डेटा अवेलेबल होता है, ठीक है। सो डेटा के लिए दो इंपॉर्टेंट कोट्स जो है, है ना, वो आप सारे बच्चे यहाँ पे ध्यान डेफिनेटली रखें। इन गॉड वी ट्रस्ट, है ना, भरोसा हमें यहाँ पर जो है केवल भगवान में है, ठीक है, लेकिन बाकी और कोई हमसे अगर बात कर रहा है, ठीक है, तो उसको यहाँ पे डेटा लाना पड़ेगा। All others must bring data, तभी हम यहाँ पर आपकी बात में विश्वास करेंगे, अदरवाइज हमें ट्रस्ट डेटा के बिना तो आपके ऊपर नहीं होगा। ये बेसिकली यहाँ पर ये कोट कहना चाहता है। और दूसरा यहाँ पर फिर से important quote is, without data you are just another person with an opinion. आपको लगता है कि यहाँ पर जो है अभी जो है कोरोना के जो है नंबर्स बढ़ेंगे, आपको लगता है कि यहाँ पर जो है आपकी जो है jee की डेट जो है पोस्टपोन हो जाएगी, आपको ऐसा लगता है कि इस बार कट ऑफ जो है कम जाएगा या फिर ज्यादा जाएगा, ठीक है, ये सारी चीजें क्या है, ओपिनियन है एक तरीके से। But if you bring data along with that, अगर आप उसके साथ में डेटा लेके आ जाते हो तो फिर आपकी बात में बेसिकली क्या आता है, दम आता है और लोग आपको फिर यहाँ पे सुनने की कोशिश करते हैं, ठीक है। So that is what is important कि डेटा अगर आपके पास में है तो फिर लोग आपकी बात मानेंगे भी, क्योंकि वो ओपिनियन से बढ़कर एक तरीके से इंटरप्रिटेशन होता है जो आप यहाँ पे प्रेजेंट कर रहे होते हो, ठीक है। सो statistics का यहाँ पर जो है इंट्रोडक्शन आपके दिमाग में यहाँ पर डेफिनेटली बहुत अच्छा होना चाहिए। ये एक बहुत अच्छा, अ, जो है एक तरीके से ब्रांच है मैथमेटिक्स का, लेकिन जस्ट बिकॉज ये यहाँ पे jee के सिलेबस में जो है बहुत कम वेटेज रखता है, इसका ये मतलब नहीं है कि जो है इसका इंपॉर्टेंस कैलकुलस से कम है, ठीक है। रियल लाइफ में अगर देखा जाए तो statistics का भी इंपॉर्टेंस अपने आप में बहुत ज्यादा है। एंड, uh, आपको पता है यहाँ पे कि आप यहाँ पे बहुत ज्यादा स्टैट्स ऑलरेडी याद रखते हो। कितने बच्चे हैं यहाँ पर जो ऑलरेडी हमारे साथ में कनेक्टेड हैं, क्या आपको यहाँ पर पता है कि आप ऑलरेडी बहुत सारे स्टैट्स याद रखते हो? अ, कुछ यहाँ पर क्रिकेट फैंस होंगे डेफिनेटली जिनको यहाँ पर, अ, जो है सभी क्रिकेटर्स के है ना, यहाँ पे कितने मैचेस हो चुके हैं, कितने सेंचुरीज बनाई हैं, उसका हाईएस्ट स्कोर कितना था, है ना, उन्होंने कितने 50 स्कोर किए हैं, कितने 100 स्कोर किए हैं, उनका एवरेज कितना है, ये सारी चीजें बेसिकली आपको यहाँ पे मुंह जुबानी याद होती है अगर आप यहाँ पे वाकई क्रिकेट के फैन हैं तो, ठीक है। और यही चीज बेसिकली आप किसी दूसरे गेम में भी यहाँ पे एक्सटेंड कर सकते हैं। कोई अगर यहाँ पे मेसी का या फिर फुटबॉल का अगर एक तरीके से फैन है या फिर रोनाल्डो का फैन है तो वो उस तरीके से जो है अपना जो है इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है और उसको दिमाग में रखता है, ठीक है। बट इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर आप नोटिस कर रहे हो कि डेटा कलेक्शन जो आपका सोर्स है वहां पर डेटा कलेक्शन इतना अमेजिंग तरीके से इसका मतलब हो रहा है। हर एक बॉल जो वहां पे खेली जा रही है क्रिकेट में दुनिया में कहीं पर भी उसका रिकॉर्ड रखा जा रहा है। क्या इस बात को समझ पा रहे हो कि ये कितनी बड़ी बात है? हर एक क्रिकेट मैच जो खेला जाता है उसके अंदर हर बॉल जो डाली जाती है उसके बारे में जो इंफॉर्मेशन है उसको कहीं ना कहीं रिकॉर्ड किया जा रहा है, ठीक है। एंड उसके अंदर बेसिकली हर एक प्लेयर ने कितने रन बनाए उसको रिकॉर्ड किया जा रहा है, ठीक है। ये सब क्यों कर रहे हैं? ये सब इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें यहाँ पर ऐसा नहीं है कि बस एक रैंकिंग बतानी है कि कौन क्रिकेटर बेटर है, ऐसा नहीं है। लेकिन हमें यहाँ पर let us say as a point of view of coach अगर आप यहाँ पे सोचोगे कि वो अगर डिसाइड करना चाहते हैं कि यहाँ पर अभी प्लेइंग 11 के अंदर मैंने कौन से क्रिकेटर्स को रखना चाहिए, तो क्या उसके पास में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए कि भाई यहाँ पर इस प्लेयर ने हाईएस्ट कितना स्कोर किया है वनडे के अंदर, टेस्ट के अंदर, और आपने जो है टी ट्वेंटी के अंदर इनका एवरेज कितना है। अब एवरेज क्या है? एवरेज बेसिकली वो एक टॉपिक है आपका statistics का जो हम यहाँ पे बेसिकली पढ़ने भी वाले हैं, ठीक है। So things are pretty interesting and data is something that we are very much used to collecting, ठीक है। ऐसा नहीं कि हम यहाँ पे डेटा कलेक्ट नहीं करते हैं, उसको आज यहाँ पे वर्क कैसे करते हैं उसका डिस्कशन बेसिकली हमारे यहाँ पे होने वाला है, ठीक है। ऑलराइट, 2850s, 2850, अच्छा यहाँ पर ये लेकिन जो भी डेटा है ये आई गेस काफी रिसेंट है, ये मैंने आज ही यहाँ पर जो है क्रिक इन्फो से लिया है। सो I am not sure कि आप यहाँ पे अगर कुछ अलग डेटा यहाँ पर मुझे बता रहे हैं लाइव चैट के अंदर वैसे, बट ये आज का ही डेटा है, ठीक है। सो ये मुझे लगता है कि यहाँ पे जो है सही ही होगा। uh, वैसे यहाँ पर जो है it is not just about sports जहां पर आप यहाँ पे डेटा कलेक्ट करते हो। uh, आज के डेट में यहाँ पे सबसे ज्यादा बातें जो हो रही हैं, है ना, कोरोना का, कोरोना का यहाँ पर जो है, uh, जो है डिस्कशन सबसे ज्यादा यहाँ पर होता है, और उसके अंदर भी हम क्या डिस्कस करते हैं, उसके अंदर भी हम यहाँ पर नंबर्स डिस्कस करते हैं, ठीक है। वो क्यों करते हैं? क्योंकि हमें यहाँ पे अगर नंबर्स पता चलेंगे तो हम यहाँ पर कुछ ना कुछ जो है एक तरीके से प्रिकॉशनरी मेजर्स लेना स्टार्ट कर सकते हैं कि यहाँ पर जो है एज ए गवर्नमेंट अगर मैं मिनिस्टर हूं तो यहाँ पर मैं लॉकडाउन लगाने के बारे में कुछ सोच सकता हूं। अगर मैं यहाँ पे एज ए इंडिविजुअल सोच रहा हूं, एज ए फैमिली मेंबर सोच रहा हूं, तो मैं अपने घर वालों को बाहर जाने से मना कर सकता हूं कि यार बाहर मत जाओ, अभी यहाँ पर केसेस बढ़ रहे हैं, ठीक है। So you you understand this कि अगर ये डेटा हमारे पास में अगर नहीं होगा तो हम ये सारी चीजें बताएंगे कैसे, है ना। We should have something to basically to basically conclude कि हमें यहां पर करना क्या है, ठीक है। सो ये यहां पर देख रहे हो, ये कोरोना का बेसिकली आपका जो नंबर ऑफ केसेस का ग्राफ है ये है सत्रह सितंबर लास्ट ईयर, है ना, यहां पर था। उसके बाद में अट्ठाईस मार्च, ओ सॉरी, मेरे ख्याल से अट्ठाईस मार्च भी मेरे ख्याल से यहाँ पे ये लास्ट ईयर का बोलना चाहिए मैंने इसको। और अभी यहाँ पर देखो दस जैन के आसपास, दस जैन के आसपास यहाँ पर जो है फिर से ये ऊपर जाना स्टार्ट कर रहा है, और इसी वजह से यहाँ पर जो है आपके जो jee के डेट्स हैं वो पोस्टपोन होंगे, ऐसा सब यहाँ पर जो है इंटरप्रीट करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर जैसी दिक्कत आई थी मार्च में आसपास जो है यहाँ पर डेटा आपका ऊपर जाना स्टार्ट हुआ था, सेकंड वेव का यहाँ पर जो इंफॉर्मेशन है।
वैसे ही यहाँ पर जो है आपका थर्ड वेव के अंदर बोल रहे हैं कि अभी यहाँ पर जो है आपका फरवरी के आसपास यहाँ पर जो है पीक कहीं ना कहीं आने वाला है, ठीक है। सो ये हम क्या कर रहे हैं, इंटरप्रीट कर रहे हैं, ठीक है। So data is very very interesting and, uh, learning about the, uh, interpretation of the data and using the data will actually make you, uh, one of the leaders in the market. ये आपने सोचना चाहिए, क्योंकि it is not just here, है ना। हमने यहाँ पर क्रिकेट में देख लिया, हमने यहाँ पर जो है, uh, इतने पैंडेमिक वाले सिचुएशन में यहाँ पर देखा कि डेटा का इंपॉर्टेंस क्या है। uh, उसके साथ साथ यहाँ पर आपने ऑब्वियसली बचपन से एक चीज सुनी होगी कि यहाँ पर पॉपुलेशन ग्रो हो रही है, ठीक है। सो ये भी बेसिकली जो है डेटा रखा जाता है किस कंट्री का कितना पॉपुलेशन हो रहा है। उसके अंदर भी आप यहाँ पर ये सोचो कि it is not just about, uh, the just one single number की यहाँ पर पॉपुलेशन कितना है। अ, यहाँ पर इस तरह का भी डेटा आपको यहाँ पर मिलेगा कि, अ, बिलो पॉवर्टी लाइन का यहाँ पर पॉपुलेशन कितना इंक्रीज हो रहा है, कितना कम हो रहा है। अ, आपके यहाँ पर जो है टैक्स पेयर्स का जो नंबर है वो कितना बढ़ रहा है, कितना कम हो रहा है, ठीक है। It is not just about the population that single number, लेकिन आप ये भी बता सकते हो कि, अ, यहाँ पर जो है फीमेल और मेल का यहाँ पर जो जेंडर रेशियो है वो यहाँ पर किस तरीके से चेंज हो रहा है विद ईयर्स। तो हम यहाँ पर जो है डेटा कलेक्शन को, अ, अगर सही तरीके से यहाँ पर जो है परफॉर्म करते हैं और उसको अच्छे तरीके से कलेक्ट कर पाते हैं तो हम यहाँ पर जो है कई सारे अच्छे अच्छे डिसीजंस ले पाएँगे अपने लाइफ में आगे by, uh, by, uh, looking at those informations, ठीक है। सो ये आपका यहाँ पर जो है बताने का मेरा जो पर्पस था, है ना, स्टार्टिंग के यहाँ पर जो 5-10 मिनट मैंने यहाँ पर लिए हैं, uh, just so that you understand कि, uh, ये आपके रियल लाइफ में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। आपका यहाँ पर कैलकुलस हो सकता है कि आप यहाँ पे रियल लाइफ में ज्यादा इस्तेमाल ना करो, लेकिन statistics is something that you are going to use for sure in your real life in coming years, ठीक है। तो ये तो आपको करना ही पड़ेगा। आप यहाँ पे दूसरा एग्जांपल ले सकते हैं कि अगर किसी कंपनी, अ, की अगर मैं बात करूँ, लेटेस्ट यहाँ पे हम टा-, टाटा मोटर्स की बात करें या फिर, अ, मारुति की बात करें, तो यहाँ पर वो क्या कर रहे हैं, ऑटोमोबाइल्स जो हैं, अ, वो यहाँ पर जो है, अ, मैन्युफैक्चर करते हैं, ठीक है। तो उनको भी ये देखना पड़ता है कि कौन सा मॉडल यहाँ पर ज्यादा काम कर रहा है, कौन सा मॉडल यहाँ पर ज्यादा जो है बिक रहा है, तो उसको, उसकी प्रोडक्शन को यहाँ पे इंक्रीज करना चाहेंगे या फिर आगे चल के उसके जैसा ही कोई, अ, मॉडल लॉन्च करना चाहेंगे। सो कंपनीज भी यहाँ पर जो है डेटा डिपेंडेंट होती है अपने आगे के डिसीजंस को लेने के लिए, ठीक है। So all these things are very, very interesting. Uh, we will, uh, basically start off with this small idea of measure of central tendency, ठीक है। हम यहाँ पे कई सारी चीजें करनी होती है डेटा में, हम यहाँ पे लेकिन अपने सिलेबस के अंदर ही रिस्ट्रिक्टेड, uh, रह पाएँगे इस पर्टिकुलर सेशन के अंदर। Uh, so let us get back to the syllabus, जहाँ पर हमें बेसिकली अपने 4 नंबर नजर आते हैं, ठीक है। So measure of central tendency basically ये एक आइडिया है जो आपको जूनियर क्लासेस में भी पढ़ा दिया गया होता है, ठीक है, जहाँ पर हम मीन मीडियन मोड का डिस्कशन करते हैं, ठीक है। तो let us start from there and, uh, the more important discussion will be after this, जहाँ पर हम मेजर ऑफ डिस्पर्शन का डिस्कशन करेंगे, ठीक है। So everybody is with me, everybody is with me already, yes. सारे बच्चे हमारे साथ में यहाँ पर जो कनेक्टेड हैं वो 4 नंबर यहाँ पर डेफिनेटली कमाना चाहते हैं कि नहीं? यस, फर्स्ट टाइम वाला चैप्टर देख रहे हो प्रिंस, अरे यार ये तो चलो अच्छी बात है, चलो है ना, अच्छी बात है। अगर आप यहाँ पे पहली बार देख रहे हो तो आपको यहाँ पे इसके बाद में कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि हमारा वन शॉट सेशन होने वाला है, ठीक है।
ऑल राइट, uh, इन्फिनाइट गेमिंग भी यहाँ पर ये चैप्टर एक बार में कर रहा है। हाँ, वन शॉट यहाँ पर इनफ है बेटा। यहाँ पर जो है इसके पहले भी मैंने यहाँ पर, uh, वैसे ये चैप्टर पढ़ाया था, लेकिन दो तीन साल पहले पढ़ाया था यूट्यूब के ऊपर, और वो भी मैंने यहाँ पर जो है दो सेशन में कंप्लीट कर दिया था। आई एम नॉट एक्सपेक्टिंग कि यहाँ पर जो है आपको दो घंटे से ज्यादा इसके ऊपर स्पेंड करने की लाइफ में जरूरत है, uh, as far as your four marks are concern. Otherwise तो लाइफ में इसका इंपॉर्टेंस वैसे बहुत ज्यादा है, ठीक है। All right, everybody is with me, start करें। यस, uh, कितने घंटे की क्लास होगी? हार्डली दो घंटे की क्लास में यहाँ पे एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ। लेट अस सी, यहाँ पे जो है कुछ एक मिनट ऊपर नीचे डेफिनेटली हो सकते हैं, ठीक है। सो ज्यादा यहाँ पर आपको परेशान नहीं करेंगे। मुझे पता है कि आज अनुपम सर का भी यहाँ पर जो है आपका लेक्चर था junoon-e-jee का, तो कई सारे बच्चों ने उसको भी अटेंड किया है। uh, तो ये थोड़ा सा डबल लोड हो रहा है, बट आई थॉट कि यहाँ पर जो है क्योंकि मैं फ्री था आज, तो आपके ऊपर थोड़ा सा जुल्म ढा देते हैं, ठीक है। Alright, so measure of central tendency. Measure of central tendency मतलब यहाँ पर जो है हम बेसिकली अपने एंटायर डेटा को एक सिंगल वैल्यू से रिप्रेजेंट करना चाह रहे होते हैं, ठीक है। सो, uh, इसका सबसे पहला इंपॉर्टेंट, uh, जो हमारे पास में, uh, uh, वैल्यू होता है, इट इज कॉल्ड मीन। और मीन हम सबको पता है, ठीक है। uh, जैसे कि अगर मैं यहाँ पर आपको, uh, जो है ये बोलूं कि आपके यहाँ पर जो है, uh, पाँच अलग-अलग एग्जाम्स हुए थे, ठीक है, physics, chemistry, maths, English and computer science letter से, ठीक है। आपके यहाँ पर जो ऐसे पाँच अलग-अलग एग्जाम्स हुए थे। आप यहाँ पर बताओ कि ऑन एन एवरेज आपने यहाँ पर कितने नंबर, अ, कमाए हैं इस पर्टिकुलर टेस्ट में, ठीक है, जिसके अंदर ये पाँच अलग-अलग आपके पेपर्स हुए थे। तो आप यहाँ पर क्या करोगे, सारे ही सब्जेक्ट के मार्क्स को ऐड करके फाइव से डिवाइड कर दोगे और वहाँ से एक एवरेज वैल्यू पता चलेगी। सो एज ए टीचर मैं जान पाऊँगा कि आपका यहाँ पर जो बेसिकली, अ, लेवल है प्रिपरेशन का, वो किस नंबर के साथ में मैं एसोसिएट कर सकता हूं। तो आपने अगर हो सकता है कि मैथ्स में तो आपने हंड्रेड स्कोर कर लिया, लेकिन कंप्यूटर साइंस में आपके सत्तर ही आए, ठीक है, तो उसमें से आपका एवरेज गड़बड़ जाएगा और आपके यहाँ पे लेट से एटी फाइव एवरेज निकल कर आए, तो मुझे पता चलेगा कि इस बच्चे के अंदर अभी भी यहाँ पे इंप्रूवमेंट का स्कोप है, कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है इसको और आगे पुश किया जा सकता है, ठीक है। So that is how mean works. हम यहाँ पर क्या करते हैं, अपने जितने भी ऑब्जर्वेशन होते हैं उनको ऐड करके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड कर देते हैं, एंड ये आपको याद दिलाएगा ऑब्वियसली अर्थमेटिक मीन का, जो हम यहाँ पे सीक्वेंस एंड सीरीज में भी पढ़ते हैं, ठीक है। सो, इसका नोटेशन मेरे ख्याल से यहाँ पर जो है आपके साथ में यहाँ पे जो शेयर किया गया है, इसके साथ में सारे बच्चों ने कंफर्टेबल हो जाना चाहिए। हम अपने जो डेटा पॉइंट्स होते हैं उनको वेरिएबल के फॉर्मेट में अगर रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो हम उसको एक्स आई, आई यहाँ पे सबस्क्रिप्ट में है, ठीक है। आई सबस्क्रिप्ट में क्यों है? क्योंकि अगर मैं यहाँ पे अपना सिग्मा ओपन करूँगा तो होगा क्या, मैं अगर अपना सिग्मा ओपन करूँगा तो यहाँ पर सिग्मा, अ, जो है अपने आई की जो वैल्यू है वो यहाँ पे यूज करवाना स्टार्ट करेगा, ठीक है। तो अगर यहाँ पे आई की वैल्यू वन आएगी तो ये एक्स वन बनेगा, आई की वैल्यू टू आएगी तो ये एक्स टू बनेगा, और इस तरीके से आपका यहाँ पर जो है पूरा एक्सपांशन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे जो है एक्स वन से लेके एक्स एन तक की वैल्यूज को हमें ऐड करना है। सिग्मा का मतलब ही एडिशन होता है। हम यहाँ पे सीक्वेंस सीरीज में ये सारी चीजें क्योंकि पहले पढ़ चुके हैं, तो आपको यहाँ पर जो है ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी इन फॉर्मुलेज को समझने में और यूज करने में। इनफैक्ट आगे चल के मैं यहाँ पे सीक्वेंस सीरीज के जो आइडियाज हैं उनको फर्दर यहाँ पे यूज करूँगा आपको कॉन्सेप्ट को समझाने में, फॉर्मुले को चेंज करने में, ठीक है। सो आपके यहाँ पर सबसे पहला आइडिया क्या है कि आपको यहाँ पर सब वैल्यूज को ऐड करके divide by number of observation करते आना चाहिए। इसको हम क्या कहते हैं, मीन कहते हैं, ठीक है। And with this basic idea also can we do a question on JEE Main? Yes, is everybody ready to do it? JEE Main 2017 में इस आइडिया पे क्वेश्चन आ गया था, मतलब ये क्वेश्चन तो उन बच्चों ने भी क्रैक कर दिया होगा जिन्होंने यहाँ पर statistics पढ़ा तक नहीं है।
जिन्होंने यहाँ पे statistics नहीं पढ़ा, जिन्होंने यहाँ पर जो है बस मीन का आइडिया बचपन में कहीं सुना हुआ है, वो बच्चे भी यहाँ पे जो है एटलीस्ट चार नंबर तो इस क्वेश्चन के थ्रू 2017 में कमा सकते थे। तो हम भी यहाँ पर नंबर कमाते हैं, थोड़ा कॉन्फिडेंस गेन करते हैं, फिर यहाँ पर जो है अपने टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे। देखो यहाँ पर क्या चल रहा है, the mean age of 25 teachers in a school is 40 years, है ना। आपके पास यहाँ पर टीचर्स कितने हैं स्कूल में, 25 टीचर्स हैं। तो आपने क्या किया होगा, सारे के सारे 25 टीचर्स की एज पूछी होगी, पहले वाले की x1 as I है, दूसरे वाले की x2 as I है, ऐसा करते करते यहाँ पे, अ, x25 है ना, सारे सारे आपने यहाँ पर जो एजेस है उनको ऐड किया होगा और फिर उसको आपने यहाँ पे जो है 25 से डिवाइड कर दिया होगा, और ये आपका जो वैल्यू निकल कर आता है ये कितना आया है, ये बेसिकली 40 निकल कर आया है, है कि नहीं। ऐसे ही डेटा दिया हुआ है तो हम अपनी इक्वेशन ऐसे ही बनाएंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पे इसका मतलब जो पता चला है वो क्या है, आप अगर यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हो तो कितना हो जाएगा, ये हजार के बराबर हो जाएगा, ये हजार हो जाएगा। और ये जो आपके इसमें x1, x2, x3 up to x25 का सम है, इसको मैं यहाँ पे सिग्मा xi लिख दूं, कंफर्टेबल है सारे बच्चे इसके साथ में। तो हमने यहाँ पर सारे के सारे टीचर्स का जो एज का सम है वो पता कर लिया कि अभी यहाँ पर इनका एज का सम जो है वो 1000 के बराबर है। अब हुआ क्या कि एक टीचर जो है काफी बुजुर्ग हो गए थे, है ना, अ, वो 60 साल के हो गए थे, तो उन्होंने यहाँ पे रिटायरमेंट ले लिया। A teacher retires at the age of 60 years and a new teacher is appointed in his place, ठीक है। तो हमें यह भी पता चलता है यहाँ पे कि वो मेल टीचर था, ऐसा क्यों पता नहीं, लेकिन हाँ ये हमें पता चलता है, ठीक है। ऑलराइट, सो होता क्या है, है ना, यहाँ पर अब हमें क्या करना पड़ेगा कि भाई एक टीचर अगर चला गया है तो आपका जो एज का टोटल है वो यहाँ पे कम हो जाएगा, लेकिन एक टीचर आ भी गया तो आपका एज, एज का टोटल जो है वो थोड़ा सा बढ़ भी जाएगा। तो मेरा जो यहाँ पे एज का टोटल है, जिसको मैं यहाँ पे सिग्मा एक्सआई और ब्रैकेट में सबस्क्रिप्ट में न्यू लिख रहा हूं नीचे, है ना, ये नोटेशन भी हम यहाँ पे जो है काफी बार इस्तेमाल करने वाले हैं, तो पहले क्वेश्चन से इस्तेमाल करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। अ, सिग्मा एक्सआई ही कर रहे हैं फिर से, फिर से यहाँ पर जो है एजेस का सम ही निकाल रहे हैं, लेकिन नया वाला, नया वाला सिनेरियो क्या है कि आपने टोटल जो यहाँ पे एज का करके रखा था उसमें से ये 60 ईयर वाले जो एजुकेटर है वो तो गए, है ना, वो तो यहाँ पे जो है रिटायर हो गए, तो उनका एज आपको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। लेकिन एक नया एजुकेटर आया है, यंग एजुकेटर आया है, जिसकी एज हमें यहाँ पे पता नहीं, तो मान लेते कि उसकी एज यहाँ पे अभी ए के बराबर है, ठीक है। So this becomes your new sum of ages of all the educators, ठीक है। और, अ, आप अब यहाँ पर क्या करना चाहते हो, आप ये बोलना चाहते हो कि अब आप अगर इनका मीन फाइंड करोगे तो उसकी वैल्यू अगर 39 निकली है तो वो नए एजुकेटर की, नए टीचर की यहाँ पर एज कितनी थी, ठीक है। तो हम यहाँ पर फिर से अपना फॉर्मूला वही इस्तेमाल करेंगे मीन का, जो हम यहाँ पे पहले से जानते हैं कि मीन जो आपका होता है, इसका भी नोटेशन एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। एक्स बार, एक्स बार जो है वो आपका बेसिकली यहाँ पे मीन का फॉर्मूला है। वो होता क्या है, वो यहाँ पे sigma X I upon number of observations के बराबर होता है। तो इसको भी आप यहाँ पे न्यू लिख लो ताकि आपको यहाँ पे कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। हम यहाँ पे नए वाला वैल्यू इस्तेमाल करना चाहते हैं। एक्स बार यहाँ पर नया निकला कितना है, 39 के बराबर निकला है, ठीक है। और हमारे यहाँ पर नंबर ऑफ एजुकेटर्स जो है वो चेंज नहीं हुए हैं, पहले भी 25 ही थे, अभी भी हमारे पास में 25 ही हैं। और ऊपर हमारे पास में लेकिन कितना आ जाएगा, ऊपर हमारे पास में यहाँ पर आ जाएगा 940, प्लस ए, ठीक है। यहां से सिंपल सी इक्वेशन सॉल्व करो, अपना आंसर निकालो, चार नंबर कमाओ, खुश हो जाओ, ठीक है। तो ये आपका ये ये कभी कभी जो है लेवल हो जाता है JEE Main का, इसलिए जो है आ, भरोसा नहीं है कुछ, लेकिन कभी कभी अच्छे क्वेश्चन भी आ जाते हैं, ठीक है। तो statistics के ऊपर अभी हम आगे चल के क्वेश्चन करेंगे, ऐसा नहीं कि ये सबसे जो है बकवास चैप्टर है, इसके ऊपर भी कैलकुलेशन इंटेंसिव क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं, ठीक है। चलो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो इसको कितना हो जाएगा, ये आपका बेसिकली हो जाएगा 975 के बराबर, और सॉल्व करके आपको यहाँ पर जो है ए का वैल्यू मिल रहा है कितना, 35 के बराबर। जो नया टीचर यहाँ पर ज्वाइन किया है स्कूल में उसकी एज बेसिकली यहाँ पे 35 के बराबर है, मतलब सी आंसर यहाँ पर आपका करेक्ट होना चाहिए। सारे बच्चे कर पा रहे हैं इस सवाल को? यस, सी मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ कई सारे बच्चे यहाँ पे आंसर कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। तो हम यहाँ पर आगे बढ़े, अपने नए डिस्कशन की तरफ बढ़ते हैं। यस, आज का लेक्चर बच्चों आपने अगर यहाँ पे कंप्लीटली देख लिया है तो मैं यहाँ पर गारंटी कर सकता हूँ कि देखो आपका statistics वाला जो एक क्वेश्चन है वो तो पक्के से आप यहाँ पे सॉल्व करके आओगे ही आओगे, एंड इससे बेहतर क्या हो सकता है, है ना। इतना कॉन्फिडेंस तो हमें यहाँ पे और किसी चैप्टर के ऊपर नहीं है, है ना। Let us have at least this this confidence कि हम ये चार नंबर तो हमारे कमा के ही दिखाएंगे, ठीक है। ऑलराइट, तो हमारे यहाँ पर मीन का भी हमने एक सिंपल वाला फॉर्मूला डिस्कस किया था जिसके अंदर sigma X I upon N करके हमारा आंसर आता है, लेकिन कभी-कभी हमारे पास में जो डेटा होता है वो काफी ज्यादा होता है, और क्योंकि डेटा काफी ज्यादा होता है इसलिए पॉसिबिलिटी बनती है कि सेम डेटा बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है, सेम डेटा बार बार रिपीट हो रहा है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे जो है अगर हंड्रेड जो है स्टूडेंट्स की अगर लेट से एक क्लास इमेजिन करूं, तो मेरे पास में अगर हंड्रेड स्टूडेंट्स एक क्लास के अंदर और मैं अगर यहाँ पे जो है फिफ्टी मार्क्स का अगर एक टेस्ट लूं, तो फिफ्टी मार्क्स का अगर मैंने मैथमेटिक्स का टेस्ट लिया तो हो सकता है कि बहुत सारे बच्चे यहाँ पे फोर्टी मार्क्स लेकर आएंगे, बहुत सारे बच्चे यहाँ पर जो है थर्टी मार्क्स लेके आएंगे। तो वो जो बहुत सारे आपके डेटा पॉइंट्स हैं उनको हम कलेक्ट करके एक साथ भी तो लिख सकते हैं ना, ठीक है। तो उस चीज को बेसिकली हम कहते क्या है, फ्रीक्वेंसी, कि आपका यहाँ पर एक पर्टिकुलर डेटा पॉइंट जो है, है ना, कि पचास में से आपके यहाँ पे कुछ बच्चों ने चालीस नंबर लाए, ठीक है, वो कितने हैं बच्चे, उसको हम यहाँ पर कहते हैं फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो लेट से यहाँ पर जो है पांच बच्चे हैं जिन्होंने चालीस नंबर लाए हैं, उसके बाद में यहाँ पे तीस नंबर लाने वाले बहुत सारे बच्चे हैं, ठीक है, उसके साथ में यहाँ पे जो है फेल होने वाले भी बहुत सारे बच्चे हैं, लेट से पच्चीस बच्चे यहाँ पे फेल हो रहे हैं, ठीक है। So I can basically collect my information something like this. और कुछ बच्चे बहुत ही होनहार हैं, है ना, तो यहाँ पर मान लेते हैं कि पांच है वो ऐसे बच्चे जो बहुत ही होनहार है, जो यहाँ पे फोर्टी नाइन मार्क्स लेके आ रहे हैं, ठीक है, पचास में से पचास तो कोई लाता नहीं है, ठीक है। सो पांच ऐसे बच्चे हैं जो बेसिकली आपके फोर्टी नाइन मार्क्स लेके आ रहे हैं, ठीक है, कहीं ना कहीं तो नंबर कटेंगे आपके। तो हम यहाँ पे अब इस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन को ज्यादा बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। मुझे पता है कि यहाँ पर पांच बच्चे हैं जिनके चालीस नंबर आए हैं, तो मैं यहाँ पे या तो चालीस प्लस चालीस प्लस चालीस प्लस चालीस प्लस चालीस करूं, ऐसा पांच बार करूं, या फिर मैथमेटिकली मुझे पता है ना कि वो क्या होता है, वो तो बेसिकली चालीस इंटू पांच ही होता है ना। So why not create another table which is basically F I into X I, ठीक है। मैं यहाँ पे चालीस प्लस चालीस प्लस चालीस क्यों करूं, मैं यहाँ पे पांच बार चालीस प्लस चालीस प्लस चालीस प्लस चालीस प्लस चालीस क्यों लिखूं, मैं यहाँ पे उसको डायरेक्टली चालीस इंटू पांच लिख लेता हूं ना। वैसे मैं अगले वाले को यहाँ पे जो है तीस इंटू पंद्रह लिख लेता हूं ना, ठीक है। यहाँ पर मुझे तीस कितने बार लिखना पड़ेगा, पंद्रह बार, thirty plus thirty plus thirty plus thirty क्यों लिखना है वो, ठीक है। हम यहाँ पे उसको डायरेक्टली मैथमेटिकली जानते हैं कि वो थर्टी इंटू फिफ्टीन के बराबर है, ठीक है। So what we do is we create another value which is F I into X I.
और अगर मैं इस पर्टिकुलर कॉलम का एडिशन करूंगा तो मुझे क्या ये गारंटी है कि, अ, वो जो इंडिपेंडेंट छोटे-छोटे वैल्यूज थे मेरे पास में, बहुत सारे 40 लिखे हुए थे, बहुत सारे 30 लिखे हुए थे, बहुत सारे 10 और बहुत सारे 49 लिखे हुए थे, ठीक है, अ, वो बहुत सारे वैल्यूज को ऐड करके जो मेरे पास में वैल्यू आने वाली थी, क्या वो sigma F I X I से वही वैल्यू आएगी? अगर मैं इस कॉलम का एडिशन कर लूंगा तो मेरे पास में क्या वही वैल्यू आएगी? मतलब मेरे पास में यहाँ पर जो डेटा पॉइंट्स है उनका ही सम आने वाला है। तो यही काम हम यहाँ पे बेसिकली करते हैं अगर हमारे पास में फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन होता है तो इसको क्या कहते हैं, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन, जहां पर आपको, अ, डेटा जो है और भी ज्यादा कंप्रेस तरीके से दिया हुआ है, आपको यहाँ पर जो है ज्यादा ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ रही, ठीक है। सो उस केस में आप यहाँ पर ये बोल सकते हो कि rather than doing, uh, X one plus X one plus X one multiple times, आप यहाँ पे जो है F one into X one कर दो, F two into X two कर दो, और उसी चीज को यहाँ पर हम लिखते कैसे हैं, sigma F I X I से लिखते हैं। और नीचे हमारे यहाँ पर जो फॉर्मूला है वो क्या बोलता है कि नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस आपके आने चाहिए। So number of observations basically आपके कितने हो जाएंगे? अगर आप यहाँ पर फ्रीक्वेंसी की बात करो तो यही तो बता रहे थे कि कितने बच्चे, कितने बच्चे हैं जिनके 40 नंबर आए हैं, कितने बच्चे हैं जिनके 30 नंबर आए हैं, कितने बच्चे हैं जिनके 10 नंबर आए हैं, समझ रहे हो? तो कितने बच्चे हैं वही तो आपके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस हैं। तो अगर आप यहाँ पे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन निकालना चाहते हो तो आपके यहाँ पे सिग्मा एफ आई ही तो होना चाहिए। So the formula that we, uh, remember, another formula that we remember for mean is sigma F I X I upon sigma F I, sigma F I X I upon sigma F I, ठीक है। ये सिंपल सा आपका यहाँ पे रिलेशन है, अ, और मुझे लगता है कि एक छोटा सा सवाल इसके ऊपर भी बनना चाहिए। और यहाँ पे jee main 2020 में एक सवाल आया है, लेकिन इसको देख के आप यहाँ पे हो सकता है कि घबरा जाएं, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा जो इंफॉर्मेशन दिया है वो बाइनोमियल के हमें यहाँ पे याद दिला रहा है। इनफैक्ट यहाँ पर जो है इसका वर्किंग भी अगर, अगर आप यहाँ पे करते हो तो आपको बाइनोमियल थ्योरम के फंडे थोड़े बहुत तो एटलीस्ट यहाँ पे बेसिक लेवल के पता होने चाहिए, ठीक है। अ, इसके पहले वाले क्वेश्चन में सी आंसर बहुत सारे बच्चों ने लाइव चैट में दे दिया था। अ, देखते हैं यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन कितने बच्चे सही तरीके से आंसर कर पाते हैं, ठीक है। जल्दी बताओ इस क्वेश्चन का आंसर कितने बच्चे यहाँ पे निकाल के बता सकते हैं। Let me just check, let me just have the live chat in front of me and let us see कि how many of you can get to this answer. बड़ा ही आसान सवाल है वैसे, बिलीव मी, बहुत आसान सवाल है, लेकिन क्या आपको यहाँ पर थोड़ा भी कॉन्फिडेंस है? अगर आपको कॉन्फिडेंस है अपने बाइनोमियल के नॉलेज के ऊपर तो आप इसको डेफिनेटली कर सकते हैं, ठीक है। ऑलराइट, तो let us, let us try this. अच्छा, यहाँ पर जो है, अ, साक्षी 4 आंसर बता रही है, नहीं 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 नहीं, करो जल्दी करो जल्दी करो, ठीक है। यहां पर क्या बोला जा रहा है, consider the data x taking the values 0 this this this, ठीक है। मतलब ये आपके वैल्यूज हैं, ठीक है। आपका xi जो है वो क्या क्या है, 0 है, 2 है, 4 है, 8 है, ठीक है। इस तरीके से आगे जा रहा है, कहां तक जा रहा है, ये टू रेस टू एन तक जा रहा है, ठीक है। तो ये आप समझ गए कि ये टू रेस टू वन है, टू रेस टू टू है, टू रेस टू थ्री है, इस टाइप से टू रेस टू एन तक जा रहा है। और इसका जो फ्रीक्वेंसी है, हर एक डेटा पॉइंट जो है वो कितने बार रिपीट हो रहा है वो भी उसने यहाँ पर देखे रखा है। पहला वाला जो है वो एन सी जीरो, दूसरा वाला जो है वो एन सी वन, तीसरा वाला जो है वो एन सी टू, ऐसा करते करते आप यहाँ पर जो है एन सी एन तक जा रहे हैं, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे अब जो है मीन अगर इसका निकालना चाहता हूं तो यहाँ पर मेरा जो आइडिया है वो क्या है कि भाई आप अगर यहाँ पे मीन निकालना चाहते हो तो आप यहाँ पे sigma F I X I upon sigma F I करोगे, मतलब इन दोनों का प्रोडक्ट वाला यहां पर जो है आप यहां पे सम लिखना स्टार्ट करो। सो 0 इंटू एन सी जीरो।
Zero into N C zero, उसके बाद में टू इंटू, मतलब इसको मैं टू की पावर वन लिखना चाह रहा हूं, टू इंटू एन सी वन, उसके बाद मैं फोर को यहां पर मैं टू रेस टू टू लिखना चाह रहा हूं, two raise to two into N C two, और ये बेसिकली आपका ओवरऑल आगे तक जाएगा। कहां तक जाएगा? ये टू रेस टू एन के साथ में एन सी एन लिखवाएगा आपसे, ठीक है। टू रेस टू एन के साथ में मल्टीप्लाई क्या करवा रहा है? एन सी एन। अच्छा यहां पर एन सी एन आना चाहिए, so sorry, let me just change it, N C N आएगा एंड में, ठीक है। ऑलराइट, सो, uh, यहां पर आपका डिनोमिनेटर क्या बनना चाहिए उसके ऊपर भी डिस्कशन करते हैं। आपका जो डिनोमिनेटर है वो बेसिकली यहां पर आना चाहिए sigma F I. Sigma F I मतलब यहां पर क्या आ रहा है? N C zero plus N C one plus N C two, ऐसा करते करते आपको एन सी एन तक जाना है, ठीक है। वैसे जिनको यहाँ पे बायनोमियल के ऊपर कॉन्फिडेंस है वो तो यहाँ पे झट से इसको जो है समझ जाएंगे कि ये क्या लिखा हुआ है। जिनको थोड़ी सी दिक्कत आती है उनको यहाँ पर मैं हेल्प कर देता हूँ कि आपको यहाँ पर जो है जब भी सीरीज का सम पूछा जाता है तो आपको कहीं ना कहीं एक स्टैंडर्ड सीरीज के साथ में स्टार्ट करना होता है discussion. And let us take this series, है ना, वन प्लस एक्स की power n, one plus x की पावर एन का यहाँ पर एक्सपांशन जो है that is N C zero plus N C one into x plus N C two into x square, है ना, plus N C three into x cube, ऐसा करते करते ये आगे तक जाता है N C N into x की पावर एन। इस तरीके से बेसिकली पूरा एक्सपांशन लिखा हुआ होता है। हम यहां पर जानते क्या हैं? हम यहां पर जानते हैं कि हम यहां पर अपने हिसाब से वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। अगर आप यहां पे x की वैल्यू थोड़ी देर के लिए वन सब्स्टिट्यूट करोगे तो आपको यहां पे काफी अच्छा आंसर मिलेगा, है ना। x की वैल्यू वन अगर आप सब्स्टिट्यूट करते हो तो आपको ये नीचे जो लिखा हुआ है एग्जैक्टली यही दिखाई देना चाहिए। वन डालोगे तो लेफ्ट हैंड साइड में आपको टू रेस टू एन दिखाई देगा और राइट हैंड साइड में आपके पास में यहाँ पे आएगा N C zero plus N C one plus N C two, और ऐसा करते करते ये एन सी एन तक, विच इज एग्जैक्टली अगर exactly our sigma F I, ठीक है। तो इसका मतलब आपका डिनोमिनेटर क्या कंप्रेस होगा? आपका डिनोमिनेटर यहां पर जो है टू रेस टू एन में कंप्रेस होगा। और अगर आप यहां पे ध्यान से देखो तो इसी के अंदर x की वैल्यू टू डाल के आपको एक्चुअली अपना न्यूमरेटर लगभग मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप n की वैल्यू टू डालते हो तो यहाँ पे थ्री रेस टू एन आएगा, लेकिन राइट हैंड साइड में यहां पर क्या आ रहा है, N C zero plus N C one into two plus N C two into two square, और ऐसा करते करते ये जा रहा है एन सी एन इंटू टू की पावर एन तक। क्या नोटिस किया आपने यहाँ पे? यहां पर एन सी वन के साथ में टू आ गया, एन सी टू के साथ में टू स्क्वायर आ गया, ठीक है, यही हमें चाहिए था। एन सी वन के साथ में टू आ गया, एन सी टू के साथ में टू स्क्वायर आ गया, एन सी एन के साथ में टू रेस टू एन भी आ गया, एन सी एन के साथ में टू रेस टू एन भी आ गया है। लेकिन अगर आप यहां पे ध्यान से देखो तो हमारी जो रिक्वायरमेंट है उसके अंदर एक्चुअली एन सी जीरो नहीं चाहिए था हमें, क्योंकि वो तो जीरो के साथ में मल्टीप्लाई होकर खत्म हो जाएगा, ठीक है। सो ये एडिशनल क्वांटिटी है जिसकी वैल्यू किसके बराबर होती है, वन के बराबर होती है, जिसको आप लेफ्ट हैंड साइड में एक्चुअली भेज सकते हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड में अगर आप इसको भेजते हो तो ये वैल्यू कितनी बनेगी, three raise to n minus one. तो यही चीज बस आपको अब इस्तेमाल करनी है, ठीक है। देयरफॉर हम यहां पर बोल सकते हैं कि आपका जो मीन है जिसकी वैल्यू यहां पर आपको दी हुई है seven twenty eight upon two raise to n, वो कैसे कैलकुलेट होगी? न्यूमरेटर में आपके पास में यहां पर आएगा ये वाला इंफॉर्मेशन यहां से लेके यहां तक, और यहां से लेके यहां तक का जो ब्रैकेट है ये basically three raise to n माइनस वन के बराबर है और नीचे आपके पास में कितना आएगा, ये पूरा bracket which is two raise to n, two raise to n, two raise to n आपका कैंसिल हो जाएगा। ये वन इस तरफ आके इसको बनाएगा seven twenty nine which is a very good value. आपका थ्री रेस टू एन जो है वो अगर सेवन ट्वेंटी नाइन के बराबर है तो आपका एन का वैल्यू कितना होना चाहिए, जल्दी से सोचो, एन का वैल्यू आपका क्या छह होना चाहिए? यस, बहुत बढ़िया। तो आपको यहां पर फील आ गई कि जो है थोड़ा सा यहां पर जो है घबराहट होती है बाइनोमियल देख के, लेकिन अगर आपको बेसिक आइडिया भी अगर बाइनोमियल का है तो आप इस टॉपिक को बेसिकली जो है सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, बढ़ जाए आगे। यस, ऑल राइट, ग्रेट। तो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे अपने नेक्स्ट डिस्कशन की तरफ बढ़ते हैं and let us let us move on and understand कि अपार्ट फ्रॉम मीन हमारे पास में यहाँ पे और क्या क्या इंफॉर्मेशन है। हाँ, एक चीज लेकिन मीन के अंदर हम फर्दर डिस्कस करना चाहेंगे, uh, बिफोर मूविंग ऑन, और हमें यहाँ पर जो है मेजरली वैसे क्या डिस्कस करना है, हमें मेजरली यहाँ पर जो है स्टैंडर्ड डिविएशन का डिस्कशन करना है। ठीक है, but that has to come after the discussion of mean, क्योंकि स्टैंडर्ड डिविएशन फाइंड करने में भी आपको मीन का कैलकुलेशन करना पड़ता है पहले। ठीक है, इसलिए हम यहाँ पर जो है मीन को इतने डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं। एंड इनफैक्ट, uh, डिस्कशन का यहाँ पर इंपॉर्टेंस भी आपको समझ में आ रहा होगा कि यार अगर प्रीवियस ईयर में इनफैक्ट ट्वेंटी ट्वेंटी में ही अगर सवाल आया है तो हमें यहाँ पे इसको भी एक बार प्रैक्टिस में तो रखना चाहिए। ठीक है, सो, uh, अपार्ट फ्रॉम, uh, the, uh, frequency वाला आइडिया, एफ आई एक्स आई वाला idea and the standard add करके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करो, मीन के अंदर हमें यहाँ पर जो है ग्रुप्ड मीन के बारे में भी एक बार पता कर लेना चाहिए। तो ग्रुप्ड मीन का आइडिया यहाँ पर जो है अपने दिमाग में यहाँ पे क्लियर करना स्टार्ट करते हैं। ग्रुप्ड मीन का मतलब क्या है? ग्रुप्ड मीन का मतलब यह है कि आप यहाँ पे इमेजिन करो जैसे कि आपके स्कूल में यहाँ पे बेसिकली, अ, क्लास इलेवेंथ या फिर क्लास ट्वेल्थ, जो भी आप इमेजिन करना चाहते हो, क्लास ट्वेल्थ के अंदर बेसिकली दो अलग-अलग सेक्शंस हैं। ठीक है, ये सबसे आसान तरीका होता है अपने ग्रुप मीन के आइडिया को समझने के लिए। ठीक है, आपके पास में यहाँ पर जो है दो अलग-अलग सेक्शन है, लेट अस से एक ट्वेल्थ ए है और एक आपका ट्वेल्थ बी है। ठीक है, ट्वेल्थ ए के अंदर यहाँ पर जो है number of students let us से एन वन है, ट्वेल्थ बी के अंदर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आपके एन टू है। अ, आपका यहाँ पर जो है फाइनल्स का एग्जाम था, है ना, ट्वेल्थ का यहाँ पर जो है आपका एग्जाम हुआ और, अ, प्री बोर्ड्स हुए, है ना, ट्वेल्थ के आपके प्री बोर्ड्स हुए, प्रीलिम्स हुए, और यहाँ पर जो है, अ, दोनों ही क्लास के बच्चों ने उसी सेम पेपर को बेसिकली सॉल्व किया। ठीक है, अब जो यहाँ पे ट्वेल्थ ए की क्लास टीचर है उसने क्या किया, उसने बेसिकली इस क्लास का मीन फाइंड आउट करके रख लिया, जिसका नाम हम रखते हैं यहाँ पे एक्स वन बार। ट्वेल्थ ए जो सेक्शन है उसकी जो क्लास टीचर है उसने अपने क्लास के बच्चे जो हैं उनका मीन कैलकुलेट कर लिया। कैसे किया होगा, हर एक के मार्क्स को ऐड किया, नंबर ऑफ स्टूडेंट से डिवाइड किया। और वैसे ही यही काम किसने किया, ट्वेल्थ बी के क्लास टीचर ने भी किया, है ना। उस क्लास में जितने बच्चे थे उन सबके मार्क्स को ऐड किया और फिर जो है नंबर ऑफ स्टूडेंट से डिवाइड कर दिया, तो उनके पास में यहां पर जो है वैल्यू, अ, ऑलरेडी रखी हुई थी। लेकिन अब ये जो इंफॉर्मेशन है, अ, ये इंडिविजुअली क्लास टीचर के लिए तो काफी इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये इंफॉर्मेशन लेके जब ये दोनों, अ, प्रिंसिपल के पास में जाएंगे तो प्रिंसिपल क्या बोलेगा, Principal will not distinguish between twelfth A and twelfth B, ठीक है। प्रिंसिपल के लिए तो सारे ही बच्चे यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ के हैं, ठीक है। तो उनको क्या चाहिए होगा, प्रिंसिपल को चाहिए होगा यहाँ पे कि यार आप ओवरऑल मुझे बताओ कि क्लास ट्वेल्थ के बच्चे किस तरह से परफॉर्म कर रहे हैं हमारे प्रीलिम्स के अंदर। तो यहाँ पे हम या तो अब जो है दोनों क्लास के बच्चे के नंबर्स एक साथ ऐड करें और फिर दोनों क्लास में जितने स्टूडेंट्स हैं उससे डिवाइड करें, या फिर हमारे पास में अगर ऑलरेडी दोनों क्लास के इंडिविजुअल मीन्स अवेलेबल हैं तो हम उन मीन्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अपने जो है फाइनल इंफॉर्मेशन तक पहुँचने के लिए, ठीक है। And that is that is how we basically calculate grouped mean, कि अगर दो अलग-अलग ग्रुप्स थे और उनको भी आपने अगर मिला के एक सिंगल ग्रुप बना दिया तो फिर उस नए ग्रुप का आपका जो मीन है वो वैल्यू कैसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं वन गो में, वो बेसिकली ये फॉर्मूला है, है ना। और वो आप यहाँ पे समझो कि आपने यहाँ पर जो आपने यहाँ पर जो बेसिकली एक्स वन बार निकाला होगा वो कैसे निकाला होगा। एक्स वन बार निकालने के लिए आपने यहाँ पर जो है आ, सारे के सारे जो वैल्यूज हैं क्लास ए के, है ना, उनको ऐड किया होगा और फिर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स मतलब एन वन से डिवाइड किया होगा। तो अगर यहाँ से मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूं तो मुझे यहाँ पे क्लास वन, क्लास ए है ना, सेक्शन ए के बच्चों के जो टोटल मार्क्स है वो पता चल जाएँगे क्रॉस मल्टीप्लाई करके, क्योंकि टोटल मार्क्स को जब मैंने यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट से डिवाइड किया था तभी तो मेरे पास में एवरेज आया था उस क्लास का, ठीक है। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके यहाँ पर क्या आया, एन वन एक्स वन बार से मेरे पास में क्या आया, उस क्लास के सारे के सारे बच्चों के मार्क्स का सम आ गया डायरेक्टली, ठीक है। और यही काम अगर मैं यहाँ पे करता हूं एक्स टू बार के लिए, कि एक्स टू बार जब यहाँ पे कैलकुलेट किया होगा यहाँ पे सेक्शन बी के क्लास टीचर ने, तो यहाँ पर क्या किया होगा, उन्होंने यहाँ पर सारे के सारे बच्चों के मार्क्स को ऐड किया होगा जहां पे सेक्शन बी में बिलोंग करते थे, और फिर यहाँ पे सेक्शन बी में जितने बच्चे थे उससे उन्होंने डिवाइड किया होगा, ठीक है। सो अगर आप इस इक्वेशन को क्रॉस मल्टीप्लाई करते हो तो आपको यहाँ पे फिर से सिग्मा एक्स आई मिल जाता है सेक्शन बी का, और वो कितना है एन टू एक्स टू बार के बराबर है। सो ये दोनों ही हमारे पास में इक्वेशंस अगर ऑलरेडी हैं, so what we can conclude is कि अगर ये पूरा का पूरा सेक्शन ए के बच्चों के मार्क्स का सम है और ये पूरा का पूरा अगर सेक्शन बी के बच्चों के मार्क्स का सम है, तो हमें इन दोनों का ही तो सम चाहिए था। तो हम यहाँ पे directly N one X one bar and plus N two X two bar इसका मतलब कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, N one X one bar plus N two X two bar. तो ये आपका टोटल सम आ जाएगा मार्क्स का। और डिवाइड किससे करना पड़ेगा, ऑब्वियसली यहाँ पर जो है टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं उससे डिवाइड करना पड़ेगा। तो अभी जो मैंने यहाँ पर आपके लिए एग्जांपल रखा था वो दो ग्रुप्स के लिए रखा था, इसलिए हमारे पास में जो फॉर्मूला जनरेट होगा वो कितना होगा, इतना ही होगा, N one X one bar plus N two X two bar upon N one plus N two. लेकिन अगर आपके उसमें यहाँ पे तीन अगर सेक्शंस होते तो क्या होता है, यहाँ पे N one X one bar plus N two X two bar plus N three X three bar divided by N one plus N two plus N three. तो आप इसको एक्सटेंड कर सकते हो, जितना भी आपकी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप यहाँ पर इसको एक्सटेंड करके अपना कैलकुलेशन प्रोसीड कर सकते हो। इसको क्या कहते हैं, ग्रुप्ड मीन। फंडा चमक गया सारे बच्चों को, फंडा चमक गया तो क्वेश्चन करें। यस, jee main 2007 में ये सवाल आया था, तब उसको jee main कहते नहीं थे, तब उसको कहते थे ए आई ट्रिपल ई, सो लेकिन तब भी है तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही, ट्राई करते हैं एक बार। और कॉन्सेप्ट यहाँ पर जो है अगर हमें पता है तो हम यहाँ पर इस तरह के सवाल अगर बाय चांस आगे से आएंगे तो उसके अंदर भी हम यहाँ पे नंबर डेफिनेटली कमाएंगे, है ना। सो देखो यहाँ पर क्या पूछा गया था, the average marks of the boys in class is 52। एक क्लास इमेजिन करो, है ना, क्लास के अंदर दो टुकड़े हैं, ठीक है, uh, कुछ तो यहाँ पर बॉयज है, कुछ तो यहाँ पे गर्ल्स है, ठीक है। सो ये थोड़ा सा भेदभाव हो रहा है, क्लास के अंदर कुछ तो बॉयज हैं और कुछ तो यहाँ पे गर्ल्स हैं, ठीक है। अ, अगर आप यहाँ पर देखते हो कि बॉयज जो हैं Uh, कितने हैं तो हमें एग्जैक्टली पता नहीं है, है ना। इस क्वेश्चन में हमें पता नहीं है कि यहाँ पे नंबर ऑफ बॉयज कितने हैं, तो मान लेते हैं कि इस पर्टिकुलर क्लास में बी बॉयज हैं और गर्ल्स भी हमें यहाँ पर पता नहीं, तो मान लेते हैं कि यहाँ पर हमारे पास में जी गर्ल्स हैं, ठीक है। एवरेज मार्क्स ऑफ बॉयज लेकिन हमें पता है यहाँ पे 52 के बराबर है। तो एवरेज मार्क्स ऑफ बॉयज को अगर मैं यहाँ पर जो है एक्स बी बार से अगर डिनोट करता हूं, ठीक है, तो वो कितना है यहाँ पर मेरे पास में 52 के बराबर है। और यहाँ पे एवरेज मार्क्स ऑफ गर्ल्स भी यहाँ पर आपको दिया हुआ है और उसको अगर मैं यहाँ पे एक्स जी बार से डिनोट करता हूं तो उसकी वैल्यू मेरे पास में अवेलेबल है कितनी, 42 के बराबर है। And what do I have apart from that, average marks of boys and girls combined, ये भी मेरे पास में इंफॉर्मेशन ऑलरेडी अवेलेबल है कि यार ओवरऑल अगर मैं क्लास की बात करूं तो यहां पर मेरा जो एक्स बार है वो वैल्यू कितनी है पूरे क्लास की, यहाँ पे 50 के बराबर है। तो क्या ये डेटा देख के आपको ये फील आ रहा है कि हम यहाँ पर अभी जो ग्रुप्ड मीन का इंफॉर्मेशन पढ़ के आए हैं वो कहीं ना कहीं इसके अंदर बढ़िया तरीके से स्ट्रेट अवे लग जाएगा? हमने यहाँ पर अभी क्या पढ़ा है कि अगर आपको दो अलग-अलग ग्रुप्स दिखाई दे रहे हैं जिनके एवरेजेस आपको पता है और आपको ओवरऑल एवरेज अगर निकालना है तो ये ओवरऑल एवरेज 50 कैसे निकला होगा? ओवरऑल एवरेज 50 यहां पर कैसे निकला होगा? ये निकला होगा बेसिकली इस तरीके से कि, अ, बॉयज इंटू बॉयज का एवरेज, मतलब ये हो जाएगा बेसिकली 52 into B and plus girls into girls का एवरेज, मतलब 42 इंटू जी, और डिवाइड करना पड़ेगा आपको number of boys plus number of girls overall जो क्लास का स्ट्रेंथ है उससे आपको यहां पे डिवाइड करना पड़ेगा। बॉयज के मार्क्स प्लस गर्ल्स के marks upon boys plus girls अगर आप करते हो तो आपको ओवरऑल क्लास का यहां पर जो है एवरेज मिलना चाहिए। सिंपल सी इक्वेशन है, आपको यहां से क्या निकालना है, अ, जो है बॉयज का परसेंटेज क्लास में कितना है ये बेसिकली आपको बताना है, ठीक है। सो कैसे होगा, एक बार जो है क्रॉस मल्टीप्लाई करके देखते हैं क्या इक्वेशन बन रही है हमारे पास में। सो 50b plus 50g is equal to 52b and plus 42g, है ना, ऐसा हमारे पास में आ रहा है। Uh, if we take g on the left hand side, b on the right hand side, uh, we will get 8g is equal to 2b। मतलब हमारे पास में रिलेशन सिंपल सा आ गया कि b is equal to 4g। Boys जो है वो गर्ल्स के 4 टाइम्स है। तो अगर आपको यहाँ पे थोड़ा भी नंबर्स के साथ में जो है कन्वीनियंट आप अगर अपने आप को फील करते हो तो आप यहाँ पे देखते से बता सकते हो कि अगर गर्ल्स के 4 टाइम्स बॉयज हैं तो परसेंटेज वाइज जब आप यहाँ पे देखोगे तो आपको बॉयज का परसेंटेज फिर 80% मिलना चाहिए, ठीक है। अगर आप कंफर्टेबल नहीं हो तो आप यहाँ पे कैलकुलेशन भी कर सकते हो। कैसे करोगे कैलकुलेशन? कैलकुलेशन इस तरह से होता है कि number of boys upon boys plus girls into 100, है ना।
Boys upon total students into hundred, ये बेसिकली आपका परसेंटेज होना चाहिए, ठीक है। सो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, बी के प्लेस में फोर जी रिप्लेस कर सकते हैं। तो फोर जी अपॉन कितना हो जाएगा, बी, बी के जगह आ जाएगा फोर जी, ठीक है। I guess सारे बच्चे यहाँ पे समझ ही गए होंगे, ठीक है। तो आपके इसमें यहाँ पे अल्टीमेटली बचेगा कितना, आपके उसमें यहाँ पे बेसिकली बचेगा four upon five into hundred, which is basically how much, which is basically eighty percent. तो जो डेटा हमें यहाँ पे दिया हुआ है उसके साथ में हमें यहाँ पर जो है खेलते आना चाहिए, है ना। हमें यहाँ पर जो है इंफॉर्मेशन अगर दिखाई दे रही है तो हमारे फॉर्मुलेस के अंदर वो डेटा बस अच्छे तरीके से सब्सटीट्यूट करते आना चाहिए, and that is how we can literally solve all the questions of statistics. आपके दिमाग में अगर फॉर्मुलेस बैठे हुए हैं, डेटा तो आपको क्वेश्चन में दिया ही हुआ होगा, है ना। आपको यहाँ पे कैलकुलेशन ही तो करनी है, और फॉर्मुलेस भी यहाँ पे ज्यादा नहीं है, फॉर्मुलेस बहुत कम है। तो अभी हमने यहाँ पर जो है जस्ट स्टार्ट ही किया है, अभी हमने यहाँ पर मीन का डिस्कशन लेकिन तब भी कंप्लीट कर लिया है। मीन के अंदर हमने तीन अलग-अलग चीजें डिस्कस करी हैं। एक तो हमारा स्टैंडर्ड फॉर्मूला है ना, sigma X I upon N. दूसरा हमने यहाँ पर फ्रीक्वेंसी फॉर्मूला, फ्रीक्वेंसी वाला फॉर्मूला डिस्कस किया, sigma F I X I upon sigma F I. और अभी हमने यहाँ पे N one X one bar plus N two X two bar upon N one plus N two, ये जो ग्रुप्ड मीन का आइडिया है उसको डिस्कस किया, ठीक है। Is this idea clear to everyone? Yes, eighty percent यहाँ पर आपको आंसर बताते आ रहा है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। सो, uh, चलो, अगर आपको ये बात भी अगर क्लियर हो गई है देन आपको यहाँ पर याद दिलाता हूं कि आपने यहाँ पे और भी पहले यहाँ पर क्या चीज पढ़ी हुई होगी as far as central tendency is concern, ठीक है। सेंट्रल टेंडेंसी के लिए आप यहाँ पर जो है मीडियन नाम की भी एक चीज है ना, शायद आगे पढ़ चुके होंगे। वैसे कुछ बच्चे यहाँ पे लाइव चैट में बता रहे थे कि वो statistics लाइफ में पहली बार पढ़ रहे हैं, सो आई डोंट नो, है ना, उनके लिए थोड़ा सा यहाँ पर जो है और स्टेटमेंट uh, अच्छे तरीके से मैं एक्सप्लेन कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। मीडियन, uh, वैसे मीडियन वर्ड आपने यहाँ पे पहले सुना हुआ है, राइट। मीडियन आपने यहाँ पे ट्रायंगल में सुना हुआ है। मीडियन किस चीज को बोलते हैं? मिड पॉइंट को ज्वाइन करने वाला जो बेसिकली आपका लाइन सेगमेंट क्रिएट करते हो ना आप, उसको बोलते हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे मीडियन और मिड पॉइंट का रिलेशन है। बस इतनी सी बात अगर आपने यहाँ पे याद रख ली है ना, ये अगर को रिलेशन आपने याद रख लिया नाम का, तो आपको यहाँ पर अलग से इसका डेफिनेशन याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपका मीडियन जो है बेसिकली वो मिड पॉइंट होता है ऑब्जर्वेशंस का। ऑब्जर्वेशंस का जो मिड पॉइंट होता है उसको हम यहाँ पे मीडियन कहते हैं, ठीक है। तो मिड पॉइंट होने के लिए पहले आपको यहां पर क्या करना पड़ेगा, ऑब्जर्वेशंस को लाइन से अरेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम अगर सारे ऑब्जर्वेशंस को इंक्रीजिंग या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज कर लें, यूजुअली इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, डिक्रीजिंग में भी कर सकते हो आप। यहाँ पे इंक्रीजिंग या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में अगर अपने ऑब्जर्वेशंस को अरेंज कर लेते हो तो फिर सबसे बीच में जो वैल्यू आती है, सबसे बीच में जो वैल्यू आती है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम मीडियन कह देते हैं। मतलब ये बेसिकली लोकेशन डिपेंडेंट है, जबकि एवरेज जो हम अभी तक यहां पे डिस्कस कर रहे थे वो लोकेशन डिपेंडेंट नहीं था।
ऐसा हो सकता है कि बॉयज का एवरेज यहां पर जो है 52 निकल कर आया है, लेकिन एक्चुअली 52 मार्क्स किसी के आए ही नहीं है, समझे? आधे बच्चों, आधे बॉयज के मार्क्स अगर 51 आ जाते हैं और दूसरे आधे बच्चों के मार्क्स अगर 53 आ जाते हैं, तो भी अगर आप 51 और 53 का एवरेज निकालोगे तो 52 ही आएगा, जबकि 52 एक्चुअली किसी के मार्क्स नहीं आए हैं। तो ये जो है ये पोजीशन डिपेंडेंट और एक्चुअली वहां पे जो है एग्जिस्ट करने वाला नंबर है, ऐसा जरूरी नहीं होता। Mean can be, uh, basically a value which actually does not, uh, है ना, equate to any of the data points. किसी के भी साथ में यहाँ पे वो बराबर जा ही नहीं रहा, ऐसा हो सकता है। लेकिन मीडियन क्या है? मीडियन एक्चुअली कोई एक वैल्यू है, कौन सी वैल्यू है जो बीच में आ रही है। लेकिन इसके अंदर भी एक जो है छोटा सा कैच है। देखो यहां पर क्या है, अगर मेरे पास में यहाँ पे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस लेट से 5 के बराबर है, मेरे पास 5 ऑब्जर्वेशंस, ठीक है, and let us take the observations also very very easy, ठीक है, ऑब्जर्वेशन 1 2 3 4 एंड 5, 5 ऑब्जर्वेशन है, वो ऑब्जर्वेशन ही 1 2 3 4 5 है। तो अगर मैं अपनी डेटा, सॉरी, मैं अपनी अगर डेफिनेशन को अगर यहाँ पे इस्तेमाल करूं तो यहाँ पर ये क्या बोल रहा है, it is the middle value. तो यहाँ पर आपको क्या मिडिल वैल्यू नजर आ रही है? यस, आपको मिडिल वैल्यू नजर आ रही है, ये आपका मीडियन है। जो आपको यहाँ पे मिडिल वैल्यू नजर आ रही है वही आपको यहाँ पे मीडियन होना चाहिए, ठीक है। तो बीच वाली वैल्यू यहां पर आप कैसे निकाल सकते थे? बीच वाली वैल्यू निकालने के लिए आपको यहां पर जो है पोजीशन आइडेंटिफाई करनी है। पोजीशन आइडेंटिफाई करने के लिए आप यहां पर क्या करोगे, पोजीशन आइडेंटिफाई करने के लिए आप यहां पर बेसिकली जो है n plus one upon two eighth position को पकड़ोगे, है ना। इस तरह का कुछ डिस्कशन हमने बाइनोमियल में भी किया हुआ है, लेकिन उसके अंदर फॉर्मूला अलग आता है, कंफ्यूज मत होना, वो रीजन भी आपको यहां पर बाइनोमियल में पता चल जाएगा जब आप डिस्कस करोगे तो, ठीक है। पोजीशन यहां पर जो है मुझे यहां पे थर्ड पोजीशन निकालनी है, ठीक है। क्या मैं देख पा रहा हूं कि ये सिक्स अपॉन टू के बराबर है, और सिक्स अपॉन टू कैसे मिलेगा, जो यहां पर मेरा एन का वैल्यू था उसके अंदर प्लस वन करके अपॉन टू करके आपको यहां पर जो है 3 मिल रहा है, ठीक है। सो आपको यहां पर जो है इसको याद रखने की वैसे जरूरत नहीं है, बीच वाली वैल्यू ढूंढनी होती है, ठीक है। तो बीच वाला नंबर आप यहाँ पे वैसे भी सोच सकते हो, इसके अंदर कोई खास बड़ी बात नहीं है, ठीक है। सो इसके अंदर वैसे आप ये भी कर सकते हो कि इसको डायरेक्टली हाईएस्ट वैल्यू को आप यहाँ पे नंबर ऑफ वैल्यूज काउंट कर लो, डायरेक्टली डिवाइड बाय 2 कर दो, आपको यहाँ पे डेसिमल वैल्यू मिलेगी, उसके आगे वाला ले लेना, ठीक है। But, uh, better would be to actually know the formula n plus one upon two. Uh, लेकिन अगर यहाँ पे मैं आपको 6 वैल्यूज अगर दे देता तो क्या होता? अगर मैं आपको यहाँ पे 6 वैल्यूज दे दूंगा 1 2 3 4 5 एंड 6, तो अब यहाँ पे बीच में तो एक्चुअली या तो कुछ है ही नहीं, क्योंकि 3 वैल्यूज आपकी इस तरफ आ गई, 3 वैल्यूज आपकी उस तरफ चली गई, तो फिर बीच में क्या है? यहां पर क्या हो रहा था, 5 के साथ में आपके 2 वैल्यूज इस तरफ आ रहे थे, 2 वैल्यूज उस तरफ जा रहे थे, बीच में कुछ ना कुछ आपका बच रहा था, ठीक है। लेकिन 6 के केस में यहां पर जो है 3 वैल्यूज उस तरफ, 3 वैल्यूज इस तरफ, तो बीच में तो कुछ बचा ही नहीं। तो ये बोलना कि मीडियन है नहीं इसके अंदर, ये तो बहुत ही गलत बात हो जाएगी। तो हम इंस्टेड क्या कहते हैं कि यहां पर जो है मीडियन डिफाइन करने के लिए हम ये दोनों वैल्यूज का इस्तेमाल करें, ठीक है। सो 2 इस तरफ, 2 इस तरफ, और बीच में भी यहां पर जो है हमारे पास में 2 वैल्यूज आ रही हैं। अब लेकिन ये डिसाइड करना है कि 3 और 4 में से मीडियन बोलें किसको, तो इस सिचुएशन में हमने यहां पर ये डिसाइड किया है कि हम एक्चुअली मीडियन का जो वैल्यू यहां पर रिपोर्ट करेंगे, it will be average of these two values. जब भी हमारे पास में इवन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस होंगे, हमेशा ये प्रॉब्लम हम फेस करेंगे।
कि मीडियन जो है वो एग्जैक्टली है ना, यहाँ पे हमें दिखाई नहीं देगा, वो क्या होगा, मीडियन बेसिकली जो बीच में दो वैल्यूज अटके पड़े हैं उनका एवरेज होगा, ठीक है। याद आ गया सारे बच्चों को जिन्होंने पढ़ा हुआ है, और जिन्होंने नहीं पढ़ा उनको समझ में आ गया, ठीक है, कि 3.5 will be the median in this data. और इसके अंदर भी अगर आपको यहाँ पर जो है अपना फॉर्मूला जैसा अगर कुछ याद रखना है, हालाँकि it is not that, uh, difficult to understand कि ये कैसे आ रहा है, लेकिन तभी अगर आप फॉर्मूले की जैसा अगर कुछ इसमें याद रखना चाहते हो तो आप यहाँ पे n by two th and plus n by two plus one th upon two, ऐसा एक फॉर्मूला याद रख सकते हो। This is how we calculate the median in case of even observations, कि हम यहाँ पर जो है थर्ड और फोर्थ का एवरेज लेंगे अगर छह ऑब्जर्वेशन है। तो अगर मेरे पास में अगर 10 ऑब्जर्वेशंस होते तो हम यहाँ पे फिफ्थ एंड सिक्स्थ का एवरेज ले रहे होते। डन। तो मीडियन क्या है दिमाग में रखो, median is the middle value, बीच वाली वैल्यू अगर आप यहाँ पे निकाल पाते हो मतलब आप यहाँ पे मीडियन की वैल्यू बता पाते हो, ठीक है। और इतने से सिंपल कॉन्सेप्ट पे भी आपको यहाँ पर जो jee main 2019 में एक सवाल मिला है। सारे बच्चे यहाँ पर अब देखें कि आपको, अ, कैलकुलेशन इंटेंसिव क्वेश्चंस भी कैसे मिल सकते हैं, ठीक है। इसके अंदर डेटा देखो अच्छा नहीं है, ठीक है, 10, 22, 26, 29, है ना, 34, गंदे गंदे वैल्यूज हैं यहाँ पर आपको, लेकिन ऐड ही करना है, ठीक है। आपको यहाँ पर जो है ज्यादा यहाँ पे फिक्र नहीं करनी है, ऐड करना है सही तरीके से, जो आपको यहाँ पर जो है चौथी क्लास से पता है, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर जो है एज सच, अ, मैथमेटिकली किसी को यहाँ पर प्रॉब्लम आएगी, हाँ, लेकिन कैलकुलेशन की आदत आपको अगर नहीं है तो प्लीज कैलकुलेशन की आदत डेफिनेटली डालें, अदरवाइज 4 नंबर आपको आते हुए भी कमा नहीं पाओगे आप, ठीक है। 4 नंबर आपको अगर इस चैप्टर के कमाने, कैलकुलेशन के ऊपर थोड़ा तो आपका कंट्रोल होना चाहिए, ठीक है। अ, mean and median of the following 10 numbers, है ना, यहाँ पर जो है इसने ऑलरेडी बोल दिया है कि 10 नंबर्स है हमारे पास में, अ, और वो कहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं, बेसिकली ये 10 से स्टार्ट हो रहे हैं और ये वाई पे एंड हो रहे हैं। तो इसने बेसिकली जो है यहाँ पे दो मिसिंग वैल्यूज दे दिए हैं, अ, 8 वैल्यूज दिए हैं और 2 वैल्यूज इसने एक्स और वाई के बराबर लिख दिए हैं, ठीक है। और ये देखिए वो क्या बोल रहा है कि यार ये जो आपके पास में अभी ऑब्जर्वेशन है इसका जो मीन है वो 42 है और मीडियन जो है वो 35 है। तो मीन कैसे निकालते हैं, मीन तो बहुत ही आसान है, हम यहाँ पे सबको ऐड कर लेंगे, ठीक है। सो 10 के 10 वैल्यूज यहाँ पे लिख लो, 10, 22, 26, ठीक है, ये सारे 10 वैल्यूज आपने लिख लिए, 10 से डिवाइड कर दो और ये वैल्यू आपकी किसके बराबर है, ये वैल्यू बेसिकली आपकी 42 के बराबर है, ऐसा उसने क्वेश्चन में दिया है, ठीक है। तो अब ये करना पड़ेगा, लेकिन आपको ये जल्दी से कर लो। यहाँ पर देखो कि आपकी किस्मत अच्छी है क्या, आई होप आपकी किस्मत अच्छी हो, और यहाँ पर जो है किस्मत वैसे आपकी अच्छी है मुझे पता है, इसलिए बाकी आप लोगों को जो है एक बार कैलकुलेशन डेफिनेटली करना पड़ेगा। This will take time, I know that, ठीक है, लेकिन आप यहाँ पे जो है, अ, कॉन्फिडेंस एटलीस्ट इतना तो अपने आप पे रखते होंगे कि हाँ एडिशन तो हम एग्जाम में कर लेंगे सर, है ना, एडिशन की दिक्कत नहीं है, इतना भी जो है हमें कम मत आको, है ना, बिल्कुल आपके ऊपर हमें कोई जो है वो नहीं है।
कोई कंफ्यूजन नहीं है, आप यहाँ पे बड़े ही अच्छे तरीके से कैलकुलेशन कर पाएंगे। So what we get from here is, आप यहाँ पे बेसिकली x प्लस वाई का वैल्यू 120 के बराबर देख पाओगे, ठीक है। जल्दी से एक बार कंफर्म कर दो लाइव चैट के अंदर, 300 आता है सम, सारे बच्चे एक बार कंफर्म कर दें, आधे बच्चे तो यहाँ पे कैलकुलेटर उठा लिया होगा अभी तक। Yes yes, median is available in data. हाँ, यहाँ पर मैंने वही बोला था कि आपका मीडियन जो है डेटा में अवेलेबल होता है, लेकिन एक जो कैच है उसके अंदर वो यही था कि, अ, आपका यहाँ पर अगर इवन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस है then median will be the average of the available data, it will be average of the available data, ठीक है। सो, अ, ये हाँ, इसके अंदर उस स्टेटमेंट को मैंने यहाँ पे जो है अपग्रेड कर दिया था। आई होप आपने वो भी यहाँ पे सुन लिया होगा अच्छे तरीके से। यस, कंफर्म कर रहे हैं सारे बच्चे, एक्स प्लस वाई का वैल्यू यहाँ पे 120 के बराबर आ रहा है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे नवीन जो है कंफर्म कर रहा है, ग्रेट। Forty two not four twenty, forty two not four twenty, cross multiply कर दिया ना बेटा, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो 420 हो जाएगा ना, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया है तो ये 420 हो जाएगा। अ, आपके उसमें यहाँ पर जो है एक्स और वाई में पहला रिलेशन आ चुका है। दूसरा रिलेशन आप यहाँ पे मीडियन से निकाल सकते हो। मीडियन के लिए आप यहाँ पे फिर से नोटिस क्या करोगे कि यहाँ पर आपके इसमें 10 मतलब इवन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है, मतलब आपको वो एवरेज वाला आइडिया यहाँ पे इस्तेमाल करना पड़ेगा मीडियन के लिए, ठीक है। सो मीडियन के लिए हम यहाँ पर क्या देखते हैं कि यार, अ, आपका जो फिफ्थ और सिक्स्थ, ये सुनो, तो first second third fourth fifth and sixth, ये जो आपका बेसिकली इंफॉर्मेशन है इसका एवरेज बेसिकली आपका मीडियन कहलाएगा। इसके लिए आप यहां पे ये भी देख सकते हो कि देखो चार वैल्यूज इस तरफ और चार वैल्यूज इस तरफ आपकी आ रही है, चार वैल्यूज इस तरफ, चार वैल्यूज आपकी इस तरफ आ रही है, मतलब ये आपका बिल्कुल बढ़िया है ना, बीच वाला इंफॉर्मेशन है, इसमें भी कोई गड़बड़ नहीं है। 34 and x are actually the middle values, middle values का लेकिन आपको यहां पे लेना पड़ेगा एवरेज, ठीक है। So that will give you the value of median and ये आएगा आपका 34 प्लस एक्स अपॉन 2, और वो दिया हुआ कितना है वो बेसिकली आपको यहाँ पे 35 के बराबर दिया हुआ है। तो यहां से आपका जो वैल्यू निकल कर आता है that is equal to 36। आपको x का वैल्यू ऑलरेडी पता चल चुका है तो y का वैल्यू कितना आ जाएगा। अगर आप यहाँ पे 36 इस्तेमाल करते हो तो आपको यहाँ पर y का वैल्यू मिलेगा, जल्दी से एक बार नोटिस करो कितना हो जाएगा। अ, अगर ये 40 होता तो ये 80 होता, ठीक है, तो ये भी 4 बढ़ा देगा, 84 कर लो इसको, ठीक है। तो y का वैल्यू आपका कितना आया, 84 के बराबर आया। क्या पूछा है इसने यहाँ पे क्वेश्चन में, इसने पूछा है यहाँ पर कि आपका y बाय एक्स का वैल्यू कितना होना चाहिए, ठीक है। तो कैलकुलेट कर लेते हैं, y बाय एक्स का वैल्यू कितना होना चाहिए, जल्दी से बताओ लाइव चैट में। 84 अपॉन 36 कैंसिलेशन करो, फाइनली बताओ कितना आंसर आपका आ रहा है, ठीक है। ऑलराइट, सो 4 से तो यहाँ पे कैंसिलेशन आपको सभी बच्चों को दिखाई दे रहा होगा, उसके बाद एक कैंसिलेशन फर्दर आपके यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। सो 4 से कैंसिलेशन कर लेते हैं, ठीक है, एंड उसके बाद में 3 से भी कैंसिल कर लेते हैं। सेवन बाई थ्री आपके यहाँ पर आंसर बनना चाहिए। सेवन बाई थ्री मतलब डी आंसर आपके यहाँ पे करेक्ट होना चाहिए। JEE Main 2019 का क्वेश्चन है ये, JEE Main में ये क्वेश्चन ऑलरेडी बच्चों आपको आया है, है ना। तो हमारी किस्मत अगर वाकई अच्छी हुई तो आगे भी इस तरह का सवाल हमें आ जाएगा। Yes, all right, great. So let us let us try to, uh, further, learn another funda, another idea of central tendency, which is again a very very basic idea, है ना। सेंट्रल टेंडेंसी अपने आप जो है काफी सिंपल है, उसमें मीन ही थोड़ा सा यहाँ पर जो है, अ, फायदेमंद लगता है, बाकी मीडियन क्या ही है। मीडियन मतलब आपको बीच वाली वैल्यू बतानी, ठीक है। बीच वाली वैल्यू में बस इतना सा ही प्रॉब्लम है कि अगर बीच में दो वैल्यूज है तो उसका एवरेज बता देना, ठीक है। सो, uh, that is it. हम यहाँ पर जो है मोड, तीसरी वैल्यू यहाँ पे जो है डिस्कस करना चाहते हैं, ठीक है, मीन, मीडियन एंड मोड। और, अ, आपने ये नोटिस किया होगा कि ये तीनों ही वैल्यू जब साथ में आती है तो थोड़ा बेटर अंडरस्टैंडिंग देती है। अ, जैसे कि, अ, आपने यहाँ पर जो है, अ, ऐसे कई सारे यूट्यूब के ऊपर वीडियोस देखे होंगे, एंड इनफैक्ट हमने भी अभी आपके साथ में यहाँ पे जो है एक सेशन किया था जिसके अंदर हमने बताया था कि 160 प्लस स्टूडेंट्स, अब यहाँ पे 180 और, और ज़्यादा नंबर बढ़ गया होगा, we don't know, students secured, uh, 1 crore plus worth of packages, uh, in this placement season, uh, through all the I I Ts, है ना। सभी आई आई टीज़ में प्लेसमेंट सीजन जो है दिसंबर में चलता है। सो जो फर्स्ट फेज होता है यहाँ पे प्लेसमेंट सीजन का, उसमें जो है, अ, 160, 180 के आसपास जो है बच्चों ने, अ, 1 करोड़ प्लस पैकेजेस, है ना, यहाँ पे जो है पाए हैं। सो ये अपने आप में जो है काफी लिमिटेड इंफॉर्मेशन है, आपको नहीं लगता? आपको नहीं लगता है कि यहाँ पे बहुत ज्यादा लिमिटेड इंफॉर्मेशन, क्योंकि, अ, जो है कई सारे ऐसे ही बच्चे होंगे जिनका प्लेसमेंट हुआ ही नहीं, कई सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनका प्लेसमेंट तो हुआ लेकिन 15 लाख का ही लगा, 1 करोड़ का नहीं लगा, 15 लाख का ही लगा। हालाँकि 15 लाख भी यहाँ पर जो है बहुत बड़ा अमाउंट है, है ना, बिगिनर के लिए। सोचो यहाँ पर आपने अभी कुछ काम नहीं किया लाइफ में और सामने वाली कंपनी आपको 15 लाख देने के लिए रेडी है कि हाँ चलो आप आ जाओ काम करने, हम इतना तो वर्थ आपका मानते हैं कि आप 15 लाख के लायक तो हो, ठीक है। सो बहुत बड़ी बात है 15 लाख भी, लेकिन अब वो करोड़ के साथ में कंपेयर करते तो ऐसा लगता है कि 15 लाख कम है, ठीक है। अ, बट नॉनदलेस आप यहाँ पे समझ रहे हो कि यार बहुत सारे बच्चों का 15 लाख, अ, 20 लाख, 25 लाख ऐसे भी तो पैकेजेस लगे होंगे ना, किसी का 6 लाख का भी लगा होगा, ठीक है। लेकिन ये सारी इंफॉर्मेशन तो आई नहीं उसके अंदर। तो हम यहाँ पे जितना ज़्यादा, अ, अपने जो है डेटा पॉइंट्स कलेक्ट करते हैं और उनको अच्छे तरीके से बताते हैं, ज़्यादा, अ, ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग मिलती है सामने वाले को, ठीक है। अ, जैसे कि यहाँ पर जो है हाईएस्ट पैकेज बता के क्या मतलब है, ठीक है, आपको यहाँ पे क्या बताना चाहिए, एवरेज पैकेज। क्या बताना चाहिए, एवरेज पैकेज। लेकिन एवरेज पैकेज भी जो है बहुत अच्छा इंडिकेटर नहीं है, क्योंकि आप ये समझो कि अगर लेट us से 100 बच्चे हैं, ठीक है, 100 बच्चों में से, अ, जो है, अ, मैक्सिमम जनता का यहाँ पर जो है लगा है बेसिकली 6 लाख का पैकेज, लेकिन एक बंदा पता नहीं बहुत तोड़ था, है ना, फॉर सम रीजन उसने यहाँ पर जो है अलग से मेहनत कर ली होगी और उसको लग गया 1 करोड़ का पैकेज, ठीक है। तो जब आप यहाँ पे एवरेज निकालोगे ना तो वो 6 लाख के पास नहीं आएगा, वो काफी जो है, अ, आपको जो है 6 लाख से दूर वाली वैल्यू यहाँ पे रिपोर्ट करके देगा। तो एवरेज भी यहाँ पर जो है कई बार जो है डिसीविंग होता है, इतना अच्छे तरीके से जो है हमें समझा नहीं पाता है कि यहाँ पर जो है, अ, एक्चुअल डेटा क्या बोलना चाहता था और वो रिप्रेजेंटेटिव वैल्यू एक्चुअली क्या बोल रही है, ठीक है। मीन क्या है, एक सिंगल वैल्यू है जो एंटायर डेटा को रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है, उसको क्या कहते हैं हम, central tendency, it is a representative value.
तो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, फिर हम मीडियन भी रिपोर्ट करना चाहते होते हैं कि नहीं आप ही बताओ कि सारे पैकेजेस को जो भी यहाँ पर आपके पैकेजेस लगे अगर आप उसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करोगे सो बीच वाले बच्चे का पैकेज कितना है वो बताओ, है ना। आप आईआईटी से पूछ सकते हो कि मीडियन का वैल्यू बताओ, आपके पैकेजेस का मीडियन कितना है, ठीक है, तो आपको ज्यादा बेहतर आइडिया लगेगा। What else you can ask is कि मोड कितना है, और मोड क्या होता है, मोड होता है यहाँ पर वो वो डेटा पॉइंट जो सबसे ज्यादा बार अकर हुआ है। तो आप ये सोचो कि अगर कोई एक कॉलेज है जिसके अंदर मैक्सिमम जनता का छह लाख का पैकेज लगा है, तो उस, उस केस में उस कॉलेज का जो पैकेज का मोड कहलाएगा वो छह लाख कहलाएगा, ठीक है। मोड क्या है, क्योंकि डेटा पॉइंट्स को अगर आप अच्छे तरीके से देख लेते हो और उसके अंदर सबसे ज्यादा बार कौन सा रिपीट हो रहा है वो बेसिकली आप बता देते हो बस कि ये वाली वैल्यू सबसे ज्यादा बार आ रही है, और कुछ यहाँ पे आपको नहीं करना होता, बस बताना होता है कि ये वाली वैल्यू सबसे ज्यादा बार आ रही है। तो ये एक तरीके से आपको फर्दर हेल्प करता है समझने की अच्छा मैक्सिमम बच्चे को तो यहाँ पर जो है छह लाख के लगे हैं, एक बच्चा था जो एक करोड़ वाला था, लेकिन उस वजह से एवरेज इस पूरे कॉलेज का जो है बारह लाख हो गया। डजंट मीन कि यहाँ पे बारह लाख लायक वो कॉलेज था, है ना, कॉलेज तो छह लाख वाला ही है, लेकिन एक बच्चे की वजह से, है ना, ये जो है वो एवरेज पैकेज आपको बहुत हाई यहाँ पर जो है वो कॉलेज रिपोर्ट कर रहा है। You can actually now think on those lines as well while selecting your college, ठीक है। सो मोड समझ में आ गया सर बच्चों को, आपके सारे डेटा पॉइंट्स को देखो, जो सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है वो बेसिकली आपका क्या है, मोड है। इसको क्या कहते हैं, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी, ठीक है। अ, लेकिन इसके अंदर कैलकुलेशन क्या ही करूंगा, जैसे यहाँ पर जो है आपको, अ, बहुत सारा कुछ तो डेटा दिया हुआ है, है ना, ये बच्चों वाला जो है क्वेश्चन हम सॉल्व नहीं करेंगे कि बहुत सारा मैं आपको डेटा दे दूं फिर उसके अंदर से आप यहाँ पे बताओ कि मोड क्या है, जो सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है वो बेसिकली आपका मोड होता है, ठीक है। So this is, uh, these are the three, uh, important values, uh, that we try to find, uh, from a data, जिसकी, जिसकी मदद से जो है सामने वाला थोड़ा एक बेहतर, uh, तरीके से जो है पूरे डेटा को समझने में, है ना, इनकी हेल्प ले सकता है, ठीक है। केवल मीन बताना सही बात नहीं होती है, ठीक है, साथ में मीड, मीडियन और मोड भी बताओ तो ज्यादा अच्छा रहता है। अ, एक छोटा सा रिलेशन यहां पर पढ़ते हैं before we move on to our most important idea, ठीक है, uh, which is measure of dispersion. इसके ऊपर आपको क्वेश्चन आते हैं मैक्सिमम। मेजर ऑफ डिस्पर्शन के अंदर हमें यहां पर जो है दो चीजें पढ़नी है। मेजर ऑफ डिस्पर्शन में हमें यहां पर पढ़ना है, अ, अ, एक तो obviously mean deviation which is lesser important, हालांकि यहां पर कहना नहीं चाहिए एज ए एजुकेटर, मैंने यहां पर ये कभी भी नहीं कहना चाहिए कि ये लेस इंपॉर्टेंट, क्योंकि गलती से उसके ऊपर क्वेश्चन आ गया तो आपके लिए तो इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ठीक है। बट then अगर मैं यहाँ पे अपने प्रीवियस ईयर को अगर देखता हूँ तो ज्यादा करके आपके जो मेजर ऑफ डिस्पर्शन के क्वेश्चन है वो कहाँ से आते हैं, standard deviation and variance. Standard deviation and variance वाला जो आपका सेक्शन है उस पे से आपको यहाँ पे मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है क्वेश्चन आने की, ठीक है। तो हम यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं, but before we do that एक छोटा सा यहाँ पे जो है रिलेशन आप फर्दर देख लो, uh, between mean, median and mode जो हमने यहाँ पे अभी स्टडी किया है। सो, uh, हमने यहाँ पर जो है बेसिकली इस रिलेशन को ज्यादा दिल पे नहीं लेना है, ठीक है। uh, यहाँ पर ये क्या कह रहा है कि अगर आपका जो डेटा है अगर वो बहुत ज्यादा स्क्यूड नहीं है, बहुत ज्यादा स्क्यूड डेटा किसको बोलेंगे, है ना, बहुत ज्यादा स्क्यूड डेटा मतलब जैसे कि ये ग्रीन वाला है, ठीक है, ये, ये बेसिकली अगर आप देखते हो तो इसके अंदर आप क्या नोटिस कर पाओगे, इस ग्रीन वाले डेटा में आपके नोटिस कर पाओगे कि यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू जो आपकी जा रही है, this could be number of students, number of students versus marks, number of students versus marks, है ना, something like this. Oh sorry sorry sorry, marks versus number of student. वैसे कैसे भी रखो, यहाँ पर जो मेरे ख्याल से, अ, उसको मैं एक्सप्लेन तो कर ही पाता, हाँ, कर देता मैं, उस, उसमें भी एक्सप्लेन तो आपको कर ही देता, ठीक है। तो देखो यहाँ पर ध्यान से, ग्रीन वाले ग्राफ में क्या हो रहा है, अ, ग्रीन वाले ग्राफ में बेसिकली यहाँ पर लेट से ये बता रहा है कि कितने बच्चे हैं, है ना, ये बच्चे हैं जो इस पर्टिकुलर नंबर को अटेन कर पा रहे हैं, लेट से दिस इज 80%। तो यार ये तो क-, कई सारे बच्चे यहाँ पर जो है 80% मार्क लेके आ गए, तो फिर ये तो डेटा आपका स्क्यू हो गया, है ना, क्योंकि यहाँ पर जो है इसका मतलब पेपर बहुत आसान था, या तो क्लास बहुत ही ब्रिलियंट है, या तो आप जिस क्लास का यहाँ पे डेटा स्टडी कर रहे हो क्लास बहुत ज्यादा ब्रिलियंट है, या फिर पेपर आपने कुछ ज्यादा ही सिंपल बना दिया, ठीक है, क्योंकि इतने सारे बच्चे यहाँ पर जो है, अ, 80 मार्क्स लाकर दिखा पा रहे हैं, ठीक है। तो 80 से ज्यादा लाने वाले बच्चे काफी कम हैं और 80 से कम लाने वाले बच्चे भी यहाँ पर जो है काफी ज्यादा है। तो ये क्या हो गया, स्क्यू हो गया टुवर्ड्स, अ, राइट हैंड साइड। वैसे ही अगर आप यहाँ पे देखते हो तो दूसरा वाला ग्राफ यहाँ पर क्या रिप्रेजेंट करता है फिर से, है ना, marks versus number of students, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली हमें देखते हैं कि यार 40 मार्क्स लाने वाले बहुत सारे बच्चे, बेटर डेटा क्या है कि यहाँ पर जो है 50 मार्क्स लाने वाले बहुत सारे बच्चे, ठीक है, आधे बच्चे इस तरफ आधे बच्चे उस तरफ, ठीक है। तो अगर आपका ये रेड वाला टाइप का अगर आपका कर्व बनता है डेटा का, तो ये कैसा है, लेस स्क्यूड है, है ना, मॉडरेटली स्क्यूड ये बेसिकली कहलाएगा, ठीक है। बाकी आपका ग्रीन वाला और, अ, ब्लू वाला ग्राफ कैसा है, कुछ ज्यादा ही स्क्यूड है, ठीक है। So this is just to give you an understanding कि ये वर्ड क्या होता है। Uh, for a moderately skewed distribution, अगर आपका डेटा जो है वेल डिस्ट्रीब्यूटेड है, अगर वो मॉडरेटली स्क्यूड है, ठीक है, then mean median mode actually have this relation. आप यहाँ पे यूजुअली ऑब्जर्व करोगे कि रिलेशन होल्ड करता है, mean minus mode is actually 3 times of mean minus median, mean minus mode is equal to 3 times of mean minus median. इसको बस एक बार नोट डाउन कर लो, याद रखना, बस याद भी इसलिए रखना क्योंकि एक बार सवाल आ गया था, उसके बाद में आया नहीं कभी, ठीक है, आने लायक ये बेसिकली कॉन्सेप्ट मुझे लगता भी नहीं है, ठीक है, बट स्टिल क्योंकि यहाँ पर एक बार आया है तो आप स-, सारे बच्चे एक बार इसको नोट डाउन जरूर कर लें, क्योंकि अगले सवाल में लगाना पड़ेगा आपको, ठीक है। So mean minus mode is equal to 3 times of mean minus median, ऐसा हम यहाँ पे ऑब्जर्व कर पाते हैं, ठीक है। आ, अच्छा अनु, यहाँ पर अनुप्रिया इतना खतरनाक रिक्वेस्ट कैसे आ रहा है आपके साइड से? अनुप्रिया, अनुप्रिया आई होप मैंने यहाँ पर सही पढ़ा कि आप क्या लिखना चाह रहे हो। अनुप्रिया इज सेइंग कि सर प्लीज बिहार बोर्ड का एग्जाम कैंसिल करवा दो।
कैंसिल कैसे कर, कैंसिल नहीं करवा सकते, पोस्टपोन करा सकते हैं, ठीक है। आ, लेकिन करा सकते हैं मतलब ये मत सोचना कि हाँ समीर सर ने बोल दिया करा सकते हैं तो वो करा देंगे, कुछ ऐसा नहीं है, है ना। वो तो बेसिकली आपके अगर केसेस वेसेस बढ़ेंगे तो मिनिस्टर्स वगैरह, आपकी जो एजुकेशन मिनिस्ट्री है वो बेसिकली डिसीजन ले लेगी सही डायरेक्शन में, ठीक है। तो डोंट वरी, आप यहाँ पर अपने साइड से लेकिन पढ़ाई करते रहें, ठीक है। और ऐसी रिक्वेस्ट हमसे बहुत ज़्यादा ना करें, ठीक है। We are definitely with the students, लेकिन हमारे हाथ में भी यहाँ पर जो है ऐसा कुछ नहीं है कि हम यहाँ पर जो यूट्यूब पर पढ़ा रहे हैं तो हम जाके बोल देंगे और यहाँ पर हमारी बात सुन ली जाएगी। बट हाँ, we are definitely standing with the students. अगर कोई ट्विटर कैंपेन है, जैसे कि हम यहाँ पे 75% के लिए भी करने की सोच रहे थे, सो उस तरह की चीज़ें हम डेफिनेटली कर सकते हैं, लेकिन उसका आउटकम हमारे हाथ में डेफिनेटली नहीं होगा, है ना। uh, वो आउटकम तो अल्टीमेटली जो अथॉरिटी है वही डिसाइड करेगी, but we can help you get your voices to those people जो बेसिकली ये गवर्न करते हैं, ठीक है। सो uh, ठीक है, आपकी रिक्वेस्ट मैं समझ गया हूँ, लेकिन थोड़ी सी आपकी जो रिक्वेस्ट थी कुछ ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग रिक्वेस्ट थी, इसलिए मैंने सोचा कि एक बार कमेंट तो बनता है। ऑलराइट, सो uh, करें इसको यूज। एक क्वेश्चन पढ़ो, यहाँ पर क्या दिया था, In a frequency distribution, the mean and median are 21 and 22 respectively, then its mode is approximately how much? Then its mode is approximately how much? ठीक है, uh, पूरे पीवाईक्यू हो जाएंगे इसके। हाँ सही है बेटा, आपका यहाँ पर जो है अगर आप आज का लेक्चर कर लोगे तो मैं गारंटी से बता सकता हूँ कि आपके सारे के सारे पीवाईक्यू जो है यहाँ पर बन जाएंगे। पीवाईक्यू क्या, एफवाईक्यू भी बन जाएंगे, फ्यूचर ईयर क्वेश्चंस जो आपके हैं वो भी बन जाएंगे, ठीक है, don't worry. Alright, सो ये टर्म एफवाईक्यू बेसिकली हमारे प्लस के बच्चों ने कॉइन किया था। मैं यहाँ पे कोई भी पीवाईक्यू कर रहा था तो वो कहते, कहते हैं कि सर एफवाईक्यू बन सकता है क्या ये, है ना। हम्म, एफवाईक्यू भी आपसे यहाँ पे बन जाएंगे, है ना, डोंट वरी। तो देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है और ये मोड की अप्रोक्सीमेट वैल्यू आपसे पूछ रहे हैं, इसके अंदर कोई और इंफॉर्मेशन है ही नहीं, एक्चुअल डेटा हमें पता ही नहीं है, हमें केवल यहाँ पर क्या पता है, मीन का वैल्यू, मीडियन का वैल्यू और मोड का वैल्यू निकाल के बताना है। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन नहीं पता तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व ही नहीं कर सकते, आगे बढ़ जाना फिर इसको, अगर आपको जो है अगर ऐसा कोई सवाल मिलता है और आपको ये रिलेशन नहीं पता है तो, ठीक है। इसलिए यहाँ पर कह रहा हूँ कि एक बार पता तो कर ही लो कि mean minus mode is equal to three times of mean minus mode is equal to three times of mean minus median, ठीक है। तो आपको यहाँ पर जो है मैक्सिमम इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। Three times of mean, mean का वैल्यू कितना है 21, मीडियन का वैल्यू कितना है 22, यहाँ पर भी वही सेम इंफॉर्मेशन आप यूज कर सकते हैं 21 माइनस मोड, ठीक है। आई गेस सारे बच्चों को यहाँ पर आंसर 24 दिख गया होगा। ये बेसिकली आपका माइनस वन हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा, इस तरफ आके ये 24 हो जाएगा और मोड वाली वैल्यू आप राइट हैंड साइड में भेज सकते हो। तो मोड का वैल्यू अप्रोक्सीमेटली आपका कितना आएगा, 24 के बराबर, बराबर आएगा according to the relation that we just studied, ठीक है। 24 आंसर आ गया, डी आंसर आ गया, बढ़ सकते हैं आगे। यस, मैथमेटिकल रीजनिंग पे भी एक सेशन होगा, बिल्कुल होगा, है ना। हम यहाँ पर जो है आपके बड़े बड़े सेशंस तो ले ही रहे हैं, स्ट्रेट लाइन अभी आपका इसके पहले हुआ था, बीच में वैसे एक छोटा सेशन अभी हमारा पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन का भी बचा है, देन हमारा सर्कल्स भी यहाँ पे बड़ा सेशन होने वाला है, ठीक है। सो इनके बीच में हम यहाँ पर छोटे सेशंस भी आपके लेते रहेंगे। uh, इन, इन सेशंस को लेट करके मतलब नहीं, इन सेशन को एक्चुअली जल्दी करना चाहिए। जितने जल्दी हमें यहाँ पे कॉन्फिडेंस आएगा, नंबर ऑफ टॉपिक्स हमारे जैसे जैसे यहाँ पे डन हो जाएंगे उतना ही बेहतर हम फील करते हैं, ठीक है। सो now Everybody be very very attentive, ठीक है। ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन स्टार्ट हो रहा है, measure of dispersion. Measure of dispersion is very very important. पानी वानी पी लेते हैं, है ना, यहाँ पे अच्छे तरीके से फिर से फोकस गेन कर लेते हैं, क्योंकि इसके अंदर हम जो पढ़ने वाले हैं उसके ऊपर मैक्सिमम चांसेस बनते हैं क्वेश्चन आने के, ठीक है। ऑलराइट, रेडी है सारे बच्चे यहाँ पे नया टॉपिक पढ़ने के लिए? Alright, let us get into the flow, let us get into the flow of studying measure of dispersion, ठीक है। सो मेजर ऑफ डिस्पर्शन यहाँ पर पढ़ने से पहले सबसे पहले तो हमने यही सोचना चाहिए कि क्या अभी हमने जो यहाँ पे तीन चीजें पढ़ी हैं, जो हमने शायद यहाँ पे दसवीं क्लास में भी कहीं ना कहीं पढ़ी होती है, नाइन्थ क्लास में कहीं ना कहीं पढ़ी हुई होती है, मीन, मीडियन एंड मोड, है ना, इसको हम सेंट्रल टेंडेंसी कहते हैं। तो क्या ये सफिशिएंट नहीं था क्या कि हम यहाँ पे और भी यहाँ पर जो वैल्यूज बताने की जरूरत पड़ रही है रिलेटेड टू द डेटा? तो हाँ, ये सफिशिएंट नहीं है, है ना। जैसे कि मीन के बारे में तो यहाँ पर मैं आपको इस सिंपल एग्जांपल से बता सकता हूँ। हालाँकि मैंने आपके साथ में यहाँ पे जो पैकेज वाला डिस्कशन ऑलरेडी कर लिया है, तो आपको समझ में तो आ गया होगा कि यार यहाँ पे केवल मीन बता के फायदा नहीं है, एवरेज पैकेज बता दिया, क्या पता चल रहा है उसे एवरेज पैकेज बता दिया, पता चला कि दो ही बच्चे हैं जो एक करोड़ वाले हैं, बाकी सब यहाँ पे जो है तीन लाख वाले हैं, तो फिर वो तो एवरेज आपका अच्छा ही जाएगा। लेकिन हमें तो यहाँ पर बताओ कि भाई मीडियन कितना होना चाहिए, मोड कितना होना चाहिए, ठीक है। लेकिन उसके बाद भी यहाँ पर कुछ डेटा पॉइंट्स हो सकते हैं जो आपको, अ, बेहतर अंडरस्टैंडिंग देंगे अबाउट द एक्चुअल सिनेरियो, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखो कि आपके अगर यहाँ पे दो अलग-अलग क्लासेस हैं, है ना, सेक्शन ए सेक्शन बी यहाँ पर मान सकते हो आप, और उन दोनों के ही अंदर यहाँ पे बीस-बीस बच्चे, दोनों के अंदर यहाँ पे बीस-बीस बच्चे हैं, ठीक है। और यहाँ पे हुआ क्या है, अ, दस बच्चों के यहाँ पे जीरो मार्क्स आए हैं, है ना, और यहाँ पे दस बच्चों के सौ मार्क्स आए। बिल्कुल ही मतलब यहाँ पर जो है या तो जीरो या फिर हंड्रेड, है ना, ऐसा मान के चलो कि एक ही क्वेश्चन था, है ना, और <laughs> एक ही क्वेश्चन था और हंड्रेड मार्क का एक क्वेश्चन था, सही किया था सौ और गलत किया था जीरो, ठीक है। तो आपके यहाँ पे दस बच्चे हैं जो जीरो नंबर लाए हैं और दस बच्चे हैं जो सौ नंबर लाए हैं। अगर आप यहाँ पे एवरेज निकालोगे बीस बच्चों की मदद से तो एवरेज कितना आएगा? एवरेज आपका फिफ्टी के बराबर ही आएगा। लेकिन अगर एक दूसरी क्लास है जिसके अंदर हर एक बच्चे के फिफ्टी मार्क्स आए, तो उस क्लास का भी अगर आप एवरेज निकालोगे तो आपको फिफ्टी ही मिलेगा। तो अगर मैं इन दोनों क्लासेस का आपको यहाँ पे मीन बताता हूँ तो क्या आपको यहाँ पे ये बात पता चलेगी, अंदर की खबर क्या आपको मिल पाएगी कि यार एक्चुअली क्या हुआ? नहीं मिल पाएगी, है ना। आपको यहाँ पे पचास और पचास देख के क्या समझ में आएगा कि यहाँ पे अंदर क्या हो रहा था, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर जो है डिस्पर्शन भी हमें देखना चाहिए। जैसे कि इसके अंदर डिस्पर्शन बिल्कुल नहीं है, हर एक बच्चे के पचास नंबर ही आए। This data is not dispersed, every value is, uh, centralized at one single point which is fifty, while in this case the data is dispersed over hundred points. Zero से लेकर हंड्रेड तक यहाँ पर आपका डेटा जो है डिस्पर्स्ड है, ठीक है। वैसे रियल सिनेरियो ऑब्वियसली नहीं है, है ना, रियल सिनेरियो ऑब्वियसली नहीं, लेकिन इससे आपको ये इंपॉर्टेंट समझ में आता है कि डिस्पर्शन भी हमें यहाँ पे स्टडी इसका मतलब करना चाहिए कि डेटा कितना डिस्पर्स्ड है किसी एक सेंट्रल वैल्यू के अबाउट, ठीक है। अब वो सेंट्रल वैल्यू क्या है, है ना, वो सेंट्रल वैल्यू आपकी यहाँ पे जो है, अ, अ, जैसे कि हम यहाँ पे अभी मीन डिविएशन पढ़ने वाले हैं उसके अंदर चेंज हो सकती है। हालाँकि यहाँ पर जो है स्टैंडर्ड डिविएशन और वेरिएंस के केस में तो सेंट्रल वैल्यू हमेशा ही हमारा एवरेज होता है, जिसको हम मीन कहते हैं, ठीक है। तो स्टैंडर्ड डिविएशन एंड वेरिएंस ये हमारा क्या है, डिस्पर्शन स्टडी करने का एक टूल है, कि आपका डेटा कितना डिस्पर्स्ड है, ठीक है। So that is what we calculate in standard deviation and variance, and mean deviation also, uh, refers to that same idea of dispersion, कि आपका डेटा कितना डिस्पर्स्ड है अबाउट सम सेंट्रल वैल्यू, ठीक है। मीन डिविएशन के अंदर बस एक फैसिलिटी हमारे पास में होती है कि while calculating mean deviation that central value जिसके अबाउट हम डिस्पर्शन देख रहे हैं वो मीन के अलावा कुछ दूसरा भी आप इन्फॉर्म, दूसरा भी यहाँ पे पॉइंट सिलेक्ट कर सकते हो। डिस्पर्शन किसी एक पॉइंट के अबाउट निकालना पड़ेगा ना, डिस्पर्शन किसी एक पॉइंट के अबाउट निकालना पड़ेगा, तो वो पॉइंट यूजुअली जो हम सिलेक्ट करते हैं वो मीन होता है, एवरेज वाला, ठीक है। लेकिन अगर मीन डिविएशन का क्वेश्चन है तो हो सकता है कि वो क्वेश्चन में ही आपको दे दे कि नहीं नहीं मीडियन के अबाउट निकालो, या फिर नहीं आप 30 के अबाउट निकालो, आप 35 के अबाउट निकालो, ठीक है। तो मीन डिविएशन के अंदर ये फैसिलिटी होती है कि हम यहाँ पर वो सेंट्रल पॉइंट जो सिलेक्ट कर रहे हैं वो चेंज हो सकता है। लेकिन स्टैंडर्ड डिविएशन और वेरिएंस, ये जो आपका सेकंड टॉपिक है, this is always calculated about mean of that same data, ठीक है। सो अब यहाँ पर अपना जो है फॉर्मूले वाले डायरेक्शन में बढ़ने की कोशिश करते हैं, अ, कैसे यहाँ पर जो है मीन डिविएशन कैलकुलेट किया जाता है उसको यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं। मीन डिविएशन, मीन डिविएशन नाम से वैसे समझ में आ रहा है, इतना बढ़िया नाम मतलब किसी ने सोच के रखा है, है ना। क्या रखा है यहाँ पे नाम, मीन डिविएशन। और ये होता क्या है, ये डिविएशंस का मीन होता है, ठीक है। तो मीन डिविएशन क्या होता है, डिविएशंस का मीन होता है। तो डिविएशन वाला यहाँ पर फंडा समझने के लिए छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, है ना। देखो यहाँ पे ध्यान से आपके मतलब दिमाग में क्लियर हो जाएगा, है ना। अगली बार से आपको टेंशन नहीं लेना पड़ेगा कि डिस्पर्शन और डिविएशन हमें समझ में आया कि नहीं आया। अच्छा, ये, ये इंटरचेंजेबल वर्ड है, ऐसा मान के चलो, डिविएशन हो गया या डिस्पर्शन हो गया, ये इंटरचेंजेबल वर्ड है, ऐसा अपने दिमाग में रखना, ठीक है। So, uh, let us, let us take few values, है ना। Let us से मेरे पास में यहाँ पर जो है, uh, एक है ना बच्चे के मार्क्स है 5 नंबर आए किसी बच्चे को, दूसरे बच्चे को 10 नंबर आए, uh, अगले बच्चे को यहाँ पे 15 नंबर आए हैं, एक को 20 नंबर आए हैं, एक को 25 नंबर आए हैं, ठीक है। इस तरह से हम यहाँ पे जो है अपने नंबर एक बार लिख लेते हैं। 30 नंबर आए हैं, 35 नंबर आए हैं, ठीक है। अ, अ, कितने बच्चे हो गए ये, बेसिकली हमारे पास में 6 बच्चे हो गए, ठीक है। नहीं कितने, अ, 3 3 6 7 बच्चे हो गए, ठीक है। सो हमारे पास में यहाँ पे जो है एक टेस्ट ली मैंने, टेस्ट में बेसिकली जो बच्चों को इतने सिस्टमेटिक नंबर आए, just to help you explain the idea of dispersion. So यहां पर अगर मैं इसका एवरेज निकालूंगा तो कितना आएगा, इसका एवरेज कितना आएगा, इसका एवरेज आपका यहाँ पे जो है 20 निकल कर आएगा। क्या ये आपको दिखाई दे रहा है, है ना। डिस्पर्स्ड, बड़ा सिमेट्रिकली डिस्पर्स्ड डेटा है ना, तो 20 वाला ही वैल्यू यहाँ पर आपको अल्टीमेटली एवरेज निकल कर आएगा, क्योंकि आप यहाँ पे एडिशन ऐसे कर सकते हो, 5 और 35 40, है ना, फिर यहाँ पे 40, फिर यहाँ पे 40 और ये 20, सबको ऐड करो और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करो, आपको यहाँ पे 20 ही मिलेगा, है ना। लिटरली भी करके देख सकते हो, 20 आएगा इसका आंसर, ठीक है। सो अगर मैं यहाँ पे इस 20 के अबाउट अगर डिस्पर्शन निकालना चाहता हूँ, सो एक्चुअल जो वैल्यू 20 है वो तो डिस्पर्स्ड है ही नहीं, वो तो उसी पॉइंट पे है।
तो उसका तो यहाँ पे डिविएशन कुछ आएगा ही नहीं, उस डेटा का कोई डिविएशन नहीं आया, क्योंकि हम उसी 20 के अबाउट ही डिविएशन देख रहे थे कि ये आपका इंफॉर्मेशन कितना दूर है, तो 20 तो वहीं पर, तो एक डेटा पॉइंट तो वहीं पर है। लेकिन दूसरा डेटा पॉइंट अगर आप यहाँ पे देखते हो तो आपको यहाँ पर जो है एक डेटा पॉइंट मिलता है 25, जो बेसिकली 5 ज्यादा है, लेकिन एक डेटा पॉइंट आपको मिलता है 15 जो 5 कम है। एक डेटा पॉइंट आपको मिलता है जो कितना दूर है, जो 10 कदम आगे है, और दूसरा डेटा पॉइंट आपको मिलता है जो 10 कदम पीछे है, ठीक है। एक डेटा पॉइंट आपको मिलता है जो 15 कदम आगे है और एक डेटा पॉइंट आपको मिलता है जो 15 कदम पीछे है। समझ रहे हो आप इस बात को, ठीक है। तो इस तरीके से आपका यहाँ पर डेटा क्या हो गया, डिस्पर्स हो गया। किसके अबाउट डिस्पर्स हो गया, 20 के अबाउट, 20 के अबाउट बेसिकली आपका डेटा डिस्पर्स्ड है, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे अब इन डिस्पर्शंस को अगर डायरेक्टली ऐड करूँगा तो प्रॉब्लम क्या होगी, इन डिस्पर्शंस को अगर मैं डायरेक्टली ऐड करूँगा तो बीच वाले का डिस्पर्शन तो जीरो, ये minus five plus five cancel हो जाएगा, minus ten plus ten cancel हो जाएगा, minus fifteen plus fifteen cancel हो जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पे डिस्पर्शन कैलकुलेट कर रहा हूँ और अगर मैं डायरेक्टली ऐड कर रहा हूँ तो डायरेक्टली ऐड करने में प्रॉब्लम है कि हमारा आंसर जीरो भी आ रहा है, जबकि यहाँ पे ऐसा तो नहीं है कि 20 के अबाउट डिस्पर्शन जीरो है। क्या सभी के सभी नंबर 20 है? नहीं, आपके तो 5 से लेके 35 तक डिस्पर्शन है। सभी इस चीज को हम जो है, अ, अपने कंसिडरेशन में कैसे डालेंगे, ये नेगेटिव साइन बेसिकली हम हटाने के बारे में सोचते हैं। अगर ये नेगेटिव साइन नहीं होते तो यहाँ पर जो है ये एडअप हो जाते और हमारे पास में कुछ ना कुछ पॉजिटिव वैल्यू निकल कर आता। इसलिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, मॉड लेते हैं। हम क्या करते हैं, हर एक वैल्यू में से अपने सेंट्रल वैल्यू को सब्ट्रैक्ट तो करेंगे। सेंट्रल वैल्यू आपने यहाँ पे लेट से एम सिलेक्ट कर ली, लेकिन आपने यहाँ पे हर एक वैल्यू में से अगर सेंट्रल वैल्यू सिलेक्ट करने का सोचा तो कुछ वैल्यूज क्योंकि उससे छोटी होंगी तो वो नेगेटिव में आएँगी। जैसे कि यहाँ पे फाइव माइनस ट्वेंटी करके नेगेटिव आया, टेन माइनस ट्वेंटी करके नेगेटिव आया, फाइव माइनस ट्वेंटी करके फिफ्टीन माइनस ट्वेंटी करके फाइव आया, ठीक है। तो ये नेगेटिव वैल्यूज को भी पहले हम पॉजिटिव बनाना चाहते हैं और फिर ऐड करना चाहते हैं ताकि जीरो वाला प्रॉब्लम ना आए। समझ में आ गया? तो मीन डिविएशन क्या है? डिविएशंस का ही मीन है, लेकिन डिविएशंस के मॉड का मीन है। डिविएशन कैलकुलेट कैसे होगा? जो आपका हर एक डेटा पॉइंट है, let us call it xi, उसमें से आप यहाँ पे सेंट्रल डेटा कुछ भी एक सिलेक्ट कर लो। यहाँ पर एम लिखा हुआ है तो हम भी एम लिख लेते हैं, ठीक है। सेंट्रल डेटा कुछ भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। हमने यहाँ पर एवरेज लेके आपको समझाया था। आपने यहाँ पे जब ये काम किया तो आप ये ध्यान रखना कि इसके ऊपर आप फर्दर क्या करोगे, एक बार मॉड भी लगा लेना और फिर यहाँ पे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड क्यों करना है, सब कुछ ऐड करके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करने वाला जो आइडिया है वही तो मीन का आइडिया है ना। तो मीन कैसे निकालते हैं, सब कुछ ऐड करके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करो, ठीक है। So this becomes the formula of mean deviation. क्या समझ में आया? डिविएशंस का मीन है, डिविएशंस को ऐड करके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड कर दिया तो आपने मीन निकाल लिया किसका, डिविएशन का, बस खत्म, ठीक है। बस मॉड लगाने के लिए आपने याद रखना चाहिए, मॉड को भूलना नहीं, ठीक है। ऑलराइट, सो, uh, बड़ा ही आसान आइडिया है, हम इसको एक बार जो है अप्लाई करके देखते हैं in this question which came in JEE Main 2009। Again, uh, उस टाइम पे इसका नाम JEE Main हुआ नहीं करता था, uh, लेकिन हाँ एनआईटीज में एडमिशन के लिए जो आपका पेपर होता है उसको अभी के लिए हमने JEE Main लिखा हुआ है, uh, इसको ए I triple E उस टाइम पे कहते थे, ठीक है। बढ़िया सवाल है, एक बार देखें सारे बच्चे इस क्वेश्चन को। uh, क्या दिया है यहाँ पर, If the mean deviation, mean deviation of the numbers given to us from their mean is 255, then d is equal to how much, है ना। अगर आपके लिए आइडिया नया है मीन डिविएशन का तो एक बार ये वाला क्वेश्चन मुझे सॉल्व करते हुए देख लो, आपको आगे से दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखो mean deviation of these numbers, numbers हमें यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं फ्रॉम देयर मीन, मतलब मुझे यहाँ पे पहले मीन तो निकालना पड़ेगा ना, तभी तो यहाँ पे सब्ट्रैक्शन करके मैं एक्चुअली डेविएशंस कैलकुलेट कर पाऊँगा। मतलब पहला काम तो यहाँ पर क्या हो गया, इस क्वेश्चन में भी मीन तो हमें निकालना पड़ा, इसलिए मीन का डिस्कशन जो अभी हमने इसके पहले किया है वो इंपॉर्टेंट था, उसको हमें लीव आउट नहीं करना चाहिए था, ठीक है। सो हम यहाँ पे मीन निकालना चाहते हैं, मीन को मैं यहाँ पे जो है एक्स बार से डिनोट करना चाहता हूँ, ठीक है। अ, एक्स बार जो आपके यहाँ पे निकलेगा वो कैसे है, वन प्लस अगला डेटा पॉइंट क्या है वन प्लस डी, अगला डेटा पॉइंट क्या है वन प्लस टू डी, और ऐसा करते करते हम कहाँ तक जा रहे हैं, हम जा रहे हैं यहाँ पे वन प्लस हंड्रेड डी तक, ठीक है। और डिवाइड करना है मुझे यहाँ पे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से, ताकि मैं मीन का वैल्यू यहाँ पे रिपोर्ट कर पाऊँ। तो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितने हो जाएँगे, जो सेकंड ब्रैकेट है उसके अंदर एक डी है, फर्स्ट ब्रैकेट में एक भी नहीं है, सेकंड ब्रैकेट में एक डी है, थर्ड ब्रैकेट में दो डी है, तो हंड्रेड डी कौन से वाले ब्रैकेट में आएँगे, हंड्रेड एंड वन ब्रैकेट में आएँगे। तो हमारे उसमें टोटल ऑब्जर्वेशंस कितनी है, वन जीरो वन ऑब्जर्वेशन है। वन जीरो वन ऑब्जर्वेशन अगर मेरे पास में है तो मुझे वन जीरो वन से ही डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो है हम अपने सीक्वेंस सीरीज का आइडिया इस्तेमाल करेंगे, one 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 one, one zero one times add होगा, है ना। पहले वाले ब्रैकेट में एक वन है, दूसरे वाले ब्रैकेट में एक वन है, हर एक ब्रैकेट में एक एक वन है, वन जीरो वन ब्रैकेट्स है, तो वन जीरो वन आपके यहाँ पे बनेगा। एंड डी के साथ में क्या हो रहा है, one D two D three D, है ना। ऐसा करते करते आप यहाँ पे one plus two plus three इसको हंड्रेड तक ले जाओगे और डिवाइड करना है अभी आपको यहाँ पे इसको हंड्रेड एंड वन से, ठीक है। सो ये तो हंड्रेड एंड वन अलग अलग स्प्लिट करने के बाद में वन क्रिएट करता है, और यहाँ पर डी के साथ में नीचे जो आपका हंड्रेड एंड वन आ रहा है, ठीक है, वो यहाँ पे कैंसिलेशन डेफिनेटली हो जाएगा। वन से लेकर हंड्रेड तक का सम कितना हो जाएगा, n into n plus one upon two, n into n plus one upon two, ठीक है। तो ये हंड्रेड एंड वन तो हो जाएगा आपका कैंसिल, ये भी आपका बेसिकली फिफ्टी डी क्रिएट कर रहा है, ठीक है। So what we get from here is ultimately आपको यहाँ पर जो मीन का वैल्यू मिला है वो कितना है, वन प्लस फिफ्टी डी के बराबर है। Is it clear? Yes, one plus fifty D आपका यहाँ पर जो है मीन निकला है, आपका मीन निकल गया। तो डेविएशंस कैलकुलेट करने के लिए क्या करना है, डेविएशंस कैलकुलेट करने के लिए हर एक ऑब्जर्वेशन में से उसको सब्ट्रैक्ट करना है, है ना। पाँच में से बीस को सब्ट्रैक्ट किया तभी यहाँ पे माइनस पंद्रह आया था, दस में से बीस को सब्ट्रैक्ट किया तभी यहाँ पे माइनस दस आया था, ठीक है। सो डेविएशंस कैलकुलेट करने के लिए हम यहाँ पर जो है अब ये डेटा सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो वन में से अगर मैं सब्ट्रैक्ट करूँगा तो कितना आ जाएगा, माइनस फिफ्टी डी, ठीक है। लेकिन अगर मैं मीन डेविएशन कैलकुलेट करना चाहता हूं तो मुझे याद है कि मुझे मॉड के साथ में लिखना है, ठीक है। तो one minus one plus fifty D is actually minus fifty D, लेकिन मॉड के साथ में। उसके बाद में one plus D and minus one plus fifty D, है ना। अगर मैं ये करता हूं तो मेरे पास में कितना आएगा, माइनस फोर्टी नाइन डी आएगा।
ठीक है, इस तरह से बेसिकली ये कम होते जाएगा। कहां तक कम होगा ये? बेसिकली जब बीच में अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पे जब one plus D, one plus two D, one plus three D जा रहा है, बीच में कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे वन प्लस फिफ्टी डी भी तो मिलेगा। वन प्लस फिफ्टी डी के पहले आपको वन प्लस फोर्टी नाइन डी भी मिलेगा। वन प्लस फोर्टी नाइन डी जब आपको यहाँ पर मिलेगा तो आपको यहाँ पर माइनस डी बचा हुआ दिखाई देगा। वन प्लस फिफ्टी डी के साथ में आपको यहाँ पे जीरो दिखाई देगा, and then you will get plus वाले वैल्यूज, ठीक है। One plus fifty one D, one plus fifty one D यहाँ पे कहीं ना कहीं आएगा बीच में, उसमें से आप अगर one plus fifty D subtract करोगे तो आपको प्लस डी बचा हुआ दिखाई देगा, ठीक है। सो प्लस डी ये एक डिविएशन का वैल्यू है, उसके बाद में टू डी एक डिविएशन का वैल्यू है। ऐसे करते करते आपको कहां तक जाना है, लास्ट हंड्रेड डी वाले वैल्यू को अगर आप यहाँ पे कैलकुलेट करोगे तो आपको फिफ्टी डी तक जाने को मिल रहा है, समझे। और डिवीजन, डिवीजन में कितना आ जाएगा, डिवीजन में आएगा नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन जो यहां पर कितने हैं, वन जीरो वन के बराबर हैं, है ना। जितने आपके वैल्यूज हैं उतने ही डिविएशंस क्रिएट होंगे, ये सुनो। अब उसमें से एक डिविएशन अगर जीरो है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, है ना, वो अपने आप में एक डिविएशन है तो उसको भी हम यहाँ पे काउंट तो लेकिन ऐसे वैल्यू करेंगे, ठीक है। सो मीन डिविएशन यहाँ पर जो दिया हुआ है वो कितना है, टू फिफ्टी फाइव के बराबर आपको यहाँ पे वैल्यू गिवन है, ठीक है। और यहाँ पर अगर मैं अब अपना कैलकुलेशन करता हूं तो क्या आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक तो आपका मॉड डी कॉमन निकाला जा सकता है, है ना, डी इसमें भी है, डी इसमें भी है, सब में डी है, तो एक बार डी कॉमन निकाल लेते हैं। और यहाँ पे मॉड के अंदर बेसिकली माइनस पचास हो या फिर डायरेक्टली पचास हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो हम यहाँ पर जो है बेसिकली बोल सकते हैं कि one plus two plus three up to fifty यहाँ पे इसका मतलब लिखा हुआ आने वाला है, लेकिन दो बार, टू टाइम्स क्या लिखा हुआ आएगा, one plus two plus three up to fifty. बस इसको आप जो है अच्छे तरीके से एक बार कैलकुलेट करें और यहां से आपको डी का वैल्यू रिपोर्ट करना था। अगेन क्या है इस सवाल के अंदर, अपार्ट फ्रॉम कैलकुलेशन कुछ नहीं है। अगर आपको फॉर्मूला अप्लाई करते आता है, अगर आपको मीन कैलकुलेट करते आता है, अगर आपको मीन डिविएशन कैलकुलेट करते आता है, then only thing which remains is the calculation part, ठीक है। क्या कैलकुलेशन पार्ट में यहाँ पे बच्चे गारंटी देंगे मुझे कि आपको आता है करते हैं? आई होप आपका आंसर यस ही हो, ठीक है। ओके, two fifty five into hundred and one is equal to mod D के साथ में यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, टू इंटू, है ना, ये आ जाएगा आपका fifty n into n plus one upon two, n into n plus one upon two, two तो यहां से आपका कैंसिल हो जाएगा। आप यहाँ पे फर्दर कैंसिलेशन से एक बार चेक कर लें सारे बच्चे और बताएं कि यहाँ पर आपका मॉड डी का वैल्यू कितना आने वाला है, ठीक है। अ, यहाँ पर मुझे लगता है कि आपका इक्यावन से ये फाइव टाइम्स कैंसिल होगा, इक्यावन फाइव टाइम्स करके एग्जैक्टली टू फिफ्टी फाइव बनता है, तो यहाँ पर पांच है, यहाँ पे पांच है, इसके साथ में कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पे दस बचेगा। दस से अगर डिवाइड करोगे एक सौ एक को तो आपको टेन पॉइंट वन मिलेगा। तो आपको यहाँ पे फाइनल आंसर क्या बनता है इसका मतलब, देयरफॉर मॉड डी का यहाँ पर जो आपका वैल्यू बन रहा है that is equal to how much, one zero ten point one, है ना। तो डी का वैल्यू भी आपका टेन पॉइंट वन ही है एक तरीके से, मॉड डी का वैल्यू अगर ये है तो, क्लियरली उसने जो है वैसे जो है, uh, दिया होना चाहिए था कि यहाँ पर ये वैल्यू आपकी क्या है, पॉजिटिव वैल्यू है, ठीक है। क्लियर हुआ सारे बच्चों को, बी आंसर आ गया।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो हम यहाँ पे एक और सवाल करते हैं, जिन बच्चों ने यहाँ पर पहली बार ये सवाल देखा होगा मीन डिविएशन का, उनको अगला सवाल करके तो पक्के से कॉन्फिडेंस आ जाएगा। इसके बाद में आपको लाइफ में जो है कभी मीन डिविएशन के क्वेश्चन अलग से सॉल्व करने की जरूरत वैसे तो नहीं है, लेकिन हाँ प्रैक्टिस के लिए जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे हमने क्वेश्चन statistics के बीच में से उठा के करते रहना चाहिए, ठीक है। That is what I would suggest, है ना। हफ्ते में एक आध बार जो है पांच छह क्वेश्चन सॉल्व कर लिया करो, आपको कॉन्फिडेंस रहेगा कि हाँ हमें यहाँ पर जो है फॉर्मेट्स भी याद है और हमारी कैलकुलेशन स्पीड भी बरकरार है, ठीक है। ऑलराइट, एक बार आज का सेशन हो जाने दो बस। JEE Main 2011, again A I triple 2011 होना चाहिए। तो इसका मतलब ये थोड़े से पुराने सवाल है ना, ये रिसेंटली ज्यादा पूछे नहीं जा रहे हैं। रिसेंटली क्या चीज पूछी जा रही है, रिसेंटली जो पूछा जा रहा है that is standard deviation and variance, ठीक है। फिर से बोल रहा हूं, ये है जिसके ऊपर आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। But that should not mean कि हम यहाँ पे बाकी चीजों को एकदम से जो है छोड़ ही दें, ठीक है। बाकी चीजें भी हमने यहाँ पर जो है फोकस में रखनी चाहिए, uh, क्योंकि देखो किस्मत हमारी कौन सा सवाल हमारे सामने लेके आएगी एग्जाम में, है ना, कुछ कहते नहीं आता, ठीक है। So we should be ready for everything. And आप एक बात तो यहाँ पे समझ चुके होंगे, कई सारे आपने यहाँ पे यूट्यूब के ऊपर वीडियोस भी देख लिए होंगे, हम भी आपको यहाँ पे रेगुलरली गाइड कर रहे हैं कि आपका जो कट ऑफ है because of all this delay ये बढ़ने वाला है। क्यों बढ़ने वाला है? ये इसलिए बढ़ने वाला है कि हो सकता है कि किसी बच्चे ने पहले सोचा होगा कि नहीं मैं यहाँ पर statistics में ना केवल यही कर लेता हूँ क्योंकि स्टैंडर्ड डिविएशन और वेरिएंस पे मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं, लेकिन फिर अब टाइम मिला उसको तो उसने मीन डिविएशन भी पढ़ लिया, उसने एवरेज के भी अलग अलग जो है क्वेश्चन सॉल्व करके देख लिए, ठीक है, तो उसका चैप्टर पूरा रेडी हो गया। ऐसे ही बाकी चैप्टर्स के साथ में भी होगा। आपने लेट से यहाँ पे सर्कल के अंदर ऑर्थोगोनलिटी छोड़ के रखा था या फिर रेडिकल एक्सिस छोड़ के रखा था, तो फैमिली ऑफ सर्कल छोड़ के रखा था, आपने यहाँ पे समय मिला तो आपने वो भी कर लिया। तो ऐसा आपका कॉम्पिटिशन बढ़ने तो वाला है देखो, ठीक है। तो इसलिए आपको भी अपने एफर्ट्स जो है बनाए रखने हैं, क्योंकि जो बच्चे अभी आपसे पीछे हैं हो सकता है कि वो आपसे आगे निकल जाएं विद कंसिस्टेंट एफर्ट्स, ठीक है। सो आप ये मान के चलो कि आपको तो अपने आगे वालों से आगे निकलना है विद कंसिस्टेंट एफर्ट, ठीक है, ताकि आपके पीछे वाले आपसे आगे ना निकल पाए। ऑलराइट, सो मेक श्योर कि आप यहाँ पे कंसिस्टेंट एफर्ट जो है लगाते रहें। uh, हम तो आपके साथ में यहाँ पे जो है जुड़े हुए हैं, हम आपके साथ में यहाँ पे जो है ऑलरेडी junoon-e-jee के सेशंस कर रहे हैं, उसके बाद में आपके फास्ट ट्रैक रिवीजन भी हमने यहाँ पे लॉन्च कर दिया है। 14 से वो यहाँ पर जो है Special क्लासेस के थ्रू हम कंडक्ट करने वाले हैं, उसका एक सिंगल लिंक भी रेडी हो गया है। आई होप सब बच्चों को यहाँ पे मिल चुका होगा, जो हमने यहाँ पे अपने Telegram Channel के ऊपर भी शेयर किया है, ठीक है। So stay connected on Telegram channel as well. और आपके यहाँ पे क्विक रिविजन सीरीज भी ऑलरेडी यहाँ पे चल रहा है, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप यहाँ पे जाने कि आपके यहाँ पे पढ़ाई कहाँ कहाँ चल रही है और उसके बाद में एफर्ट्स लगाते रहो बस। ये वाले सवाल में क्या हो रहा है, if the mean deviation about the median of the number this is 50 then mod a का वैल्यू यहां पर इसने हमसे पूछा है। तो अब यहां पर आप देख सकते हो कि इसने मीन डिविएशन खुद से ही बोला है कि मीडियन के अबाउट मैं कैलकुलेट करवाना चाहता हूं, तो क्या यहां पे मीडियन आपको कैलकुलेट करते आना चाहिए पहले तो? यस, इसलिए हमने यहाँ पे सेशन के बिगिनिंग में जो है पहले मीन मीडियन मोड का डिस्कशन सही तरीके से कर लिया, ठीक है। तो आपके इसमें यहाँ पे कितने हैं ऑब्जर्वेशंस, आपके इसमें यहाँ पे टोटल 50 ऑब्जर्वेशन है, बहुत ही क्लियरली विजिबल है। 50 मतलब इवन वैल्यूज हैं, इवन वैल्यूज मतलब यहाँ पर जो है वो एवरेज लेने वाला फंडा आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। N by two th and n by two plus one th observation आपको यहाँ पे उठानी है, ठीक है। बाई टू एथ।
मतलब कौन सी, मतलब ये आ जाएगी आपकी ट्वेंटी फिफ्थ, ठीक है। और n by two plus one th मतलब इसके आगे वाली, तो ये कौन सी आ जाएगी आपकी ट्वेंटी सिक्स। ये वाली ऑब्जर्वेशंस आपको बेसिकली यहाँ पर उठानी है और उनका करना है आपको एवरेज, ठीक है। सो ट्वेंटी फिफ्थ ऑब्जर्वेशन आपकी ऑब्वियसली ट्वेंटी फाइव ए होगी और ट्वेंटी सिक्स ऑब्जर्वेशन आपकी ऑब्वियसली ट्वेंटी सिक्स ए होगी, क्योंकि first observation is a, second observation is two A, third observation is three A, तो ट्वेंटी सिक्स ऑब्जर्वेशन इज ट्वेंटी सिक्स है। और इसका अगर मैं एवरेज निकालता हूं तो मुझे यहाँ पे एक्चुअली मीडियन का वैल्यू पता चलेगा। मीडियन का वैल्यू यहाँ पर कितना आएगा, इसका एवरेज विच इज 25.5 ए, है ना। इसके बीच में एवरेज तो सारे बच्चे निकाल ही लेंगे, ऐड करके डिवाइड बाय टू करना है, ठीक है। सो 25.5 A becomes the average and which is the value of median for this given data. अब मुझे मीन डेविएशन निकालना है इस स्टैंडर्ड वैल्यू के अबाउट, तो मुझे यहाँ पे अब ये सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा गंदा सा वैल्यू सब में से, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे जो है आपकी सीक्वेंस सीरीज जो है हेल्प करेगी, डोंट वरी, ठीक है। तो सीक्वेंस सीरीज देखो यहाँ पर कैसे आपको हेल्प करेगा। मीन डेविएशन आपको जो निकालना है उसके लिए आपको डेविएशन कैलकुलेट करना है, है ना। तो आपको ए में से 25.5 ए सब्ट्रैक्ट करना है, तो 24.5 ए बचेगा माइनस साइन के साथ में, लेकिन मॉड है तो घबराने वाली बात नहीं। 24.5 ए, उसके बाद में आपके इसमें क्या बचेगा, माइनस ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव ए, है ना। इस तरह से आपका जो है एक एक कम होते जाएगा। एग्रीड। 25.5 ए अगर आप यहाँ पे 2 ए में से सब्ट्रैक्ट करते हो तो आपको 23.5 ए मिलेगा, ठीक है। ऐसा कम होते होते आपका नंबर यहाँ पे जो है पक्के से किसका आएगा, आपका नंबर यहाँ पर जो है 24 ए का भी आएगा या 25 ए का भी आएगा। 25 ए को अगर आप यहाँ पे जो है सब्ट्रैक्शन में यूज करते हो तो आपको यहाँ पे माइनस जीरो पॉइंट फाइव ए मिलेगा। 26 को अगर आप इस्तेमाल करते हो, 26 ए में से अगर आप इस वैल्यू को सब्ट्रैक्ट करते हो तो आपको यहाँ पे पहली बार पॉजिटिव वैल्यू मिलना स्टार्ट होगी 0.5 ए, ठीक है। And this will again start increasing, ये इंक्रीज होते होते कहां तक जाएगा, 24.5 ए तक जाएगा। हम यहाँ पर जो भी डिविएशंस क्रिएट हो रहे हैं, जो भी सब्ट्रैक्शंस क्रिएट हो रहे हैं, उनको बस लिख रहे हैं शांति से और कुछ नहीं कर रहे हैं। statistics है, नंबर्स का खेल है, आपको यहाँ पे कैलकुलेशन तो देखो करनी पड़ेगी, बट इससे सिंपल टास्क हम यहाँ पे jee में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि केवल कैलकुलेशन नहीं करनी, ठीक है। बा, बाकी क्वेश्चन में तो दिमाग भी लगाना पड़ता है ना, समझ रहे हो? ये वाले क्वेश्चन से कम से कम ज्यादा दिमाग लगाना है कुछ नहीं खेल, है ना। आपने यहाँ पे मीडियन निकालने का तरीका सीख लिया, मीडियन कैलकुलेट कर लिया, आपने यहाँ पे सब्ट्रैक्शन करके सारी चीजें लिख ली। अब ये जो आया है इन सबको ऐड भी कर लिया है आपने, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से भी इसको डिवाइड भी कर लो, कितने ऑब्जर्वेशन है आपके उसमें यहाँ पे 50। और हमें यहाँ पर क्या दिया है, हमें बेसिकली जो है मीन डिविएशन मतलब यहाँ पे एलएचएस का वैल्यू दिया है 50 के बराबर। बहुत ही बढ़िया बात है, आंसर भी आपको 50 है। तो 50 इज इक्वल टू 50 इज इक्वल टू, अगर मैं यहाँ पे अपने, अ, जो है, अ, चीजों को क्लब करने की कोशिश करूं तो मेरे पास यहाँ पर क्या होगा, दो दो बार आएंगी चीजें, पॉइंट फाइव ए, पॉइंट फाइव ए, है ना, twenty four point five A, twenty four point five A, दो दो बार आने वाली है। मॉड ए भी यहाँ पर मैं कॉमन निकाल सकता हूँ। अ, अंदर मेरे पास में क्या बचेगा, 0.5, फिर 1.5, ऐसा करते करते कहां तक जाएंगे, 24.5 तक, ठीक है। अ, क्योंकि मैंने यहाँ पे 2 टाइम्स कर दिया है तो अब इस ब्रैकेट के अंदर मेरे पास में 50 वैल्यूज नहीं होके 25 वैल्यूज ही बची हैं, है कि नहीं। इस ब्रैकेट के अंदर कितनी बची है वो बता रहा हूं, नीचे तो 50 ही आएगा।
है ना। Instead of writing 2 times 0.5 I have written only 1 time 0.5, है ना। Instead of writing 2 times 24.5 I have written only 1 time 24.5, क्योंकि मैंने यहाँ पे कॉमन 2 निकाल लिया है। सो, uh, this actually, uh, gives us an understanding यहाँ पर मेरे पास में 25 टर्म्स हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर अपना आइडिया इस्तेमाल कर लेते हैं, 50 इंटू 50, है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, 2 से डिवाइड कर दो, is equal to mod A के साथ में। अब यहाँ पर जो है मुझे सम ऑफ एपी का फॉर्मूला इस्तेमाल करना है। तो आपके नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, 25 upon 2, N by 2 into first term plus last term. First term plus last term करते हो तो कितना मिलेगा आपको, first term plus last term आपको यहाँ पे 25 मिलेगा, ठीक है। First term plus last term 25 25 2 2, यहाँ पे कैंसिलेशन के बाद में आपको यहाँ पर फाइनल आंसर क्या मिल रहा है देख लो एक बार, 2 और 2 आपके यहाँ पे कैंसिल होगा एंड 25 25 आपके यहाँ से 50 के साथ में कैंसिल होंगे, 2 2 बचाएगा, तो आपको यहाँ पे मॉड ए का वैल्यू अल्टीमेटली इसका मतलब 4 मिलना चाहिए। मॉड ए का वैल्यू आपको यहाँ पे 4 मिलना चाहिए, B becomes our correct answer. समझे क्या सारे बच्चे? यस। मैथमेटिकल रीजनिंग भी करवा देंगे बिल्कुल दीपांशु, आप बताओ, है ना, अ, कब करना है बताओ। मैथमेटिकल रीजनिंग भी यहाँ पर जो है ऑलमोस्ट सेशन रेडी है, आपके साथ में बस कंडक्ट करने की देरी है। ऑलराइट, रोहन इज आस्किंग कि, अ, <laughs> रोहन आपने अगर अभी ही ज्वाइन किया तो देखो यूट्यूब के ऊपर तो ये दिक्कत रोहन आपने जो है फील करनी नहीं चाहिए। आपके पास में यहाँ पर जो है नीचे ये बटन होता है स्क्रॉल डाउन का, स्क्रॉल बैक का, ठीक है, आप इसको पकड़ के ऐसे स्क्रॉल बैक कर दो, आपको ऐसा लगेगा कि समीर सर अभी पढ़ा रहे हैं, है ना। आपके लिए लाइव कुछ और है, है ना, जहाँ, जहाँ से आप देखना चाहो वहाँ से देख सकते हो, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। क्या करना है बेसिकली आपको यहाँ पर अपने, अ, जो है डिविएशंस को कैलकुलेट करना है और उनका एवरेज निकालना है, ठीक है। ऑलराइट, करा दें मैथमेटिकल रीजनिंग भी करा दें, ओके संडे को करा दें, ठीक है। तो, अ, जो है थोड़ा सा ये शॉर्ट नोटिस पे भी हो सकता है, अ, जैसे कि आज का सेशन बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट नोटिस पे था, अ, बट I thought कि यार मेरे पास यहाँ पर जो है एक दिन फ्री है तो आपके साथ में यहाँ पे डिस्कशंस कुछ ना कुछ तो कर ही लेता हूँ। And this is a very very productive discussion अभी जो यहाँ पर हम कर रहे हैं, ठीक है। And now comes the most important portion of this entire lecture. हालाँकि इसके बाद में एक सेक्शन और है जिसको हम, अ, इंपॉर्टेंस के साथ में डिस्कस करेंगे, क्योंकि उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। मतलब 2019 और 2020, 21 ये 3 ईयर अगर आप पकड़ लो, इनके अंदर तो बौछार है भाई, मतलब इस, इसके बाद वाला जो पोर्शन है उसके अंदर, ठीक है, ये वाले क्वेश्चन भी आ रहे हैं लेकिन इसके बाद वाला पोर्शन भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो लेट्स डू इट, ठीक है। 4 नंबर का सवाल है, अच्छे से करते हैं सब कुछ। अ, स्टैंडर्ड डिविएशन वेरिएंस यहाँ पर फिर से आपको क्या बताएगा, आपका डेटा कितना डिस्पर्स्ड है एवरेज के अबाउट, आपका डेटा कितना डिस्पर्स्ड है एवरेज के about. Standard deviation is always calculated about the mean, है ना, ये बात आपने सबसे पहले दिमाग में रखनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर, अ, आपको जो है फॉर्मूला देखने के थोड़ा सा जो है वियर्ड लग रहा होगा, ठीक है। Let me just explain you कि यहाँ पर क्या हो रहा है।
Let me just explain you कि यहाँ पर क्या हो रहा है। आपको वाला एग्जांपल याद है जहाँ पर जो है plus five minus five, plus ten minus ten, plus fifteen minus fifteen, है ना, इस टाइप के आपके जो है डिविएशंस आ रहे थे। एंड हमने वहाँ पर बोला था कि डिविएशंस अगर मैं डायरेक्टली ऐड कर लूँगा तो प्रॉब्लम है, डिविएशंस डायरेक्टली ऐड करूँगा तो सम तो जीरो हो जाएगा। तो मीन डिविएशन में हमने यहाँ पर जो इलाज निकाला था उस बात का, वो क्या था, मॉड ले लो। मॉड लेने से क्या होता है, आपके वैल्यूज पॉजिटिव हो जाते हैं, उसके बाद में ऐड कर लेना, समझे। तो हमें वो जो नेगेटिव डिविएशन और पॉजिटिव डिविएशन वाला जो प्रॉब्लम है ना, उसको सॉल्व करना है, ऐसा आप सोचो, ठीक है। तो एक तो आपने मॉड इस्तेमाल कर लिया है, वो सेम चीज इस्तेमाल करके आपको नया फॉर्मूला नहीं मिलेगा। तो अब यहाँ पे दूसरा थॉट जो हमारे दिमाग में होता है वो ये है कि अगर मैं नेगेटिव क्वांटिटी का स्क्वायर करता हूँ ना, तो फिर से मुझे पॉजिटिव मिलता है। नेगेटिव क्वांटिटी का स्क्वायर करके फिर से मुझे पॉजिटिव मिलता है। एंड इतना आपने अगर दिमाग में रख लिया तो आपको ये फॉर्मूला भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर हो क्या रहा है, पहली बात तो हमने समझ लिया कि आपका जो स्टैंडर्ड डिविएशन है वो हमेशा ही मीन के अबाउट ही कैलकुलेट होगा। तो आपको जब भी स्टैंडर्ड डिविएशन का क्वेश्चन आएगा, आंख बंद करके सबसे पहले मीन तो आपने कैलकुलेट कर ही लेना चाहिए, ठीक है। आपने मीन कैलकुलेट कर लिया पूरे डेटा का, वो यहाँ पे एक्स बार आपकी वैल्यू है। उसके बाद में आप यहाँ पर क्या करोगे, आप यहाँ पे हर एक अपना जो डेटा है उसके अंदर से ये एक्स बार को सब्ट्रैक्ट करोगे। एक्स बार को सब्ट्रैक्ट क्यों करना है वो तो मैंने यहाँ पर जो है इस एग्जांपल में आपको I guess काफी अच्छे तरीके से समझा दिया था, ठीक है। डिविएशन क्योंकि ऐसे ही कैलकुलेट होता है, ठीक है। तो आपने यहाँ पे सब्ट्रैक्शन कर ली, आपने यहाँ पे सब्ट्रैक्शन कर ली, but instead of taking mod what I am suggesting is कि आप ये जो सब्ट्रैक्शन वाली वैल्यू है ना एक्स आई माइनस एम, इसका स्क्वायर कर दो, इसका स्क्वायर कर दो, तो भी क्या होगा, ये भी प्लस ट्वेंटी फाइव बनेगा, ये भी प्लस ट्वेंटी फाइव बनेगा, ये भी हंड्रेड बनेगा, ये भी हंड्रेड बनेगा। इस टाइप से आपके जो सारे के सारे डिविएशन है वो पॉजिटिव हो जाएँगे, उनको ऐड कर लो। हमें पॉजिटिव बनाने से मतलब था तो हमने यहाँ पे स्क्वायर करके पॉजिटिव बना लिया, उसके बाद में हम यहाँ पे इनको ऐड कर रहे हैं, लेकिन फिर याद आया कि नहीं एवरेज भी लेने वाला आइडिया यहाँ पे इस्तेमाल करना है, तो इसलिए हमने उसको एन से भी डिवाइड किया, ठीक है। हमने पहले क्या किया, हर एक ऑब्जर्वेशन में से मीन को सब्ट्रैक्ट किया, फिर उसका स्क्वायर कर दिया। स्क्वायर करने के बाद जो वैल्यू हुई उनका एडिशन किया, और उस एडिशन को हमने यहाँ पर जो है नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड किया, ठीक है। फिर हमें याद आया कि अरे स्क्वायर कर दिया हमने, ये तो नहीं करना चाहिए था, तो फिर हमने बोला फिर रूट ले लो, ठीक है। फिर हमने बोला फिर रूट ले लो। अगर आपने स्क्वायर खुद से कर दिया था, स्क्वायर नहीं करना चाहिए था, अगर आपको ऐसा लग रहा है तो सब कुछ कर लिया है ना आपने, उसके बाद में रूट लगा दो, वो जो एक्चुअल वैल्यू आपकी बनी है उसको हम यहाँ पे स्टैंडर्ड डिविएशन बोलते हैं। फॉर्मूला याद हो गया, फॉर्मूला याद हो गया, फंडा से याद कर लिया हमने, फंडा इस्तेमाल करके हमने यहाँ पे फॉर्मूला याद कर लिया है, ठीक है, क्लियर है, ऑलराइट। सो आपको यहाँ पर फॉर्मूला क्या पता चला है, हर एक ऑब्जर्वेशन में से मीन सब्ट्रैक्ट करेंगे, फिर उसका स्क्वायर करेंगे, फिर सबको ऐड करके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करेंगे, लेकिन उसके बाद में फिर एक रूट भी ले लेंगे, ठीक है। और इस तरह का कुछ आपने यहाँ पे केमिस्ट्री या फिजिक्स में कहीं पढ़ा हुआ है क्या? ये जो रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी आपकी यहाँ पे कुछ तो टर्म होती है, वो वो इससे मिलता जुलता कुछ आइडिया है क्या? किसी को याद आ रहा है क्या? I don't know, मतलब I am not very confident about those portions of JEE syllabus, I am more into mathematics as you can see, ठीक है। लेकिन uh, आप लोगों को यहाँ पर जो है पता डेफिनेटली होगा, ठीक है।
It is like RMS. Alpha Prajapati is definitely supporting my idea, ठीक है। रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी जैसा, आरएमएस वेलोसिटी जैसा, स्पीड जैसा आपको यहाँ पर जो कहीं ना कहीं फीलिंग ये दे रहा है। एसी में भी ऐसा कुछ आप करते हो? हाँ, एसी में भी आप यहाँ पे ऐसा कुछ करते हो, बहुत बढ़िया बात है, ठीक है। ऑलराइट, <laughs> मुझे तो नहीं लग रहा, मैं तो स्क्वायर ही नहीं करूंगा। <laughs> अच्छा ठीक, पवन कोई बात नहीं, यहाँ पर जो है एक नया फॉर्मूले की तरह आप यहाँ पे इसको याद कर सकते हो, ठीक है। बट ये हमें याद रखना है, बेसिकली हमें पता होना चाहिए कि भाई स्टैंडर्ड डिविएशन निकालने का तरीका है, है ना। So you will not feel bad about it. इसको अगर आप डायरेक्टली ऐसे ऐसे नॉलेज अगर याद रख लोगे कि भाई ऐसे ही कैलकुलेट होता है, ठीक है। ऑलराइट, सो ये तो हो गया हमारे पास, ये तो हमने आइडिया जो है डिस्कस कर लिया। uh, इसके अंदर क्या क्या आइडियाज, uh, क्या क्या इंफॉर्मेशन है, है ना। अगर किसी को कंफ्यूजन है तो यहाँ पे लिखा हुआ है आपका एक्स बार जो है वो मीन को डिनोट कर रहा है और आपके यहाँ पर जो है एन है वो टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस, ठीक है। uh, लेकिन अब यहाँ पर uh, अगर आपके पास में फिर से डेटा अगर ग्रुप्ड तरीके से दिया हुआ है, मतलब फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन अगर आपके पास में यहाँ पर है, तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, तो आप यहाँ पे फिर से वही आइडिया इस्तेमाल कर सकते हो जो हमने यहाँ पे इसके पहले भी किया हुआ है। Sigma F I X I upon sigma, sigma F I X I upon sigma F I जो हम यहाँ पे करते हैं मीन निकालने के लिए, बिल्कुल वही काम हम यहाँ पे फिर से करेंगे। आप यहाँ पे सोचो कि अगर आपके पास में डेटा पॉइंट्स ऐसे हैं कि हर एक डेटा पॉइंट अलग है, अगर हर एक डेटा पॉइंट अलग है तो मीन सब्ट्रैक्ट करके भी डिविएशन की वैल्यू अलग अलग आएगी। लेकिन अगर आपके पास में यहाँ पे डेटा पॉइंट बहुत सारे ऐसे हैं जो सेम हैं, मीन की वैल्यू लेट से यहाँ पर आपकी जो है 20 है और ये डेटा पॉइंट आपका 25 है और ये 25 बहुत बार आ रहा है, तो 25 माइनस 20 करके जो आपका 5 वैल्यू क्रिएट होगा, ये जो डिविएशन क्रिएट होगा वो भी बहुत बार क्रिएट होगा ना। कितने बार क्रिएट होगा? एग्जैक्टली जितने बार आपकी वैल्यू रिपीट हो रही है एग्जैक्टली उतने ही बार वो डिविएशन क्रिएट होगा आपकी बार। सो, जो आप यहां पे बेसिकली डिविएशन की काउंटिंग करोगे तो कितने बार आपको वो आते हुए दिखाई देगा, एग्जैक्टली उतनी ही उसकी फ्रीक्वेंसी होगी डिविएशन की जितनी बेसिकली रिपीटेड वैल्यूज आपको डेटा पॉइंट्स में नजर आ रही होंगी, ठीक है। सो आपका इसलिए यहां पर जो है जो फॉर्मूला बनता है फ्रीक्वेंसी वाला वो क्या है, sigma F I X I square, sigma F I X I square या फिर X I minus X bar का square upon number of observations. और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस को भी यहां पर एक्चुअली हमने क्या लिखना चाहिए, है ना, यहां पर हमने एक्चुअली इसको सिग्मा एफ आई लिखना चाहिए जो यहां पे बेसिकली नीचे लिखा हुआ है, ठीक है। Number of observations is basically sigma F, ठीक है। क्लियर हो रहा है यहां तक सारे बच्चों को? जैसे कि हम यहाँ पे मीन के अंदर करते हैं वैसे ही सेम चीज हम यहाँ पे, अ, जो है ग्रुप्ड डेटा के लिए स्टैंडर्ड डिविएशन में भी कर सकते हैं। But more importantly you should know this next formula, computational formula. इसको जो है सारे बच्चे ध्यान रखना। हालांकि पहला वाला फॉर्मूला भी ध्यान रखना है, लेकिन यूज कम से कम करना है। ये वाला फॉर्मूला जो है ये अपनी स्टैंडर्ड डिविएशन के आइडिया को जनरेट करने के लिए, समझने के लिए बहुत बढ़िया है। लेकिन आप यहां पे सोचो कि अगर आपका मीन बाय चांस गंदा हो गया आपके डेटा तो अच्छे थे, डेटा पॉइंट्स आपके अच्छे थे, लेकिन आपका मीन गंदा हो गया, क्योंकि मीन तो यहाँ पे जो है आप सबको ऐड करके डिवाइड करोगे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से तो वो तो डेसिमल में आ सकता है। सो आपके डेटा पॉइंट्स तो सारे के सारे फाइव के मल्टीपल थे, लेकिन यहाँ पर क्या हो गया, पॉइंट फाइव आ गया, है ना, ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव आ गया लेटेस्ट से, जैसे अभी पिछले वाले क्वेश्चन में भी कुछ ना कुछ पॉइंट फाइव में चीजें चल रही थी, ठीक है। तो वो क्या करेगा, वो पूरे डेटा को यहाँ पर जो है सब्ट्रैक्ट करके गंदा कर देगा, एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देगी, समझ रहे हो। आपने अच्छे वैल्यू में से अगर डेसिमल वाली वैल्यू सब्ट्रैक्ट करी, इंटीजर में से डेसिमल सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपको फिर से डेसिमल मिलेगा। तो ये आपके सारे के सारे गंदे वाले वैल्यूज को आपको स्क्वायर करके फिर ऐड करना पड़ेगा, तो वो एक बहुत खतरनाक और गंदी कैलकुलेशन होती है। तो हम क्या करते हैं, ये वाला फॉर्मूला कंप्यूटेशन मतलब कैलकुलेशन के लिए इस्तेमाल नहीं करते हैं। हम कंप्यूटेशन या फिर कैलकुलेशन के लिए जो फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं वो देखो क्या है, फॉर्मूला इसी का वेरिएशन है, है ना। स्टार्ट हमें यहीं से करना पड़ेगा। और इसके अंदर नोटेशन भी यहां पर मैं आपको बता देता हूं, अगर बता, हाँ बता दिया नोटेशन। बेसिकली आपका जो, अ, इसका नोटेशन है, है ना, वो ये है स्टैंडर्ड डिविएशन का नोटेशन, ये सिग्मा है, ठीक है। सिग्मा से हम बेसिकली अपने स्टैंडर्ड डिविएशन को, अ, जो है डिनोट करते हैं। तो आपका सिग्मा का जो फॉर्मूला बना हुआ है अभी वो क्या है, अंडर रूट के अंदर sigma X I minus X bar का होल स्क्वायर और नीचे आते हैं नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस, ठीक है। ये हमारा स्टैंडर्ड आइडिया है। हम यहाँ पे ये जो गंदगी है कैलकुलेशन में ना हो, जैसे कि मैं आपको अभी एक्सप्लेन कर रहा था, तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, उसका इलाज यहीं पे थ्योरी में निकाल लेते हैं। हम ये कहते हैं कि यार ये स्क्वायर आप ओपन कर लो, तो सिग्मा के अंदर आपको क्या दिखाई देगा, एक्स आई का स्क्वायर प्लस, है ना, या फिर जो है मतलब मैं यहाँ पे ए माइनस बी का होल स्क्वायर लिख रहा हूं, बस इतनी सिंपल सी बात समझो, minus two X bar into X I and plus X bar का स्क्वायर, ऐसा आएगा। ये किसके अंदर है, ये बेसिकली अभी सिग्मा के ही अंदर है। अब यहाँ पे सिग्मा की बेसिक सी आई, बेसिक सी प्रॉपर्टी आपको पता होगी कि यहाँ पर जो है सिग्मा हम डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे सिग्मा डिस्ट्रीब्यूट करूंगा तो क्या होगा, सिग्मा, अच्छा मतलब ये वाला सिग्मा नहीं, ये छोटा सिग्मा, बड़ा सिग्मा, बड़ा सिग्मा अगर मैं डिस्ट्रीब्यूट करूंगा तो क्या होगा, बड़ा सिग्मा अगर मैं यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करूंगा तो मुझे यहाँ पे सिग्मा एक्स आई का स्क्वायर मिलेगा। उसके बाद में मुझे यहाँ पे, अ, माइनस ऑफ सिग्मा के अंदर two times of X bar into X I मिलेगा, और अलग से मुझे यहाँ पे जो है अभी सिग्मा के अंदर एक्स बार का स्क्वायर मिलेगा और नीचे आ जाएगा मेरे पास में यहाँ पे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस, ठीक है। ओके, अपने अंडर रूट को और थोड़ा बड़ा कर लिया जाए। हाँ, तो यहां पर देखो अब हम क्या बोल सकते हैं, सिग्मा की हमें एक प्रॉपर्टी पता है कि कांस्टेंट वैल्यू जो है वो सिग्मा के बाहर आ जाते हैं। यहां पर आपके साथ में ये जो टू है ये तो कांस्टेंट है ही है, लेकिन ये जो, अ, एक्स बार है ना वो भी कांस्टेंट है। एक्स बार क्या है, एक्स बार तो मीन को डिनोट कर रहा है ना, आपकी ऑब्जर्वेशंस तो चेंज हो रही है, एक्स आई यहां पर आपका बार बार चेंज हो रहा है, लेकिन एक्स बार तो ऑलरेडी कैलकुलेट होके आ चुका है आपके पास, वो एक फिक्स्ड वैल्यू जिसको आप यहाँ पे बार बार सब्ट्रैक्ट करने के बारे में सोच रहे थे। तो अगर आप यहाँ पे सोचोगे तो आपका टू और एक्स बार दोनों कांस्टेंट है, और यहाँ पे एक्स बार का स्क्वायर ये पूरा का पूरा कांस्टेंट है।
तो आप ये दोनों कांस्टेंट वैल्यूज बेसिकली बाहर निकाल सकते हो और इसलिए आपका अंडर रूट के अंदर फाइनली यहाँ पर क्या बचेगा, सिग्मा एक्स आई का square minus two times of x bar into sigma of X I, and साथ में आपका यहाँ पर जो बचेगा वो क्या है, अ, एक्स बार का स्क्वायर इंटू सिग्मा वन, है ना। अगर एक्स बार का स्क्वायर ही अंदर था, आपने एक्स बार का स्क्वायर ही बाहर निकाल लिया तो अंदर क्या लिखना पड़ेगा आपको, वन लिखना पड़ेगा, ठीक है। और आपको यहाँ पे ओवरऑल जो है अब एन से डिवाइड करना तो है, लेकिन मैं सोच रहा हूं कि यहाँ पर जो है ऐसा इसको स्प्लिट करके डिवाइड कर ले, क्या कहते हैं, इसको ऐसा स्प्लिट करके डिवाइड कर ले, सभी को यहाँ पर जो है एन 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 से डिवाइड कर लेते हैं। तो आपको यहाँ पर अब एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूं, ये जो आपका सिग्मा एक्स आई अपॉन एन है, ये तो मीन का फॉर्मूला बन गया ना, सिग्मा एक्स आई अपॉन एन, सारे ऑब्जर्वेशंस को ऐड करो, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करो, ये तो आपका मीन का फॉर्मूला बन गया। तो ये एक्स बार है, ऑलरेडी यहाँ पे एक्स बार लिखा हुआ है, ये अगला वाला डब्बा भी मिलके एक्स बार बनाएगा। और सिग्मा वन आपको पता है कि एन के बराबर होता है, one plus one plus one यहाँ पर जो है कितना क्रिएट करेगा, एन क्रिएट करेगा। तो ये सिग्मा वन बेसिकली आपका कैंसिल हो जाएगा इस एन के साथ। So what you are left with, you are left with sigma is equal to under root के अंदर सिग्मा एक्स आई का square upon number of observations minus two times of कितना हो जाएगा, एक्स बार का स्क्वायर हो जाएगा। देख लें एक बार सारे बच्चे ध्यान से, ये एक्स बार पहले से था, एक्स आई अपॉन एन करके सिग्मा एक्स आई अपॉन एन करके एक और एक्स बार आ गया, तो दो एक्स बार का स्क्वायर हो गया यहाँ पे, है ना, two times of x bar का स्क्वायर। और यहाँ पर आपका एक्स बार का स्क्वायर ऑलरेडी यहाँ पे आपने कॉमन निकाल के रखा ही था पहले से, ठीक है। सो ये आपका अल्टीमेटली जो क्रिएट होता है इसको हम कहते हैं कंप्यूटेशनल फॉर्मूला। हमें अगर कभी भी अपना स्टैंडर्ड डिविएशन कैलकुलेट करना है तो हम इस फॉर्मूले का सहारा लेते हैं, not that initial formula. Conceptual understanding के लिए वो फॉर्मूला काफी अच्छा है, कैलकुलेशन के लिए ये फॉर्मूला अच्छा है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर देखो अगर आपका यहाँ पे डेटा अगर जीवन जो है वो अच्छा है, लेट से सारे के सारे फाइव के मल्टीपल्स हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, हर एक फाइव के मल्टीपल का स्क्वायर करना है, ऐड करना है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करना है। यहाँ तो गंदगी नहीं होगी, लेकिन अगर बाय चांस जो है आपका मीन अगर गंदा निकला हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है, वो गंदा आपको एक ही बार स्क्वायर करना पड़ेगा अलग से, ठीक है। सब्ट्रैक्ट भी करके यहाँ पे थोड़ा सा गंदा बनेगा, लेकिन ठीक है, वो हर बार गंदगी तो नहीं हो रही ना। अगर आपका यहाँ पे डेटा पॉइंट अच्छा है और मीन गंदा है तो फिर तो भी यहाँ पे अगर आप ये फॉर्मूला इस्तेमाल करते तो आपको हर एक डेसिमल वैल्यू का स्क्वायर करना पड़ता, ठीक है। 23.5 का स्क्वायर, 24.5 का स्क्वायर, 23, अ, 26.5 का स्क्वायर, ये सारी चीजें करनी पड़ती, ठीक है। तो ये हमें नहीं करना था, यहाँ पे वो सहूलियत हमें मिलती है। तो सारे बच्चे इसको नोट डाउन कर ले, this is the most important formula of, of this entire chapter. मतलब मैं ये भी कह सकता हूँ, है ना, विद फुल कॉन्फिडेंस, यही है वो फॉर्मूला जो आपको यहाँ पे सबसे ज्यादा याद होना चाहिए। तो इसको हम कर देते हैं instead of single star triple star formula of this lecture.
अंडर रूट के अंदर sigma X I square upon N minus X bar का स्क्वायर, ठीक है। ऑलराइट, बहुत बढ़िया। हाँ जी, अ, एक बार रिपीट कर दें, एक बार जल्दी से सुन ले सारे बच्चे। हमने यहाँ पर जो है अपने एक्चुअल फॉर्मूला को समझ लिया था कि हम डिविएशन निकाल रहे हैं, मतलब एक्स बार सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, फिर पॉजिटिव करने के लिए स्क्वायर कर रहे हैं, सबको ऐड करें, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड किया, लेकिन फिर लगा कि यहाँ पे स्क्वायर कर दिया, गड़बड़ हो गई, तो यहाँ पे अंडर रूट भी हमने ले लिया, है ना। क्या किया हमने यहाँ पर जो है पैच वर्क कर दिया एक तरीके से कि हाँ चलो स्क्वायर लिया था, अंडर रूट भी ले लेते हैं एक बार। लेकिन फिर हमने नोटिस किया कि यहाँ पे गंदगी हो रही है, तो हमने अपना सिग्मा ओपन किया, सिग्मा ओपन करके हमने यहाँ पर उसको स्प्लिट किया, स्प्लिट करके हमने नोटिस किया कि यहाँ पर ये वाली वैल्यू भी एक्स बार बन रही है, मीन बन रही है, और ये वाला वैल्यू आपका एन से कैंसिल हो रहा है। So ultimately what we get is a better formula to use for calculations. Alright, and before we actually go into the questions, एक बार वेरिएंस क्या होता है उसको भी समझ लो। अब स्टैंडर्ड डिविएशन इतने डिटेल में पढ़ने के बाद में वेरिएंस एक्चुअली आपको पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, because variance is what, it is square of standard deviation. बस यही एक चीज आपको याद रखनी है, यही एक चीज आपको याद रखनी है। वेरिएंस अगर पूछा है तो भाई वही फॉर्मूला विदाउट अंडर रूट यूज कर लेना। लिख दूं फिर यहां पे वेरिएंस का फॉर्मूला लिख दूं। और इनफैक्ट देखो इन्होंने कितना शानदार काम किया है, इन्होंने ये काम किया है कि वेरिएंस का नोटेशन सिग्मा स्क्वायर रख दिया, लिटरली स्टैंडर्ड डिविएशन का स्क्वायर, तो नोटेशन भी क्या है, सिग्मा स्क्वायर। वेरिएंस का नोटेशन क्या है, सिग्मा स्क्वायर, ठीक है, sigma square is the notation for variance. और इसका फॉर्मूला क्या है, अंडर रूट हटा दो। तो आपको यहां पर वो जो, अ, थ्योरी वाला फॉर्मूला है वो क्या था, X I minus X bar का स्क्वायर, अ, और एन से डिवाइड करने वाला, है ना, ये तो एक फॉर्मूला है ही है हमारे पास में। और कंप्यूटेशनल फॉर्मूला जो इसका इक्विवेलेंट आएगा वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा सिग्मा एक्स आई का square upon N minus X bar का स्क्वायर। स्टैंडर्ड डिविएशन वाले फॉर्मूला यहां पे लगभग लिखा हुआ है विदाउट अंडर रूट, बस, ठीक है। ये होता है आपका वेरिएंस। तो आपको इसका मतलब जो है थ्योरेटिकल अंडरस्टैंडिंग जो चाहिए थी वो यहां तक आते आते आपको कंप्लीट मिल चुकी है। But more importantly you want to know कि यहाँ पे क्वेश्चंस जो आते हैं उनको सॉल्व कैसे करते हैं, ठीक है। So let us get into it. यहाँ पर आपको थोड़ा कैलकुलेशन जो है, अ, रुक के करना पड़ सकता है, जैसे कि ये सवाल जो jee main 2014 में आया था। नाउ रियली, है ना, इस पॉइंट पे आके आपने लिटरली अपने जो है पेन पेपर पे काम करना स्टार्ट कर देना चाहिए। अगर आपने इस लेक्चर के अगर अभी आगे आने वाले जो क्वेश्चंस हैं उनको अगर खुद से सॉल्व कर लिया तो आपको statistics के नंबर इसका मतलब पक्के से मिल जाएंगे, ठीक है। So get ready with your pen and paper. सारे बच्चे जो है इसको सॉल्व करना स्टार्ट करें, अपने लेवल पे सॉल्व करें। अगर आपको यहाँ पे समय भी लग रहा है तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, आप जो है थोड़ी देर के लिए है ना पॉज भी कर सकते हो। पॉज करने के बाद में आप यहाँ पर जो है, अ, फिर से रिज्यूम करके देखो कि आपकी कैलकुलेशन सही थी क्या। साथ में ये भी नोटिस करो कि कितना टाइम आपको यहाँ पे कैलकुलेशन में लग रहा है, because just knowing will not help, ठीक है। आपको यहाँ पर जो है, अ, अपने आप से यहाँ पे आंसर भी निकालते आने चाहिए डेफिनेटली, ठीक है। ऑलराइट, हम्म, हाँ जी, कोई है जो जल्दी से इसको कर पाएगा? The variance of the first 50 even natural numbers is how much? Variance हमें पता है क्या होता है, ये रहा फर्स्ट 15 इवन नेचुरल नंबर्स, पता है हमें क्या होता है, बिल्कुल पता है, है ना, लिख लेते हैं एक बार। हमारे पास में 2 है, फिर 4 है, फिर 6 है, ऐसा करते करते हमारे पास में 100 है। ये हमारे पास में जो पूरा का पूरा सेट है ये फर्स्ट 50 इवन नेचुरल नंबर्स है, ठीक है। मुझे अगर वेरिएंस निकालना है तो मुझे यहां पर पता है कि यार फॉर्मूला तो मैं ये वाला इस्तेमाल करूंगा, इसको कैलकुलेट करने के लिए मुझे यहाँ पे मीन भी चाहिए होता है, तो मैं सबसे पहले टारगेट करता हूं यहाँ पे कि क्या मैं मीन निकाल सकता हूं, एक्स बार। तो मीन क्या निकलेगा आपको यहाँ पे two plus four plus six, ऐसा करते करते आपको 100 तक जाना है और डिवाइड करना है यहाँ पर आपको 50 से। ऑलराइट ग्रेट। अ, अगर मैं यहाँ पे जो है, अ, कॉमन निकाल लेता हूँ इसके अंदर से, अ, 2, तो मुझे यहाँ पर क्या मिलेगा अंदर one plus two plus three, one plus two plus three up to 50, और डिवीजन में आ जाएगा आपका यहाँ पर 50। अ, अगर आप यहाँ पे अपने n into n plus one upon two वाला आइडिया इस्तेमाल करते हो तो आपको यहाँ पर ओवरऑल एक्स बार का वैल्यू कितना मिल जाएगा, ठीक है, variance of the first 50 even natural numbers, ठीक है। सो आपको यहाँ पर मिलता है अल्टीमेटली 2 इंटू 50 इंटू 51 अपॉन 2, लेकिन एक 50 अलग से था तो ये 50 गया, ये 2 गया, मतलब आपको यहाँ पे एक्स बार का वैल्यू जो है वो 51 के बराबर आया है, ठीक है। कैलकुलेशन एक बार सारे बच्चे चेक कर लें। फर्स्ट 50 इवन नेचुरल नंबर्स का हम यहाँ पे डिस्कशन कर रहे हैं। तो एक्स बार आपके उसमें यहाँ पे आ चुका है। अब यहाँ पर जो है वेरिएंस कैलकुलेट करना मेरे लिए बहुत ज्यादा पेनफुल नहीं है, ठीक है, क्योंकि वेरिएंस बेसिकली क्या होगा, सिग्मा स्क्वायर क्या होगा, ये होगा आपका सिग्मा एक्सआई का square upon number of observations minus X bar का स्क्वायर। एक्स बार मैंने अलग से कैलकुलेट कर लिया तो ये तो यहाँ पे मैं सब्स्टिट्यूट कर ही दूंगा। अ, यहाँ पर मेरे पास में लेकिन अब अंदर क्या आने वाला है, मेरे पास आएगा यहाँ पे 2 स्क्वायर प्लस, ओहो टू स्क्वायर, टू स्क्वायर के बाद में मेरे पास आएगा 4 स्क्वायर, 4 स्क्वायर के बाद में मेरे पास आएगा यहाँ पे 6 स्क्वायर। ऐसा करते करते मैं कहाँ तक जाऊंगा, मैं यहाँ पे जाऊंगा 100 स्क्वायर तक। ओके, इसको डिवाइड करना है मुझे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस मतलब 50 से, और फर्दर यहाँ पर जो है सब्ट्रैक्ट क्या करूंगा मैं, यहाँ पे 51 का स्क्वायर यहाँ पे मैं सब्ट्रैक्ट करूंगा, ठीक है। And, uh, to calculate this let us take 2 square common, मतलब 4 आपका यहाँ पे कॉमन आ जाएगा, अंदर बचेगा 1 स्क्वायर 2 स्क्वायर 3 स्क्वायर, ऐसा करते करते 50 स्क्वायर। इसका भी हम यहाँ पे फॉर्मूला पता होता है, ठीक है, तो वो हम यहाँ पे जो है यूज कर लेते हैं एंड आंसर बता देंगे, ठीक है। Uh, so let's get on with it. जल्दी से यहाँ पर जो है सारे बच्चे कैलकुलेशन में लग जाएं। फ्रैक्शंस वगैरह आपके यहाँ पे जनरेट नहीं होंगे क्योंकि कैंसिलेशन होते हुए यहाँ पर आपको ऑब्वियसली नजर आ रहा होगा। N into n plus one into two n plus one upon six, लिख नहीं रहा हूं मैं, एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि इतना तो आपको पता है। N into n plus one into two n plus one upon six ठीक है, ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला हम सबको पता है, ठीक है, एंड माइनस फिफ्टी वन का स्क्वायर। आप इस कैलकुलेशन को झट से परफॉर्म करें और बताएँ कि आपका फाइनल आंसर किससे मैच कर रहा है ए बी सी डी में से। ये आपका पचास पचास चला जाएगा। आपके लिए यहाँ पे थोड़ा सा और कन्वीनियंट मैं कर सकता हूँ कि इसको जो है दो से कैंसिल करवा देता हूँ और एक जो है इसको तीन से कैंसिल करवा देता हूँ, ठीक है। So ultimately that you need to calculate is thirty four into one zero one. Okay, so our final answer should be this, uh, thirty four into, sorry, thirty four into one zero one and minus fifty one का आंसर आएगा। एक बार सारे बच्चे चेक करके बताएं। तो फ्रैक्शन तो नहीं आ रहा, एटलीस्ट ये हमें गारंटी है, तो ये तो आपका कैंसिल हो जाएगा और एंड में आपका थ्री आएगा, ये भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो कुछ कुछ यहाँ पे स्टेप्स आप वैसे ही यहाँ पे ऑप्शन की मदद से अपने आप को बचा सकते हो। ये समझ में आया कैसे बचाया मैंने अपने आप को? यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि ये जो बनेगा उसका यूनिट्स प्लेस पे फोर आएगा और ये जो बनेगा इसकी यूनिट्स प्लेस पे वन आएगा। तो यूनिट्स प्लेस पे तो थ्री आना चाहिए, यूनिट्स प्लेस पे थ्री यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर तो नहीं आ रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे कैलकुलेट करके देख लो, मुझे तो लग रहा है कि यहाँ पे डी ही आंसर सही होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह के शॉर्टकट्स आप यहाँ पे थोड़े से लगा सकते हो, राइट। बट मेजरली आपको यहाँ पर ये जो है एक्सप्रेशंस क्रिएट करके लिखते आना चाहिए, है ना। तो लिख दो यहाँ पर मैं eight thirty three, eight thirty three ही आ रहा होगा। लाइव चैट में आपसे बात करके एक बार कंफर्म और कर लेता हूँ, ठीक है। यस, ओके। तो लाइव चैट में ऑलरेडी यहाँ पर बच्चे बता रहे हैं आंसर निकलते हुए। ऑलराइट, ग्रेट। सो, uh, फंडा क्लियर हो गया, फॉर्मूला अप्लाई करते आ गया भाई। आधी आधी तो आपके यहाँ पे राहत के साथ आप ले सकते हो, ठीक है। एक क्वेश्चन भी काफी है, क्योंकि एक क्वेश्चन भी काफी है, क्योंकि इसके बाद में आपको जो है थोड़ा सा रिपीटेशन फील होने लग जाना चाहिए, ठीक है, कि हाँ इसके अंदर जो है ये डेटा नहीं देके वो डेटा दिया है, लेकिन इसके अंदर भी लगभग करना तो वही फॉर्मूला है, ऐसा आपको फील आने लग जाना चाहिए, ठीक है। So let us move on to our next question. ये jee main 2014 का था। नेक्स्ट हम यहाँ पे कर रहे हैं jee main 2019 का question. Let us try to do it, ठीक है। क्या दिया यहाँ पर, डरना नहीं है बस, डरोगे नहीं तो हो जाएगा, ठीक है। JEE Main 2019, the outcome of each of 30 items was observed. 30 items है आपके इसमें, ठीक है। Alright, 10 items gave an outcome of half minus D. तो भाई आपके इसमें 10 आइटम है और उनका जो आउटकम है वो हाफ माइनस डी है। ये कैसा डेटा है, बड़ा वियर्ड सा डेटा है, ठीक है। And 10 items gave an outcome of half. 10 item जो है उन्होंने आउटपुट यहाँ पर जो दिया है that is equal to half. और क्या है, और 10 आइटम है रिमेनिंग 10, है ना, उन्होंने यहाँ पर जो है आउटपुट जो आपको दिया है वो बेसिकली हाफ प्लस डी है ना, एक हाफ माइनस डी, एक आपका हाफ और एक हाफ प्लस डी, है ना। ये बेसिकली मुझे यहाँ पे हाईलाइट करके दिख रहा है। Okay, if the variance of this outcome data is four by three, then mod of D का वैल्यू यहाँ पर जो है कितना होना चाहिए। बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है, करते हैं, चलो इसको सॉल्व। अ, मुझे लग रहा है कि यहाँ पर जो है, अ, एक तरीके से वो फ्रीक्वेंसी वाला आइडिया इस्तेमाल करना चाहिए हमने।
है ना, ये ऑब्जर्वेशन कितनी बार आ रही है, ये ऑब्जर्वेशन कितनी बार आ रही है, ये ऑब्जर्वेशन कितनी बार आ रही है, बेसिकली हम यही बेसिकली है ना समझना चाहते हैं, ठीक है। So let me just write it separately, maybe I can write it over here, है ना, ताकि वेटेज के साथ में उसको मैं हाईलाइट करके दिखा पाऊँ। uh, तो अगर मैं वेरिएंस की बात करूँ, ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी की लैंग्वेज में अगर मैं फॉर्मूला लिखना चाहता हूँ, हालाँकि लिखने की जरूरत नहीं, आप यहाँ पे समझ चुके होंगे कि क्या करना है, but still let me write it down for the student जिनको यहाँ पर अभी ज्यादा कॉन्फिडेंस नहीं है। आपको यहाँ पर बेसिकली एफ आई के अंदर एक्स आई का स्क्वायर मल्टीप्लाई करना है और डिवाइड करना है यहाँ पे सिग्मा एफ आई से, ये करना होगा। डायरेक्टली सिग्मा एक्स आई का स्क्वायर करने से बेटर है कि आप यहाँ पे जो एक्स आई यहाँ पे रिपीट हो रहे हैं उनके अंदर एफ आई मल्टीप्लाई करके ऐड कर लो, एक ही बात है। नीचे भी यहाँ पे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस आपकी क्या होते हैं, n is equal to sigma F I के बराबर होता है। और सब्ट्रैक्ट अगर मुझे यहाँ पर करना है तो फिर से यहाँ पर मुझे क्या करना है, मीन का सब्ट्रैक्शन करना है। अब मीन का फॉर्मूला आपको यहाँ पे sigma F I upon sigma F I पता होता है, F I X I upon sigma F I, ठीक है। तो वो मैं यहाँ पे एक्सपांडेड फॉर्मेट में लिख रहा हूँ, कंफ्यूज मत होना। Sigma F I X I upon sigma F I, ये क्या है, ये मीन ही है ना, ये मीन ही है, ठीक है, मीन ही लिखा है मैंने, और इसका स्क्वायर बेसिकली हमें यूज करना होता है। तो instead of instead of getting the formula sigma xi square upon n minus x bar का square, we can actually incorporate this into our memory as well, है ना। इसको भी आप यहाँ पे नोट डाउन कर लें एज अ फॉर्मूला जो यहाँ पर आपको इस्तेमाल भी करना है इस क्वेश्चन में, ठीक है। ऑलराइट, सो, uh, करें इसको इस्तेमाल। ये आपकी फ्रीक्वेंसी, ये आपका data point. Alright, so sigma square calculate करना, सिग्मा स्क्वायर की वैल्यू कितनी आनी चाहिए, नहीं सिग्मा स्क्वायर की वैल्यू दी हुई है शायद इसमें, करेक्ट, सिग्मा स्क्वायर की वैल्यू इसने यहाँ पे फोर बाई थ्री दी हुई है, मुझे यहाँ पे जो है डी की वैल्यू कैलकुलेट करके बतानी है। ऑलराइट, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर मुझे सम करना है किस किस का, एफ आई मतलब टेन इंटू डेटा का स्क्वायर मतलब हाफ माइनस डी का स्क्वायर। ये डेटा है, ये वैल्यू है, तो उसका वैल्यू का स्क्वायर करना होता है, एक्स आई का स्क्वायर कितने बार आ रहा है, तो दस बार आ रहा है, ठीक है। दूसरा क्या है डेटा पॉइंट मेरे पास में, हाफ, तो उसका स्क्वायर। तीसरा डेटा पॉइंट क्या है, हाफ प्लस डी, तो उसका स्क्वायर। डिवाइड किसे करना है, number of observation sigma frequency, frequency को ऐड करोगे तो यहाँ पे थर्टी आएगा, डायरेक्टली भी देख सकते हो थर्टी आइटम्स है आपके उसमें, तो थर्टी। और अदरवाइज आपको आगे क्या करना है, आगे आपको यहाँ पर ये जो है मीन का वैल्यू जो है इस्तेमाल करना है, ठीक है। सो मीन का वैल्यू जो है मुझे लग रहा है कि हम अलग से यहाँ पे निकाल के रख लेते हैं और यहाँ पे यूज कर लेंगे, ठीक है। थोड़ी सी जगह यहाँ पर जो है अच्छे तरीके से सदुपयोग कर लेते हैं। यहाँ पर एक्स बार का वैल्यू कितना निकलेगा, एक्स बार का वैल्यू यहाँ पर जो है निकलेगा आपका sigma F I X I upon sigma F I की मदद से, ठीक है। So this into that plus this into that plus this into that, ten into half minus D plus ten into half and plus ten into half plus D, ठीक है। और डिवीजन में कितना आ जाएगा, थर्टी। तो क्या है सीन यहाँ पे, यहाँ पर बेसिकली आपका एक तो ये टेन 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 एक जीरो कैंसिल करवा देते हैं, तो आपका यहाँ पर ये डी और डी भी कैंसिल हो जाएगा, हाफ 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 मिलके कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू हो जाएगा। मतलब ये ओवरऑल आपका यहाँ पर जो है थ्री से डिवाइड करके वन बाई टू बन रहा है। Is everybody okay with this calculation?
है ना। ये अल्टीमेटली आपका इसका मतलब एक्स बार का वैल्यू जो निकला that is equal to one by two, correct. तो वन बाई टू वहां पे इस्तेमाल कर लूं, half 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 three by two, three से डिवाइड करेंगे वन बाई टू, ठीक है। सो वन बाई टू का यहाँ पे स्क्वायर इसका मतलब आपको मिलना चाहिए। Okay, so let us do the remaining calculation. वो थ्री से कैंसिलेशन, सॉरी जीरो से कैंसिलेशन वाला काम यहाँ पे भी अच्छा लग रहा है, इसको पहले परफॉर्म कर लेते हैं and then, uh, let us see कि क्या हो रहा है। Uh, सिग्मा स्क्वायर का वैल्यू यहाँ पर जो है फोर बाई थ्री है, इसको मैं इस्तेमाल करना चाहता हूँ, इज इक्वल टू यहाँ पर क्या आएगा मेरे पास वन थर्ड के अंदर, वन थर्ड के अंदर मेरे पास में यहाँ पे one by four plus D square minus two D, यहाँ पे वन बाई फोर, उसके बाद में one by four plus D square plus two D. तो डी तो यहाँ पर जो है कैंसिल होने के लिए ही दिया है, ऐसा लग रहा है। टू डी आपका यहाँ पर जो है कैंसिल हो जाएगा। And what about the remaining values, what about the remaining values, let us do that, ठीक है। सो, uh, थ्री जो है ओवरऑल यहाँ पर जो है मल्टीप्लाई करवा देता हूँ। So four is equal to three, अगर मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई करवाऊंगा तो थ्री के साथ में वाला थ्री तो कैंसिल हो जाएगा। अंदर क्या सीन बन रहा है, अंदर आपको यहाँ पे थ्री बाई फोर मिल रहा है and plus two D square मिल रहा है, और थ्री अगर मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई करवाया तो मुझे पास यहाँ पे माइनस थ्री बाई फोर भी आ रहा है, ठीक है। सो थ्री बाई फोर भी यहाँ पे कैंसिल बढ़िया तरीके से हो गया। डेटा अच्छा है इस सवाल के अंदर, ठीक है, कि आपको यहाँ पर ज्यादा तंग नहीं कर रहा है, कैंसिलेशन के साथ में आपको आगे प्रोसीड करते आ रहा है। So D square becomes equal to two. D square का वैल्यू आपका अगर दो के बराबर आ गया है तो आपका इसका मतलब जो है डी का वैल्यू जो पूछा गया है, मॉड डी का वैल्यू, वो डी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो रूट टू आपका यहाँ पर जो है आंसर होना चाहिए। Is everybody okay with this concept? Explanation भी क्लियर है सारे बच्चों को? यस, रूट टू आंसर आ गया। ऑल राइट, ग्रेट। चलो, तो आज तो आपके नंबर यहाँ पे पक्के होते जा रहे हैं, जैसे जैसे बच्चे यहाँ पे आंसर बता रहे हैं, मुझे यहाँ पे पूरा यकीन है कि आपको भी कॉन्फिडेंस तो आ ही रहा होगा, ठीक है। Great, let us do another question from JEE Main 2020 this time. JEE Main 2020 में क्या सवाल पूछा गया था? The mean and variance of seven observations are 8 and 16 respectively. ये बहुत ही स्टैंडर्ड पैटर्न है, है ना। इस पैटर्न को तो आप मार्क करो, ठीक है। इसको, इस पैटर्न को स्टार मार्क कर रहा हूं मैं, सोचो, मतलब आपको एक पर्टिकुलर क्वेश्चन बोल रहा हूं कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसा हम यूजुअली करते नहीं, यूजुअली मैं कॉन्सेप्ट को स्टार मार्क करके बताता हूं कि कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पे ये पैटर्न भी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है और आगे भी पूछा जाएगा फॉर श्योर, ठीक है। क्या है यहाँ पे? The mean and variance of seven observations are given to us, ठीक है। And what else is available? Five observations are available out of seven. So अगर मैं यहाँ पे मीन का डिस्कशन करता हूँ एक्स बार, तो वो निकलेगा कैसे? पांच तो यहां से उठा लो, two plus four plus ten plus twelve plus fourteen, समझ रहे हो? यहाँ पे आपको मीन का वैल्यू दिया हुआ है सेवन वैल्यूज का, तो हम मीन निकालने की अगर कोशिश करेंगे तो हमें सेवन वैल्यूज चाहिए ना, लेकिन हमारे पास में तो पांच ही इंफॉर्मेशन है। Five observations are this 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 this, then the absolute difference of the remaining two, मतलब रिमेनिंग टू का यहाँ पे कहीं ना कहीं जो है मुझे अपने जो है, अ, उनको वेरिएबल के टर्म्स में यहाँ पे मानना पड़ेगा। मान लेते हैं कि बचे हुए दो जो हैं वो एक्स और वाई के बराबर है, बचे हुए दो ऑब्जर्वेशन जो है सात में से वो एक्स और वाई के बराबर है, बाकी तो पांच हमें यहाँ पे उसने दे ही दिए। तो अगर मैं यहाँ पे मीन निकालने की कोशिश कर रहा हूं तो वो यहाँ पर निकलता कैसे है, दिस सब कुछ ऐड करके सेवन से डिवाइड करो, यस। और इसका इंफॉर्मेशन आपको दिया हुआ कितना है, ये आपको दिया हुआ है मीन का वैल्यू किसके बराबर है, आठ के बराबर। मीन का वैल्यू आपको यहाँ पे एट के बराबर है, ठीक है। तो ये सेवन तो चला जाएगा क्रॉस मल्टीप्लीकेशन में, और आपको यहाँ पर ये टोटल कितना मिल रहा है एक बार इसको भी सारे बच्चे देख लें ध्यान से, ठीक है। अ, ये चार है, ये अट्ठारह, बीस, तीस है ना, फोर्टी टू के बराबर ये कैलकुलेशन हो रहा है। Forty two plus x plus y, ये आपका कितना आ रहा है फिफ्टी सिक्स के बराबर। तो आपको यहाँ पर बचा हुआ कितना मिलेगा, आपको x plus y is equal to fourteen मिल रहा है। एक्स प्लस वाई का वैल्यू आपको फोर्टीन मिल रहा है, लेकिन इसने सम नहीं पूछा है, इसने डिफरेंस पूछा है। तो इसको एज ए इक्वेशन आप यहाँ पे जो है सेव करके रख सकते हैं, x plus y is equal to fourteen, ठीक है। अब नेक्स्ट इंफॉर्मेशन क्या दी है हम यहाँ पे वेरिएंस का इंफॉर्मेशन गिवन है कि वेरिएंस इस क्वेश्चन में कितना आता है। वेरिएंस इस क्वेश्चन में सिक्सटीन के बराबर आता है, बढ़िया बात है। तो वेरिएंस के लिए अपनी जो है फॉर्मूला लिख लेते हैं, वो क्या है, sigma x i square upon number of observations minus x bar का स्क्वायर। एक एक करके डेटा इनपुट करना स्टार्ट करते हैं। सिग्मा स्क्वायर का वैल्यू दिया हुआ है सिक्सटीन के बराबर, वेरिएंस का इंफॉर्मेशन दिया हुआ है सिक्सटीन के बराबर, तो यहां पर आएगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद में सिग्मा एक्स आई स्क्वायर, हर एक डेटा पॉइंट का स्क्वायर करके आपको ऐड करना है। ओहो, है ना, थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन देखो करना पड़ेगा, लेकिन देखो ये बहुत इजी मार्क्स है आपके लिए, ठीक है। इतना तो हम सब जो है बिल्कुल मतलब खुशी खुशी करेंगे इतना कैलकुलेशन। एंड यहाँ पर जो है कितना आ जाएगा, वन नाइनटी सिक्स होता है क्या, ठीक है। तो आपके इसमें यहाँ पे जो है सारे के सारे स्क्वायर जो है हमने यहाँ पे ऐड कर लिए हैं, आ, लेकिन अभी जो है दो ऑब्जर्वेशंस और है ना हमारे पास में, एक्स और वाई, तो x square plus y square भी आएगा यहाँ पे, ठीक है। डिवीजन में कितना बनेगा, डिवीजन में आएगा आपके इसमें यहाँ पे सेवन, सेवन ऑब्जर्वेशन हमारे पास, ठीक है। एंड माइनस हमें यहाँ पर क्या करना है, एक्स बार का स्क्वायर। नाउ एक्स बार की वैल्यू क्योंकि मेरे पास में ऑलरेडी है, एक्स बार की वैल्यू कितनी है मेरे पास में आठ है, तो उसका स्क्वायर यहाँ पे कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ का स्क्वायर सिक्सटी फोर हो जाएगा, ठीक है। इसको भेज देते हैं उस तरफ और फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करके अब अगली इक्वेशन आपकी जो आने वाली हो यहाँ पे क्या है, x square plus y square की वैल्यू आपको यहाँ पर अब पता चलने वाली है, ठीक है। So let us get on with the calculations और यहाँ पर मुझे बताओ कि ये कितना बनेगा। वो जो है आपका सिक्सटी फोर है, इसको भेजेंगे इस तरफ सिक्सटी फोर, सेवेंटी, एटी, एटी और सेवेंटी, है ना, ये हो जाएगा आपका फाइव सिक्सटी के बराबर, ठीक है। और यहाँ पे आपको अभी जो है जल्दी से ऐड करके मुझे बताना पड़ेगा कि ये कितना बनने वाला है, ठीक है। तो ये तो दो सौ हो गया, ये तीन सौ हो गया और ये आपका जो है डेढ़ सौ हो गया, ठीक है। ओके, तो ये मेरे ख्याल से आपका फोर सिक्सटी जो बन रहा है, है ना, x square plus y square के साथ में, तो x square plus y square की वैल्यू आपकी यहाँ पर जो है काफी सुंदर आपको दिखाई देनी चाहिए, ठीक है। एक बार कैलकुलेशन सारे बच्चे चेक कर लें थोड़ा सा, पेन पेपर पे करना ज़्यादा आसान पड़ता है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे एक बार कंफर्म कर दो, इक्वेशन यही आ रही है क्या, ठीक है। ये आ, आ गई आपकी दूसरी इक्वेशन। तो क्या यहाँ पे आप इनको जल्दी से एनालाइज करके बस डायरेक्टली अपना आंसर बता सकते हो, rather than actually solving it. वैसे इसको एक्चुअली सॉल्व भी कर सकते हैं, ठीक है, और बुक्स में कई बार सॉल्व करके दिखाया भी हुआ होता है, है ना, लेकिन हम सॉल्व क्यों करेंगे? क्या मुझे यहाँ पे दो नंबर्स याद नहीं आ रहे जिनका स्क्वायर करके सम करता हूं तो हंड्रेड आता है? पाइथागोरियन ट्रिपलेट हमें यहाँ पर पता है ऑलरेडी सिक्स एट और टेन वाली, सिक्स एट और टेन वाली जो हमें यहाँ पे पाइथागोरियन ट्रिपलेट पता है, उससे हमें लग रहा है कि हाँ टेन का स्क्वायर तो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे सिक्स और एट का स्क्वायर अगर होता तो यहाँ पे काम बन जाता हमारा, ठीक है। और इंटरेस्टिंगली सिक्स और एट यहाँ पे डाल के भी हमारा काम बन रहा है, मतलब इसका आंसर सिक्स और एट ही है। यहाँ पर इसका मतलब एक्स और वाई की वैल्यूज हमारे सिक्स और एट ही है, यहाँ पर जो है अलग से आपको कैलकुलेशन नहीं करने की जरूरत पड़ना चाहिए। ये वाली बात समझ में आई सारे बच्चों को? क्लियर है? आपको यहाँ पर जो है अलग से ये कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं पड़ना चाहिए। Therefore one of the values is equal to let us say six and another value is equal to eight. हमें यहाँ पर जो है इसका डिफरेंस, एब्सोल्यूट डिफरेंस, मतलब डिफरेंस का मॉड रिपोर्ट करना है, तो वो आंसर यहाँ पर कितना आएगा आपका दो के बराबर। ये वाला पैटर्न सारे बच्चे नोटिस कर लें। ये जो है फाइनली इन्होंने डिफरेंस पूछा है, हो सकता है कि यहाँ पर वो एक्चुअली पूछ लेते then the two values are, तो ये ऐसा भी एक सवाल बन सकता है then the two values are, ठीक है। या फिर ये भी कुछ दूसरा सवाल भी बन सकता है कि then the product of those values is equal to how much, ठीक है। तो एंड में क्या पूछा है that is not important. And में यहाँ पे अलग अलग चीजें पूछी हुई हो, हो सकती हैं, लेकिन ये जो आइडिया है ना कि हमें यहाँ पर जो है दो इंफॉर्मेशंस नहीं दी हैं, दो ऑब्जर्वेशंस नहीं दिए हैं, इंस्टेड हमें यहाँ पर जो है मीन का वैल्यू और वेरिएंस का वैल्यू दे दिया है। सो मीन और वेरिएंस के साथ साथ आपको यहाँ पे जो कॉम्बिनेशन मिल सकता है वो मीन और स्टैंडर्ड डिविएशन का भी हो सकता है कि मीन एंड स्टैंडर्ड डिविएशन का यहाँ पर जो है डेटा आपको दे दिया, तो आप यहाँ पे स्टैंडर्ड डिविएशन वाला डेटा अगर गिवन होता तो बस यहाँ पे चेंज क्या करते हैं, वो अंडर रूट वाला फॉर्मूला इस्तेमाल कर रहे होते हैं, ठीक है, और कोई यहाँ पे मेजर चेंज नहीं होता। But then again that is a standard pattern जहां पर आपको दो अननोन्स निकालने पड़ते हैं और अल्टीमेटली उनके बारे में कुछ ना कुछ पूछा होता है, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन का पैटर्न क्लियर है सारे बच्चों को? बढ़ जाए आगे, ठीक है, ओके। एलएचएस में सिक्सटीन का स्क्वायर होगा, एलएचएस में सिक्सटीन का स्क्वायर नहीं होगा, एलएचएस में सिक्सटीन का स्क्वायर नहीं होगा, ध्यान से देख लें सारे बच्चे। वेरिएंस का ही वैल्यू सिक्सटीन दिया है, मतलब सिग्मा स्क्वायर का ही वैल्यू सिक्सटीन दिया है, समझ लो यार इस बात को ध्यान से। वेरिएंस, अब फॉर्मूला वेरिएंस का लगा है, वेरिएंस की वैल्यू दी है, वो तो यहाँ पे नोटेशन सिग्मा स्क्वायर है तो उसका मैं क्या करूं? मतलब अगर ये स्टैंडर्ड डिविएशन का क्वेश्चन होता तो यहाँ पे स्टैंडर्ड डिविएशन इसका फोर है, इसका स्टैंडर्ड डिविएशन फिर कितना है फोर के बराबर, ठीक है। लेकिन वेरिएंस यहाँ पे सिक्सटीन जो दिया सिक्सटीन ही इस्तेमाल करेंगे, सिक्सटीन का स्क्वायर यहाँ पे नहीं आना चाहिए, ठीक है। ऑलराइट, निखिल को क्लियर हो गया? निखिल को डाउट आ रहा था? ओके, ब्रेक चाहिए इस, इस सेशन में ब्रेक की जरूरत नहीं, आपका ये सेशन जो है बहुत ही जल्दी खत्म होने वाला है, दो ही घंटे का तो अभी यहाँ पर सेशन हुआ है आपका, ठीक है। हाँ, लेकिन आप यहाँ पे साइड बाय साइड अगर डिनर करना चाहते हो डेफिनेटली करें, हमारा तो यहाँ पर जो है वैसे ही डिनर लंच सब एक साथ ही हो जाता है।
क्लास की वैसे रैंडम टाइम पे ही हमारा यहाँ पर जो है एजुकेटर्स का डिनर और लंच हो, होता है, तो मुझे वैसे भी यहाँ पर जो है 9 बजे वाली क्लास लेने की ज़्यादा आदत है, नौ साढ़े नौ को स्टार्ट करो, रात के 12 बजे ख़त्म करो, ठीक है। सो आप, आप लेकिन यहाँ पे साइड बाय साइड चलने दो, अगर आपको डिनर करना है आप डेफिनेटली कर सकते हैं। I will just go through few more questions and you are almost done, ठीक है। Uh, but let me just show you one important concept जो यहाँ पर मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ before we start solving these questions as well. ये वाला कॉन्सेप्ट काफी इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर जो है आपके डरावने से दिखने वाले सवाल बनते हैं, लेकिन वो इतने ईजी होते हैं। अ, और बच्चे क्या करते हैं कि ये कॉन्सेप्ट अगर सही से अगर दिमाग में नहीं उतरा है, अगर आपने क्वेश्चंस इसकी प्रैक्टिस अगर नहीं किए, तो सवाल एक्चुअली देख के उठाने का मन नहीं करता है, जबकि वो ईजी सवाल होता है, ठीक है। सो मेक श्योर कि ये वाला भी आइडिया जो है आप अच्छे तरीके से आज के लेक्चर में समझना। Before that let us do these few questions which I selected for you. JEE Main 2019 का एक सवाल सिलेक्ट किया मैंने, एक jee main 2014 का सिलेक्ट किया आप लोगों के लिए, ताकि यहाँ पर जो है अलग-अलग पैटर्न्स जो पॉसिबल है वो आपको यहाँ पे सॉल्व करने के लिए क्लास में ही मिल जाए। क्लास में सॉल्व कर लो, अलग से यहाँ पर जो है statistics के ऊपर फिर अलग से मेहनत करने की ज्यादा आपको जरूरत नहीं है। करनी क्यों चाहिए? कैलकुलेशन स्पीड बढ़ाने के लिए, एक आइडिया जनरेट करने के लिए कि हम यहाँ पे कॉन्फिडेंटली कर पाएँगे कि नहीं कर पाएँगे, इसलिए आपने करना है सीखने के लिए। अदरवाइज आपको यहाँ पे statistics में और कुछ नहीं है आफ्टर दिस लेक्चर। तो क्या है यहाँ पे, if both the mean and standard deviation of 50 observations are equal to 16, then mean of this is how much. कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे फिर से वही आइडिया ये जो है शेयर कर रहा है हमारे साथ में, mean and standard deviation, this time mean and standard deviation, जैसे कि मैं आपको बोल रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर जो है, अ, हम जो फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे वो कौन सा, अंडर रूट वाला हम यहाँ पे फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे। Alright, uh, if both mean and standard deviation of 50 observations x1 x2 x3 is 16, तो यहाँ पे मीन की वैल्यू कितनी है, 16 के बराबर है। मीन की वैल्यू कितनी है, 16 के बराबर है, लेकिन फॉर्मूले के हिसाब से वो कितना होता है, वो sigma XI upon number of observations होता है। नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितने हैं हमारे पास यहाँ पे 50 है, ठीक है, 50 ऑब्जर्वेशंस है। तो ये फॉर्मूला बनेगा, ये तो हमें मैंने बचपन से पता है, sigma XI upon number of observations, ठीक है। Alright, so, uh, we can, uh, cross multiply this and we can get one expression for sigma XI. इसको अगर आप यहाँ पे संभाल के अभी रखना चाहते हैं, संभाल के रखो, कोई टेंशन वाली बात नहीं, ठीक है। 16 इंटू फिफ्टी ही लिख के रख लो, है ना। कैलकुलेशन हो सकता है कि आगे कैंसिलेशन वगैरह हो जाए, है ना। तो ये आप जैसे अब ये सारी चीजें कैसे कर करके समझ में आती है कि instead of multiplying and actually generating a bigger value, आगे जाके कैंसिलेशन नहीं करना है तो अलग-अलग एक्चुअली छोटे होते तो ज्यादा अच्छा रहता, ठीक है। तो आप अभी इसको अलग-अलग रखो, कोई टेंशन वाली बात नहीं। Uh, then let us write the formula of standard deviation this time, ठीक है। स्टैंडर्ड डिविएशन का फॉर्मूला क्या है? स्टैंडर्ड डिविएशन का फॉर्मूला होता है अंडर रूट के अंदर, अंडर रूट के अंदर सिग्मा एक्सआई का square upon number of observations which is 50, ठीक है। एंड, uh, माइनस मीन, मीन का वैल्यू कितना है, मीन का वैल्यू भी यहाँ पे जो है 16 के ही बराबर है ना, मीन का वैल्यू आपका कितना है 16 के बराबर है, ठीक है। सो यहाँ पर आप डायरेक्टली मीन का स्क्वायर मतलब 16 का स्क्वायर लिख सकते हैं, और ये अल्टीमेटली सॉल्व करके किसके बराबर आता है, वो 16 के ही बराबर आता है, ऐसा उसने दिया हुआ है। आपका जो ये अंडररूट वाला वैल्यू है स्टैंडर्ड डिविएशन, वो 16 के ही बराबर आता है, ऐसा इसने यहाँ पे दिया है, ठीक है। ऑलराइट, तो अब दोनों साइड स्क्वायर कर लेते हैं। अगर हम दोनों साइड स्क्वायर करेंगे तो हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, sigma X I square upon 50 minus 16 square is equal to 16 square. तो अगर आप यहाँ पे 16 स्क्वायर उस तरफ ले जाओगे तो ये 2 टाइम्स ऑफ 16 स्क्वायर हो जाएगा, 50 क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो 100 टाइम्स ऑफ 16 स्क्वायर बेसिकली क्रिएट करता है, ठीक है। So another information that we ultimately get is sigma X I square is actually 100 into 16 square, 100 into 16 square, ठीक है। तो ये हमने जो है अलग से संभाल लेना चाहिए डेटा, ये हमारी इक्वेशन 2 है एक्चुअली, ठीक है, और एक ये हमने संभाल के रखी ली है, ठीक है, ये हमारी इक्वेशन 1 है। So now what he is actually asking is कि mean of these observations is how much, तो भाई सबको ऐड करके इसका मतलब आपको divide by number of observations करना है, ठीक है। So let us do it. तो यहां पर आपका जो मीन आएगा फॉर दोज अदर वैल्यूज वो कितना आ जाएगा, वो आएगा कुछ इस तरीके से कि, अ, सिग्मा एक्स आई माइनस फोर का होल स्क्वायर है ना, एक्स आई माइनस फोर ही सब जगह, X one x two x three में से हम यहाँ पे 4 सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, स्क्वायर कर रहे हैं और फिर ऐड कर रहे हैं। तो एक्स आई माइनस फोर का स्क्वायर, फिर उसको ऐड कर रहे हैं और डिवाइड किससे करना पड़ेगा, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस मतलब 50 से यहाँ पे डिवाइड करना पड़ेगा। सो, यहाँ पर मेन आइडिया क्या है, मेन आइडिया ये है कि आपको सिग्मा के प्रॉपर्टीज को अच्छे तरीके से यहाँ पे इस्तेमाल करते आना चाहिए, and that is where that derivation जो भी हमने यहाँ पर किया था computation formula of, uh, standard deviation, वो आपको यहाँ पे हेल्प करेगा, क्योंकि वैसे कुछ यहाँ पर बेसिकली हो रहा है, ठीक है। uh, आप यहाँ पे देखो कि सिग्मा के अंदर आपको यहाँ पर क्या क्या मिलने वाला है, एक्स आई स्क्वायर मिलने वाला है, minus eight times of X I मिलेगा, और आपको यहाँ पे जो है प्लस सिक्सटीन भी मिलेगा। तो अगर मैं इसको सिग्मा को ब्रेक कर लूंगा तो मेरे पास में यहाँ पे, अ, जो सिग्मा के अंदर टर्म्स बचने वाली हैं वो देखो क्या क्या है। आई विल गेट सिग्मा के अंदर एक्स आई का स्क्वायर जिसका वैल्यू मेरे पास में है, minus eight times of sigma X I जिसका वैल्यू फिर से मेरे पास में है, है ना, and then plus sixteen times of sigma one जिसको मैं यहाँ पे 50 लिख सकता हूं, और डिवाइड भी मुझे यहाँ पर किससे करना है, 50 से ही करना है, ठीक है। तो आपका ये सवाल बेसिकली सॉल्व हो गया ना, अब केवल कैलकुलेशन ही करना है। यहाँ पर जो है क्या कैलकुलेशन करनी है वो भी मैंने आपको बता दिया। So sigma X I square के प्लेस में वैल्यू डालना स्टार्ट करते हैं, ये हो जाएगा 100 इंटू 16 का square minus eight times of X I मतलब कितना हो जाएगा 16 इंटू 50 एंड प्लस 16 के साथ में यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन में कितना है 50 है, नीचे आ जाएगा आपका कितना 50। कैलकुलेशन कंप्लीट करो और चेक करो कि आप यहाँ पे फाइनली कौन सा आंसर मैच करता है। जल्दी बताएं यहाँ पर सारे बच्चे कौन सा आंसर मैच करता है। आशुतोष इज सही कि यहाँ पे 400 वाला आंसर मैच करेगा, I think Ashutosh is correct. और कोई है यहाँ पे? यस, Alright, what is the difference sub for sub? Difference तो यही बेटा कि अलग-अलग चैनल के ऊपर अलग-अलग सेशन हो रहे हैं, अलग-अलग एजुकेटर ले रहे हैं, बाकी कंटेंट तो यहाँ पर आपका चेंज जो है क्या ही होगा, जो मैं बता रहा हूँ वही बाकी एजुकेटर भी बताएंगे, ठीक है। बट मैं यहाँ से जो है अपने साइड से जो है बेस्ट तरीका से आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ एंड मुझे यकीन है कि आपको भी यही फील होता होगा कि एक बार आपने अगर यहाँ पे सेशन देख लिए तो आपको यहाँ पर जो है किसी भी टॉपिक में दिक्कत नहीं आती होगी, ठीक है। ऑलराइट, ठीक है, ओके। बिहार में यहाँ पर दिक्कत हो रही है, ठीक है, हम यहाँ पर जो है एक बार सिचुएशन थोड़ी सी आयुष देख लेते हैं, है ना। ओके, एन के रूट क्यों लिया, उसका स्क्वायर थोड़ी लिया था सर, हमने एन का रूट क्यों लिया, उसका स्क्वायर थोड़ी लिया था। अर्जुन, अर्जुन एक बार जो है फॉर्मुलेस की लिस्ट अलग से बना लो बेटा, ठीक है। स्टैंडर्ड डिविएशन का यही फॉर्मूला है, अंडर रूट के अंदर दिस, ये ओवरऑल फॉर्मूला है स्टैंडर्ड डिविएशन का, और उसकी वैल्यू 16 दी हुई थी। अब इस इक्वेशन को सॉल्व में बिना स्क्वायर किए करूंगा तो आपको अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। तो मैंने अगले स्टेप में स्क्वायर किया, तो अंदर का जो माल था वो तो यहां पे पड़ा हुआ है, स्क्वायर करने से अंडर रूट हट गया, यहां पे 16 का स्क्वायर आ गया। फॉर्मूला तो सही लगाएंगे, फॉर्मूला जो लगाएंगे वो आपकी इक्वेशन क्रिएट करके देगा, ठीक है अर्जुन। तो ऐसा कुछ जो है आप एक बार समझ लो कि यहाँ पर जो है क्या नोटेशन से कंफ्यूज तो नहीं हो रहे यहाँ पर बच्चे। नोटेशन एक्चुअली कन्वीनियंस के लिए बना है, लेकिन आप यहाँ पे अगर कंफ्यूज हो रहे हो तो आप यहाँ पे एसडी लिखो, स्टैंडर्ड डिविएशन, ठीक है, और यहाँ पर आप वी लिखो या वीएआर लिखो, वेरिएंस, ठीक है। सिग्मा स्क्वायर और सिग्मा में अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो आप ये काम कर सकते हैं, ठीक है। डोंट राइट सिग्मा और sigma square, you write standard deviation SD and variance as VAR, ठीक है, आपके कंफ्यूजन नहीं होंगे। Great, so let us let us try one more question. यहां पर मेरे ख्याल से बच्चों ने आंसर 400 बताया है and 400 I guess is the correct answer for this, ठीक है। बाकी बच्चे भी एग्री करते हैं उसके साथ में। आशुतोष साहब मेरे ख्याल से जो आंसर बता रहा था, यस, ये आंसर सही है। ओके, अर्जुन ये नहीं कह रहा था, अर्जुन फिर क्या कह रहा था? अर्जुन कुछ और कह रहा था। चलो ठीक है, अर्जुन कुछ और कह रहा था तो फिर ठीक है, क्योंकि इसके पहले जो मुझे फील हुआ उसके अंदर तो मेरे ख्याल से आपको फॉर्मूला एक बार फिर से पढ़ने की जरूरत पड़ रही थी, ठीक है। <laughs> निधि तिवारी सिंह कि सर आपने बोला था कि दो ही घंटे का लेक्चर होगा। हाँ, यहाँ पर मैंने कहा तो था कि दो ही घंटे का लेक्चर होगा, लेकिन जो है जो पढ़ाते पढ़ाते यहाँ पर जो है लेक्चर थोड़ा सा बड़ा हो गया, सो सॉरी फॉर दैट। लेकिन आप साइड बाय साइड डिनर कर सकते हैं, है ना। मेरे, मेरे पास एक फैसिलिटी नहीं है कि यहाँ पर मैं बस खाना रखूँ, यहाँ पे खाते रहूँ, ठीक है। आप लेकिन यहाँ पे अगर खाना खा रहे हैं तो किसी को पता नहीं चला दुनिया में, ठीक है निधि। तो आप यहाँ पे खाना खाओ आराम से, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। एंड साइड बाय साइड यहाँ पे थोड़ा सा देखते भी जाओ, ठीक है। ऑलराइट, ग्रेट। Uh, 2021 के क्वेश्चंस रोहित आप यहाँ पे डेफिनेटली ट्राई करना। मैंने डेलिबरेटली जो है 2021 के क्वेश्चंस इंक्लूड नहीं किए हैं। अब मैं आपको यहाँ पे आज के सेशन में कुछ, uh, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए भी देने वाला हूँ, ज्यादा नहीं दूंगा क्योंकि statistics में कितनी इंपॉर्टेंट, uh, कैलकुलेशन आप यहाँ पे करके देख सकते हो। तो मैं आपको यहाँ पे 5 प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स दूंगा, ज्यादा नहीं दूंगा जैसे कि मैंने बोला। uh, लेकिन हाँ, आप यहाँ पे आज के सेशन के देख, देखने के बाद में अगर वो 5 प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स कर लेते हो तो उसके बाद में आपका बस एक ही टास्क बचेगा। 2021 वाले जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो आपको यहाँ पे सॉल्व करना है। एंड आई होप सभी के पास में यहाँ पे प्रीवियस ईयर वाली बुक होगी जिसके अंदर 2021 के क्वेश्चंस आपको मिलते हैं, ठीक है। So have that book with you and उसको अच्छे तरीके से सॉल्व करना सारे बच्चे। ग्रेट, सो, uh, आगे बढ़ते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल की तरफ, which is the last question before we start off with this new portion of this lecture. So this is from JEE Main 2014, बड़ा ही सिंपल सा सवाल है। In a set of 2n distinct observations, 2n distinct observations, each of the observations below the median, median मतलब बीच वाला वैल्यू। अच्छा, तो थोड़ा सा विजुअलाइज करना मेरे ख्याल से इस क्वेश्चन में ज्यादा बेहतर रहेगा। हमारे पास 2n ऑब्जर्वेशंस है, बीच में कहीं ना कहीं आपका क्या आने वाला है, मीडियन आने वाला है। मीडियन मतलब बीच वाला वैल्यू, ठीक है। अ, और इवन ऑब्जर्वेशन है, इवन ऑब्जर्वेशन के केस में बेसिकली जो है इसका मतलब एन ऑब्जर्वेशंस इस तरफ होंगे, एन ऑब्जर्वेशंस इस तरफ होंगे, और मीडियन एक्चुअली आपका क्या होगा, ये जो इधर वाला वैल्यू है और उधर वाला वैल्यू है उसका एवरेज होगा, इधर वाला वैल्यू इधर वाला वैल्यू का एवरेज होगा, ठीक है। लेकिन उसको यहाँ पे थोड़ी देर के लिए जो है, अ, हटाते हैं दिमाग से, है ना। हम इसको ऐसा मानते हैं कि बीच में कोई मार्किंग है, median is kind of a marking in between. Median के लेफ्ट हैंड साइड में एन वैल्यूज है, मीडियन के राइट हैंड साइड में भी एक्चुअल एन वैल्यूज हैं, ठीक है। Uh, in a set of 2n distinct observations, distinct observations, each of the observations below the median, median के नीचे, of all the observations is increased by 5, है ना। इनको आपने पांच पांच से इंक्रीज कर दिया। तो यहाँ पे जो भी थे xi, इसको हम ऐसा करते हैं कि सेक्शन ए और सेक्शन बी में डिवाइड कर देते हैं, है ना। ये आपका सेक्शन ए हो गया, ये आपका सेक्शन बी हो गया, ठीक है। तो सेक्शन ए के जो आपके वैल्यूज थे उन सब में आपने क्या किया, पांच पांच नंबर बढ़ा दिए, ठीक है, बढ़िया बात है, हर एक के अंदर बढ़ा दिए। And each of the remaining observations is decreased by 3, है ना। तो यहां पर जो बचे हुए थे बी सेक्शन के जो भी यहां पर बेसिकली ऑब्जर्वेशंस थे उनको आपने 3 से डिक्रीज कर दिया। Okay, then the mean of the new set of observations is how much, then the mean of, uh, new set of observations is how much. तो यहां पर ये जो हम अवेलेबल डेटा के साथ में टेम्परिंग करते हैं ना, टेम्परिंग, टेम्परिंग मतलब कुछ ना कुछ चेंज कर दिया आपने, ठीक है। तो ये एक्चुअली हमें समझना है अपने अगले टॉपिक में, ठीक है। अपना अगला टॉपिक एक्चुअली यही है कि अगर हम कुछ ऐड कर देते हैं या फिर कुछ अगर सब्ट्रैक्ट करते हैं या फिर मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पर हमारे जो वैल्यूज है वो किस तरीके से वेरी करते हैं, ठीक है। बट, अ, ये क्वेश्चन जो है उसके अंदर उस आइडिया का थोड़ा सा हम यहाँ पे इनिशिएशन करना चाह रहे हैं, ऐसा आप सोच सकते हो, ठीक है। तो आपने क्या किया, एक्चुअल वैल्यू के अंदर कुछ ना कुछ चेंज किए, एक्चुअल वैल्यू के अंदर कुछ ना कुछ चेंज किए, ठीक है। अच्छा, मीन हमें यहां पर अगर निकालना है तो हम यहां पर मीन निकालेंगे कैसे? मीन जो आपका यहाँ पर निकलता है वो तो यहाँ पे सारे के सारे वैल्यूज को आपको ऐड करना है, ठीक है। तो इधर वाले भी सारे वैल्यूज को आपको ऐड करना है, ठीक है। ए सेक्शन के सारे वैल्यूज जिनको आपने पांच पांच से इंक्रीज कर दिया था, ठीक है। और उसके बाद आपके बी वाले वैल्यूज जिनको आपने फिर से पांच, सॉरी, तीन से रिड्यूस कर दिया था, ठीक है, उनका आपको यहाँ पे सम करना होगा और इन सब का सम करके आपको नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस मतलब टू एन से डिवाइड करना होगा, करेक्ट।
तो यहाँ पे फिर से आपको हेल्प क्या करेगा, सिग्मा की जो अंडरस्टैंडिंग है वही हेल्प करने वाली है कि आप यहाँ पे सिग्मा एक्स आई ए वाले and plus five times of sigma one ऐसा अलग कर सकते हो। समझ रहे हो, यहाँ पर सिग्मा दो पार्ट्स में ब्रेक कर लिया मैंने, सिग्मा एक्स आई अलग से लिखा हुआ है, सिग्मा फाइव अलग से लिखा हुआ है, लेकिन वो जो फाइव अंदर होना चाहिए उसको मैंने बाहर निकाल लिया क्योंकि कांस्टेंट यहाँ पे सिग्मा के बाहर आता है, ठीक है। और वही सेम चीज आप यहाँ पर फिर से करो, यहाँ पर आप सिग्मा एक्स आई बी सेक्शन वाले अलग से कर लो, ठीक है, and minus three times of sigma one अलग से कर लो, और डिवीजन में तो आपके उसमें यहाँ पे टू एन है ही। तो अब ये जो आपके उसमें सिग्मा एक्स आई ए और सिग्मा एक्स आई बी है वो क्या है, ऑब्जर्वेशंस इस सेक्शन के और ऑब्जर्वेशंस इस सेक्शन के, तो यही तो आपका ओवरऑल सिग्मा एक्स आई होना चाहिए, यही तो आपका ओवरऑल सिग्मा एक्स आई होना चाहिए, यस और नो। सारा का सारा डेटा आ गया ना, ए सेक्शन वाला डेटा भी ऐड हो गया है और ऐड आप फर्दर कर रहे हो बी सेक्शन वाला डेटा भी, तो आपने यहाँ पे मतलब पूरा का पूरा डेटा ऐड कर लिया, सिग्मा एक्स आई आपने यहाँ पे कर लिया है। लेकिन अगर आप यहाँ पे सिग्मा वन करते हो तो आपको एन मिलता है, यहाँ पर भी आप सिग्मा वन करते हो तो आपको एन मिलता है, तो यहाँ पे फाइव एन है, यहाँ पे माइनस थ्री एन है, तो बचेगा कितना आपको यहाँ पे टू एन बचेगा, और डिवीजन में भी कितना है, टू एन है। अगर आप इसको स्प्लिट करोगे तो आपको यहाँ पर पहला वाला जो एक्सप्रेशन मिल रहा है वो क्या है, sigma X I upon two N. क्या यही आपका पुराना वाला मीन है? मीन निकालने के लिए हम यहाँ पर total observation upon number of observation करते हैं, sum of observation upon total observation. तो यहाँ पे टोटल ऑब्जर्वेशन ही आपके टू एन के बराबर थे, और स्प्लिट करने पर यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, प्लस वन। तो आपका जो मीन है वो कैसा फील होगा कि ओरिजिनली जो आप यहाँ पे मीन कैलकुलेट कर रहे थे उससे एक ज्यादा, ऐसा फील होगा कि नहीं होगा? और यही आपका फाइनल आंसर भी होना चाहिए, ठीक है, कि आपका जो मीन है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज बाय वन हो जाएगा, मतलब यहाँ पर आपका आंसर ए निकल कर आना चाहिए, ठीक है। क्लियर है क्या? इंक्रीज बाय वन, बहुत बढ़िया है ना, बिल्कुल सही है आपका यही आंसर है, ठीक है। So let us, uh, let us, let us now get into that idea, है ना। फाइनली यहाँ पर जो है मैं कॉन्फिडेंटली कह सकता हूँ कि आपको यहाँ पर, uh, डिस्पर्शन और अपने जो मीन मीडियन मोड वाले डिस्कशन से अब यहाँ पे अच्छे तरीके से समझ में आ चुके हैं। अब यहाँ पर हमें ये वेरिएशन वाले क्वेश्चन डिस्कस करना है कि डेटा ऑलरेडी कुछ था, आपने यहाँ पे जो है उसको थोड़ा सा चेंज कर दिया। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर एग्जांपल दूं तो अगर मैं आपका टेस्ट लूं, मैंने आपका सबका टेस्ट लिया, मैथमेटिक्स का टेस्ट लिया, मैंने हंड्रेड, हंड्रेड मार्क्स का टेस्ट लिया, ठीक है, और उसके अंदर क्या हो गया प्रॉब्लम कि एक क्वेश्चन में ना ऑप्शंस, जो है चारों ही ऑप्शन गलत थे, तो बोनस हो गया। वो क्वेश्चन क्या हो गया, बोनस। तो आप लोगों के सभी के कुछ ना कुछ मार्क्स तो आ ही रहे थे, बट मैंने डिसाइड किया कि यार वो क्वेश्चन क्योंकि गलत हो गया, उसके अंदर कोई ऑप्शन ही यहाँ पे करेक्ट नहीं थे, तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूं कि वो चार नंबर जो उस क्वेश्चन के थे ना, मैं हर बच्चे में बांट रहा हूं।
हर बच्चे को मैंने एक्स्ट्रा फोर मार्क्स दे दिए ये बोल के कि गलती मेरी थी। तो आपने क्या किया, ओरिजिनली बच्चों के जो मार्क्स आए थे उन सभी के मार्क्स को फोर से इंक्रीमेंट दे दिया। इसको क्या कहते हैं, एडिंग अ कांस्टेंट। आपने डेटा के अंदर क्या किया, एक कांस्टेंट ऐड कर दिया, बोनस मार्क आपने उनको दे दिया। और जैसे कि हम यहाँ पे एडिशन वाला आइडिया थोड़ा सा रियलाइज कर सकते हैं, ऐसे ही हम मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं डेटा के अंदर कि हमने सबके वैल्यू को डबल कर दिया for some reason, I don't know, है ना। यहाँ पर जो है प्रैक्टिकली जो हम यहाँ पे मार्क्स वाला एग्जांपल लेके चल रहे थे उसके अंदर डबल करना सेंस नहीं बना रहा, बट हो सकता है कि कभी यहाँ पर हमें डबल करने की भी जरूरत पड़ रही होगी, ठीक है। सो यहाँ पर अगर मैं इस तरह की मैनिपुलेशंस करता हूं, लेकिन हर एक के साथ में करना है, ऐसा पार्शियलिटी नहीं करना कि नहीं दो बच्चों को तो दे दिए चार नंबर एक्स्ट्रा, बाकी को नहीं दिए, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। अगर ये कॉन्सेप्ट हम डिस्कस कर रहे हैं, इसका मतलब हम जो भी कॉन्स्टेंट यहाँ पे ऐड करेंगे डेटा के हर एक वैल्यू के लिए ऐड करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हर एक वैल्यू के लिए सब्ट्रैक्ट करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो हर एक वैल्यू के लिए मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे तो हर एक वैल्यू के लिए डिवाइड करेंगे। लेकिन यहाँ पे एडिशन और मल्टीप्लीकेशन का ही यहाँ पे जिक्र क्यों है, क्योंकि subtraction is nothing but addition of negative quantity and multiplication and division is nothing but multiplication with its inverse, है ना। आप यहाँ पे टू uh, से डिवाइड करो या फिर वन बाई टू से मल्टीप्लाई करो, एक ही बात है। इसलिए टाइटल में आपको यहां पर क्या दिख रहा है, addition and multiplication of constant with the data. लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि आप यहां पर ये जो खिलवाड़ कर रहे हो, ये जो आप यहां पे चेंजेस कर रहे हो, वो सब्ट्रैक्शन या फिर डिवीजन के थ्रू नहीं किए जा सकते हैं। सब्ट्रैक्शन और डिवीजन के थ्रू भी किए जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन बोलने की वो जरूरत नहीं है, वो अंडरस्टूड है मैथमेटिकल लैंग्वेज में, ठीक है। मुझे अगर यहां पे सब्ट्रैक्शन करवाना है तो मैं बोल सकता हूं कि आप यहां पे माइनस टू ऐड करो, डेटा के अंदर माइनस टू ऐड करो, ठीक है। इसलिए यहां पे एडिशन का इंपॉर्टेंस। तो ये जो डेटा हम इस्तेमाल करें इसका मतलब वो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। अगर आपका डेटा पॉजिटिव है तो आप लिटरली यहाँ पे ऐड कर रहे हो। अगर आपका डेटा जो आप यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हो कांस्टेंट वो अगर नेगेटिव है तो आप इसका मतलब एक्चुअली तो सब्ट्रैक्शन करोगे, लेकिन बोलते समय वो एडिशन है। वैसे ही अगर आप यहाँ पे कुछ मल्टीप्लाई करना चाहते हो तो आप यहाँ पे या तो डायरेक्टली ये बोलो कि आप इसमें डिवाइड करना चाहते हो टू से, या फिर आप ये बोलो कि आप बेसिकली यहाँ पर क्या कर रहे हो, वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर रहे हो, ठीक है। समझ गए सारे बच्चे? ये बच्चा ये बेसिकली जो है डाउट एक्चुअली मैं इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि प्लस पे जब मैं पढ़ा रहा था तो एक बच्चे ने डाउट पूछ लिया था कि सर यहाँ पे आपने लेकिन वो तो बताया ही नहीं कि अगर सब्ट्रैक्शन हो जाएगा तो कैसे करेंगे। सब्ट्रैक्शन हो जाएगा तो भी वैसे करेंगे जैसे कि हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। सुनना आप यहाँ पे ध्यान से, अगर मैं यहाँ पर हर एक हर एक डेटा पॉइंट में अगर कोई कांस्टेंट ऐड कर दूं तो मेरा मीन कैसे चेंज होगा, हम वो डिस्कस करना चाह रहे हैं सबसे पहले, ठीक है। जिस ऑर्डर में अभी हमने यहाँ पे पढ़ा है उसी ऑर्डर में हम यहाँ पे अभी डिस्कशन करना चाह रहे हैं। Mean, standard deviation and variance, वैसे तो डिस्कशन इनका ही करना चाहिए। मीडियन एंड मोड का भी यहाँ पे अगर कर लेंगे तो कोई बुराई नहीं है, तो उनका भी हम कर लेंगे, है ना, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन यहाँ पे ध्यान से, मीन अगर मैं यहाँ पे ऑलरेडी ये लिख रहा था मीन में कैसे निकालता हूं, सारे के सारे ऑब्जर्वेशंस को ऐड करता हूं और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करता हूं। ये हमारा क्या है, ये ओरिजिनल या फिर ओल्ड, ओ को आप यहाँ पे ओरिजिनल भी बोल सकते हो, ओ को आप यहाँ पे ओल्ड भी बोल सकते हो, ठीक है। ये आपका ओरिजिनल वाला जो है मीन का वैल्यू है। लेकिन आपने यहाँ पे जो है एकदम से क्या डिसाइड किया कि नहीं, मैं तो क्या कर रहा हूं, हर एक डेटा में कुछ ना कुछ कांस्टेंट ऐड कर रहा हूं। जैसे कि आप यहाँ पे मैंने आपको अभी है ना बोनस मार्किंग वाला एग्जांपल दिया था, चार नंबर आपने जो है हर एक के मार्क्स में ऐड कर देने हैं, ठीक है। तो अगर मैं अब यहाँ पे मीन निकालने की कोशिश करूंगा तो इसका नया मीन कितना आएगा वो आपको यहाँ पर देखना है, ठीक है। सो नया मीन का वैल्यू बेसिकली ऐसे निकलेगा, वो नए वाले ऑब्जर्वेशन जो है उन सबको ऐड करो और एन से डिवाइड कर दो। तो इसको मैंने मार्क करना चाहिए एक्स बार और नीचे एन के साथ में, एन मतलब न्यू, एन मतलब न्यू, ये नया वाला ये पुराना वाला, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से हम सिग्मा का जो है प्रॉपर्टी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक्स बार ये जो न्यू वाला है इसको मैं दो टुकड़ों में ब्रेक कर सकता हूं, sigma X I and sigma A. अब ए फिर से क्योंकि आपको यहाँ पे कांस्टेंट है तो ए तो बाहर आ जाएगा, अंदर बचेगा वन, और सिग्मा वन का वैल्यू कितना होता है, एन के बराबर होता है। सिग्मा वन का वैल्यू एन के बराबर होता है, यहाँ पर एन को भी मैंने दो टुकड़ों में तोड़ दिया है, तो सिग्मा वन जो है वो एन के साथ में कैंसिल हो जाएगा, और sigma X I upon N, sigma X I upon N ये तो आपका ओल्ड वाला मीन था ही, मतलब आपका यहाँ पर ये जो नया वाला मीन है उसमें देखो क्या चेंज हुआ। नया वाला मीन जो है वो पुराने वाले मीन में ए ऐड करके क्रिएट हो रहा है। तो यहां से ध्यान क्या रखना है आपको, यहां से ध्यान क्या रखना है कि अगर आपने हर एक ऑब्जर्वेशन को ए से इंक्रीज किया तो आपका मीन भी ए से इंक्रीज हो जाएगा, सिंपल। अगर आपने हर एक ऑब्जर्वेशन में अगर ए से चेंज किया तो आपका मीन भी ए से चेंज हो जाएगा। क्लियर है? एंड I guess median और मोड को वैसे हम ओरली डिस्कस कर लेते हैं। बताओ मीडियन, मीडियन क्या है, बीच वाला वैल्यू। अगर आपने हर एक वैल्यू को अगर पांच से इंक्रीज कर दिया तो क्या बीच वाला वैल्यू भी पांच से इंक्रीज हो ही जाएगा ना, तो उसका भी रिलेशन बिल्कुल ऐसा ही आता है जैसे कि यहां पर मीन के लिए आ रहा है कि जो आपका न्यू वाला मीडियन है वो बेसिकली ओल्ड वाला मीडियन प्लस ए के बराबर जाएगा। और मोड तो लिटरली यहां पर इंक्रीज होना ही चाहिए। मोड क्या होता है, मोड आपका यहां पर जो है मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी वाला इंफॉर्मेशन होता है, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी। तो आपका यहां पर जो है हर एक ऑब्जर्वेशन जो है अगर पांच से इंक्रीज हो गया तो जो डेटा पॉइंट मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी पे था, जो सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा था, वो भी तो पांच से बढ़ जाएगा ना। तो मोड और, अ, मीडियन भी यहां पर जो है इसी तरीके से सिंपल तरीके से वर्कआउट कर जाते हैं। क्लियर है? But let us discuss about the dispersions, important dispersions, uh, which are basically standard deviation and variance. ठीक है, तो पहले स्टैंडर्ड डिविएशन का डिस्कशन कर लेते हैं। स्टैंडर्ड डिविएशन, uh, को समझने के लिए अगर आपको यहाँ पर ये चेंज वाला आइडिया अगर दिमाग में उतारना है, which is again very very important, क्योंकि इसके ऊपर मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ कैसे कैसे आते हैं। दो हज़ार उन्नीस में सवाल आया है, दो हज़ार बीस में सवाल आया है, थर्ड सितंबर वाली शिफ्ट में, दिखने में देखो थोड़ा सा बुरा है, ठीक है। फिर आपका यहाँ पर जो है ये सवाल भी दिखने में थोड़ा सा बुरा है, ये भी आपको 2020 में आया लेकिन 9 जन में आया। तो यहाँ पर इस तरह के सवाल जो है काफी फ्रीक्वेंटली आपको मिल रहे हैं, तो आपको यहाँ पर जो है कंफर्ट लेवल यहाँ पर क्रिएट करना पड़ेगा। But let us get to the questions later. पहले यहाँ पर जो है स्टैंडर्ड डिविएशन का जो आइडिया है यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश करते हैं कि हमारा जो स्टैंडर्ड डिविएशन यूजुअली कैलकुलेट होता है, जिसको हम यहाँ पे अभी सिग्मा स्क्वायर से, सॉरी सिग्मा से डिनोट करते हैं, ठीक है। सिग्मा से जो डिनोट करते हैं उसका फॉर्मूला क्या है, अंडर रूट के अंदर सिग्मा के अंदर X I minus X bar का whole square and divided by N. अब यहां पर आप देखो कि आपको समझाने के लिए मैंने यहां पर जो है थियोरेटिकल फॉर्मूला इस्तेमाल किया स्टैंडर्ड डिविएशन का, कंप्यूटेशनल फॉर्मूला इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि यहां से समझाना आसान है, ठीक है, यहां से समझाना आसान है, इसलिए लिटरली ये वाला फॉर्मूला मैं इस्तेमाल कर रहा हूं ये समझाने के लिए कि स्टैंडर्ड डिविएशन में वेरिएशन हम कैसे नोटिस करें। सो, अभी यहां पर ये जो लिखा हुआ है ये आपका ओल्ड वाला है, ये जो आपने सिग्मा कैलकुलेट किया है इस तरीके से, जहां पे आपने एक्स आई की वैल्यू का ही इस्तेमाल किया है, ये आपका ओल्ड वाला है। लेकिन आप यहां पे अगर सिग्मा निकालना चाहते हो न्यू वाला, और ये क्यों निकालना पड़ रहा है, क्योंकि आपने हर एक ऑब्जर्वेशन को ए से इंक्रीज कर दिया लेटेस्ट। तो आपने अगर हर एक ऑब्जर्वेशन को ए से इंक्रीज कर दिया है तो आप यहां पर ऑब्वियसली एक्स आई की जगह क्या लिखोगे, एक्स आई प्लस ए लिखोगे, जैसे कि यहां पर हमने लिखा था। हमने हर एक ऑब्जर्वेशन को अगर ए से इंक्रीज कर दिया तो यहां पर एक्स आई प्लस ए आएगा, ठीक है, तो यहां पे एक्स आई प्लस ए। लेकिन अब यहां पे हो क्या रहा है कि आपने अगर हर एक ऑब्जर्वेशन को ए से इंक्रीज किया है तो मीन भी तो आपका यहां पे ए से इंक्रीज होगा ना। ये बात समझो कि आपका मीन भी तो यहां पे अब एक्स बार नहीं बचेगा, मीन भी आपके यहां पर कितना हो जाएगा, नए वाले डेटा पॉइंट्स के लिए एक्स बार प्लस ए के बराबर हो जाएगा। एंड जैसे ही हम ये लिखते हैं हमें दिखाई देता है कि यार यहां से तो आपका ए और ए हो जाएगा कैंसिल, और अगर आपका ए और ए कैंसिल हो गया तो फिर तो यहां पर जो अल्टीमेटली बनेगा वो फिर से वही बन जाएगा। ओके, मतलब क्या है, मतलब यह है कि आपका जो सिग्मा न्यू निकला है, आपका जो सिग्मा एन निकला है, सिग्मा न्यू, वो तो एक्चुअली सिग्मा ओल्ड के एग्जैक्टली बराबर आ गया, कोई चेंज नहीं हुआ। मतलब आप अगर हर एक वैल्यू को किसी एक नंबर से इंक्रीज कर देते हो या फिर किसी एक नंबर से डिक्रीज कर देते हो तो उससे स्टैंडर्ड डिविएशन को कोई फर्क नहीं पड़ता। और वैसे भी आपने समझ जाना चाहिए था पहले ही कि फर्क नहीं पड़ना चाहिए, because standard deviation deals with dispersion. Dispersion जो है डेटा का वो चेंज नहीं होगा, अगर हर एक का वैल्यू इंक्रीज हो जाता है तो भी डिस्पर्शन जो है वो तो उतना ही रहना चाहिए, ठीक है। सो स्टैंडर्ड डिविएशन जो है वो पुराना वाला और नया वाला आपका मैच करेगा। हर एक वैल्यू को अगर आप किसी कांस्टेंट से इंक्रीज करते हो तो स्टैंडर्ड डिविएशन को कोई फर्क नहीं पड़ता, और वेरिएंस को तो बिल्कुल नहीं पड़ना चाहिए फिर, क्योंकि वेरिएंस क्या है, वेरिएंस तो है ही स्टैंडर्ड डिविएशन का स्क्वायर ना, तो स्टैंडर्ड डिविएशन ही अगर चेंज नहीं किया तो स्टैंडर्ड डिविएशन का स्क्वायर क्यों चेंज करेगा? स्टैंडर्ड डिविएशन ही अगर चेंज नहीं हुआ है तो स्टैंडर्ड डिविएशन का स्क्वायर भी चेंज नहीं होगा। मतलब यहाँ पे अगर अंडर रूट नहीं है तो भी ठीक है, अंडर रूट अगर नहीं है तो भी आपके उसमें यहाँ पे जो इनिशियली फॉर्मूला विदाउट अंडर रूट का लिखा हुआ है, कैंसिलेशन के बाद में वही फॉर्मूला आपको फिर से बनते हुए दिख जाएगा। समझे सारे बच्चे? तो मीन के केस में ए से इंक्रीमेंट, लेकिन स्टैंडर्ड डिविएशन और वेरिएंस चेंज नहीं होंगे अगर आप कोई कांस्टेंट से ऐड या सब्ट्रैक्ट कर देते हो तो। But what happens if we multiply? If we multiply by a constant, तो यहाँ पर फिर से जो है पहले हम डिस्कशन करते हैं अपने, अ, मीन के लिए। आपका जो यहाँ पर मीन है, है ना, वो कैसे यहाँ पे अफेक्ट होने वाला है। तो आपका जो, अ, ओल्ड मीन कैलकुलेट करने का तरीका है वो क्या है कि सिग्मा एक्स आई अपॉन एन, है ना। तो ये तो आपके दिमाग में है ही फॉर्मूला स्टैंडर्ड। लेकिन अब आपने यहाँ पे डिसाइड किया कि नहीं, मैं जो है हर एक ऑब्जर्वेशन के अंदर ए कांस्टेंट मल्टीप्लाई करूँगा। तो ए कांस्टेंट अगर मैं इसके अंदर मल्टीप्लाई करता हूँ, ठीक है, तो ये मेरा मीन बनना चाहिए। नाउ दिस हर एक हर एक वैल्यू में ए मल्टीप्लाई करके ऐड किया, है ना, फिर एन से डिवाइड किया, इसको मैंने क्या कहना चाहिए, मैंने इसको नया वाला मीन कहना चाहिए, एक्स एन बार कहना चाहिए इसको, एक्स ओ बार की जगह एक्स एन बार। लेकिन अब यहाँ पे हमें पता है फिर से सिग्मा की प्रॉपर्टीज, तो सिग्मा की प्रॉपर्टी ये कहती है कि यार कांस्टेंट वैल्यू तो आपकी बाहर आ जाती है ना, तो कांस्टेंट वैल्यू जैसे आप यहाँ पे बाहर निकालते हो आपको यहाँ पे एक्स एन का बार कितना मिलता है, a times of sigma X I upon N, and this is your X bar old. तो आपका इसका मतलब जो रिलेशन निकल कर आता है वो क्या है, X N is equal to A times of X bar new, sorry X N is equal to A, A times of X bar old. ठीक है, मतलब आपका मीन जो है वो तो बहुत ही सीधा साधा है। हर एक ऑब्जर्वेशन में अगर आपने ए ऐड किया तो मीन भी ए से बड़ा हो जाएगा, हर एक ऑब्जर्वेशन में आपने अगर ए सब्ट्रैक्ट किया तो मीन भी ए से कम हो जाएगा, आपने अगर किसी, हर एक ऑब्जर्वेशन के अंदर अगर ए मल्टीप्लाई किया तो मीन भी ए से मल्टीप्लाई होके आपको दिखाई देगा, अगर आपने हर एक ऑब्जर्वेशन में ए से डिवाइड किया तो मीन भी आपको यहाँ पे ए से डिवाइड होके मिलेगा। ठीक है, सो मीन की कहानी यहाँ पे काफी आसान है। And what should happen with median and mode, exactly same, कि वहाँ पे मीडियन भी आपका क्या है, मीडियन आपका बीच वाला वैल्यू है, आपने हर एक ऑब्जर्वेशन में ए मल्टीप्लाई कर दिया तो बीच वाले वैल्यू में भी ए मल्टीप्लाई हो ही जाएगा ना। तो मीडियन के लिए भी बिल्कुल यही रिलेशन आप देखोगे कि न्यू वाला median is equal to A times of old वाला मीडियन। और मोड भी क्या है, आपने हर एक ऑब्जर्वेशन में अगर ए मल्टीप्लाई कर दिया तो आपका जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी वाला इंफॉर्मेशन है वो तो चेंज होगा नहीं, वो ए मल्टीप्लाई होकर बस आपको दिखाई दे रहा होगा। ठीक है, so, uh, median and mode that way we have just discussed orally. लेकिन, uh, यहाँ पर इंपॉर्टेंटली हम क्या डिस्कस करना चाहते हैं, हम यहाँ पे स्टैंडर्ड डिविएशन डिस्कस करना चाहते हैं कि इसके साथ क्या खेल होने वाला है।
स्टैंडर्ड डिविएशन, ये इंपॉर्टेंट है और इसमें बहुत अच्छा सवाल एक प्रीवियस ईयर में ऑलरेडी आ चुका है, ठीक है, उसको भी हम आज के सेशन में डिस्कस करेंगे। स्टैंडर्ड डिविएशन के साथ में क्या होगा, अ, तो हम यहाँ पर जानते हैं कि स्टैंडर्ड डिविएशन का फॉर्मूला क्या है। स्टैंडर्ड डिविएशन का फॉर्मूला है अंडर रूट के अंदर, ओके, अंडर रूट के अंदर हमारे पास में यहाँ पर जो फॉर्मूला है that is, uh, sigma of X I minus X bar का whole square upon N, yes ये फॉर्मूला है, ठीक है। एंड, uh, अगर मैं यहाँ पे अभी डिसाइड कर रहा हूँ कि नहीं ये तो ओल्ड वाला है, मुझे यहाँ पर क्या करना है, हर एक ऑब्जर्वेशन में मुझे यहाँ पर जो है ए मल्टीप्लाई करना है, तो सिग्मा यहाँ पे जो है ए टाइम्स ऑफ एक्स आई आ जाएगा, लेकिन एक्स बार का जो वैल्यू है वो भी तो ए टाइम्स हो चुका होगा ना तब, तो एक्स बार ना लिख के यहाँ पर भी मैंने क्या लिखना चाहिए, यहाँ पर भी मैंने A times of X bar लिखना चाहिए और फिर उसका स्क्वायर करना चाहिए, ठीक है, और फिर यहाँ पे एन से डिवाइड करना चाहिए और फिर उसका अंडर रूट लेना चाहिए, ठीक है। सो यही बात हम यहाँ पे अब लिख रहे हैं। और अगर मैं यहाँ पे अब नोटिस करूँ तो होगा क्या, आपके यहाँ से ए बाहर निकलेगा, कॉमन निकलेगा, तो ए स्क्वायर वन के बाहर निकलेगा, ए स्क्वायर कांस्टेंट है तो वो सिग्मा के भी बाहर आएगा और अंडर रूट के बाहर आके वो क्या बनेगा, मॉड ए, क्या बनेगा, मॉड ए। मॉड को भूलना नहीं है, ठीक है। तो आपके यहाँ पर जो सिग्मा, सिग्मा न्यू हमने यहाँ पर जो कैलकुलेट किया है, ठीक है, सिग्मा न्यू जो हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया है उसको हम यहाँ पे आगे फर्दर सिंप्लीफाई करते जा रहे हैं। तो सिग्मा एन आपके यहाँ पर जो कैलकुलेट हुआ है that is a mod under root के अंदर सिग्मा के अंदर X I minus X bar का whole square upon N, and this is your sigma old, है ना, सिग्मा ओल्ड यही तो है। तो आपको यहाँ पर जो रिलेशन मिल रहा है वो क्या है कि sigma N is equal to mod A के साथ में सिग्मा ओल्ड। तो इस बार आप ये नोटिस करो कि हाँ चेंज तो हुआ, अगर आपने हर एक वैल्यू के अंदर अगर ए मल्टीप्लाई किया है तो सिग्मा की वैल्यू भी चेंज होगी, स्टैंडर्ड डिविएशन की वैल्यू भी चेंज होगी, लेकिन ए डायरेक्टली मल्टीप्लाई हो रहा है ऐसा मत बोलना, मॉड ए मल्टीप्लाई हो रहा है। आपने अगर नेगेटिव वैल्यू मल्टीप्लाई करी है तो आपके सारे ऑब्जर्वेशन साइन में पलट जाएँगे, लेकिन आपका स्टैंडर्ड डिविएशन जो है हमेशा कैसा आएगा, पॉजिटिव वैल्यू ही है। स्टैंडर्ड डिविएशन क्योंकि डिविएशन है ना, वो डिविएशन है, कितना डिविएट कर रहा है डेटा, तो डिविएट कितना कर रहा है वो तो आपको यहाँ पे एक तरीके से क्या बतानी है, एक जो है पॉजिटिव वैल्यू ही बतानी है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका कभी भी जो है नेगेटिव का है ना वैल्यू नहीं निकालना चाहिए, वो भी यहाँ पर जो है आपको समझ में आता है। मॉड ए यहाँ पर अपीयर हो रहा है, ठीक है। And what will happen for mean in, sorry, what will happen for variance in that case? Variance के केस में यहाँ पर जो है आपको बस पूरी इक्वेशन को ही स्क्वायर कर देना है, ऐसा आप यहाँ पे इमेजिन कर सकते हैं, ठीक है। लिटरली इक्वेशन स्क्वायर हो गई है ऐसा आपको फील होगा क्योंकि आपका नोटेशन भी स्क्वायर वाला ही है, पर मॉड ए का स्क्वायर तो मैं डायरेक्टली ए स्क्वायर ही लिख देता हूँ, है ना। मॉड ए का स्क्वायर लिखने से क्या मतलब है, यहाँ पर हम ए स्क्वायर लिख देते हैं into sigma square, sigma old का स्क्वायर। तो यहाँ पे देख लो थोड़ा सा जो है फिर से, जैसे एक बच्चे को कंफ्यूजन हो रहा था नोटेशन वाला, वो यहाँ पे नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर आपको चाहिए तो मैं यहाँ पर इसको एक और बार लिख देता हूँ, ठीक है। इंप्लाइज वेरिएंस, वेरिएंस न्यू वाला is equal to A square into variance old वाला, ठीक है।
तो अगर आपने यहाँ पे ए मल्टीप्लाई किया है तो आपका मीन भी ए से मल्टीप्लाइड हो जाएगा, आपका यहाँ पर स्टैंडर्ड डिविएशन जो है वो मॉड ए के साथ में मल्टीप्लीकेशन में आ जाएगा, लेकिन वेरिएंस ए स्क्वायर टाइम्स हो जाएगा। आपने अगर हर एक हर एक, अ, डेटा पॉइंट के अंदर अगर 4 मल्टीप्लाई किया तो वेरिएंस 16 टाइम्स हो जाएगा। ओरिजिनल के कंपैरिजन में नया वाला वेरिएंस 16 टाइम्स हो जाएगा। जबकि आपने अगर 4 मल्टीप्लाई किया है तो स्टैंडर्ड डिविएशन बस 4 टाइम्स ही होगा, स्टैंडर्ड डिविएशन 4 टाइम्स ही होगा और मीन भी आपका 4 टाइम्स ही होगा, वेरिएंस 16 टाइम्स हो जाएगा। ठीक है, लास्ट डिस्कशन जो हमारा यहाँ पर होना चाहिए था आज के सेशन में वो कंप्लीट हो गया है। ठीक है, we are going to do some practice now, लेकिन, uh, ये समझना जरूरी है कि यार अभी जो हमने डिस्कस किया वो क्वेश्चन में पूछते कैसे हैं, है ना, क्वेश्चन में पूछते कैसे हैं वो यहाँ पर जो है अब आपको जो है देखने के लिए मिलने वाला है। ठीक है, ऑलराइट। हम्म। अ, कोनिक सेक्शन एक बच्चा पूछ रहा है हो गया है क्या? कोनिक सेक्शन junoon-e-jee में नहीं हुआ है, अभी हमारा सैटरडे को सर्कल्स का सेशन होने वाला है, सर्कल्स के बाद में कोनिक सेक्शन का नंबर आ जाएगा। ठीक है, so it is on the way, आने वाला है बस। अ, 2019 में देखो क्या सवाल पूछा गया था, these questions are easy, है ना, ये समझ में आना चाहिए कि आपको ये आसान सवाल है। क्या बोल रहा है ये, the mean of a set of 30 observations is 75। ठीक है, मीन का ओल्ड वाला वैल्यू कितना है, 75 के बराबर है। ओके, ये हमें समझ में आया। Okay, uh, if each other, if each other observation is, if every observation, ऐसा कुछ होना चाहिए, ईच अदर क्या होता है, इफ, uh, ईच ऑब्जर्वेशन होना चाहिए, ईच अदर नहीं, हाँ each observation, if each observation is multiplied by a non zero number lambda, है ना, हर एक ऑब्जर्वेशन में आपने लैम्डा मल्टीप्लाई कर दिया, then each of them is decreased by 25, फिर आपने उसको 25 से डिक्रीज भी कर दिया, देयर मीन रिमेन्स द सेम। तो यहाँ पर अगर आप यहाँ पे देखते हो तो आपका न्यू मीन जो कैलकुलेट हो रहा है वो कैसे होगा, अगर आपने कोई लैम्डा मल्टीप्लाई किया है तो आपके मीन के अंदर भी लैम्डा मल्टीप्लाई हो जाना चाहिए था, तो हो गया। ओरिजिनल जो आपका मीन है उसके अंदर लैम्डा मल्टीप्लिकेशन में क्यों आ जाएगा, क्योंकि आपने हर एक वैल्यू के अंदर जो है लैम्डा मल्टीप्लाई कर दिया। लेकिन मल्टीप्लाई करने के बाद में आपने क्या देखा कि आपने एक और स्टेप कर दिया, आपने क्या किया फिर हर एक ऑब्जर्वेशन को 25 से डिक्रीज कर दिया। तो ये जो ऑलरेडी आप मीन सोच के बैठे थे ये भी किससे डिक्रीज हो जाएगा, 25 से डिक्रीज हो जाएगा। ना, वो ए ऐड और सब्ट्रैक्ट करने वाला आइडिया जो हमने पहले डिस्कस किया था, एडिंग वाला आइडिया, ठीक है। लेकिन ये क्या बोल रहा है कि ये करने के बाद जो आपके यहाँ पे मीन आता है ना न्यू वाला, वो पुराने वाले से मैच कर जाता है समहाउ। तो ठीक है, पुराना वाला यहाँ पे डाल, रिमेन्स द सेम, आपका मीन का वैल्यू जो है वो चेंज नहीं होता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर बताना है लैम्डा का वैल्यू कितना आना चाहिए, तो ये हो जाएगा आपका हंड्रेड अपॉन सेवेंटी फाइव, मतलब लैम्डा का वैल्यू हो जाएगा आपका फोर बाई थ्री।
लैम्डा का वैल्यू आपका हो जाएगा four by three, B becomes our correct answer. तो ये क्वेश्चन ज्यादा आसान है कि नहीं? ये क्वेश्चन ज्यादा आसान है, इसके अंदर देखो कैलकुलेशन भी बहुत कम है। वो रिलेशन आपको पता होना चाहिए कि कहां पर हमें मल्टीप्लाई करना है, कहां पर आपको सब्ट्रैक्ट करना है, कहां पर ऐड करना है, बस इतना सही है, ठीक है। 2019 JEE Main का क्वेश्चन है, ठीक है। एक और सवाल देखते हैं यहाँ पे, अ, ये 2020 का है। स्पेसिफिकली यहाँ पर जो है मैंने शिफ्ट भी लिखी हुई है, थर्ड सितंबर, अ, जो है सेकंड शिफ्ट में ये वाला सवाल आया था, क्योंकि ऐसे बहुत सारे सवाल हैं इससे मैच करने वाले अलग-अलग शिफ्ट में इसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो मैंने इसके पहले एक, अ, पर्टिकुलर क्वेश्चन के ऊपर स्टार मार्क किया था क्योंकि वो पैटर्न मल्टीपल टाइम्स रिपीट हुआ था। वैसे इस क्वेश्चन के ऊपर भी मैंने स्टार मार्क कर दिया, ये वाला पैटर्न भी मल्टीपल टाइम्स रिपीट हो चुका है ऑलरेडी, ठीक है। Alright, so let us look at this question. क्या है यहाँ पर, क्या सीन चल रहा है, देखना जरा ध्यान से। Uh, let xi be 10 observations. अच्छा, तो यहाँ पे 10 ऑब्जर्वेशंस है, ये क्लियर है। और फिर random variable x, if this is equal to 3 and that is equal to 9, then the standard deviation of these observations is how much? अब चालाकी देख रहे हो इनकी, है ना, परेशान करने की आदत जो है गई नहीं है इनकी। आपको यहां पर बस इतना सा पता होना चाहिए कि स्टैंडर्ड डिविएशन के अंदर मैं अगर ये चाहता हूं, स्टैंडर्ड डिविएशन के अंदर मैं ये चाहता हूं, अंडर रूट के अंदर सिग्मा एक्सआई का square upon n minus x, uh, x bar का स्क्वायर, और एक्स बार के प्लेस में क्या लिख सकता हूं मैं, सिग्मा एक्सआई अपॉन एन का स्क्वायर। समझ रहे हो? क्या किया मैंने, बस यहां पर जो है एक्स बार जो हमें देखने की आदत है उसको जो है फॉर्मूले में एक्सपांड करके लिख दिया। आप मुझे बताओ कि अभी हमने क्या डिस्कस किया, अभी हमने यही तो डिस्कस किया कि अगर मैं यहाँ पे अपने एक्सआई में से अगर कोई एक कांस्टेंट क्वांटिटी सब्ट्रैक्ट कर दूं, एक्सआई में से अगर मैं कोई कांस्टेंट क्वांटिटी सब्ट्रैक्ट कर देता हूं तो मेरा स्टैंडर्ड डिविएशन का वैल्यू चेंज नहीं होता है। तो क्यों ना मैं यहां पे एक्सआई की जगह एक्सआई माइनस पी का स्क्वायर इस्तेमाल कर लूं, क्योंकि उससे ऐसा फील होगा कि आप नया वाला ऑब्जर्वेशन का स्टैंडर्ड डिविएशन कैलकुलेट कर रहे हो। उससे ऐसा लगेगा कि आप नए वाले, नए वाले डेटा का स्टैंडर्ड डिविएशन कैलकुलेट कर रहे हो, ऐसा लगेगा आपको। देखो यहां पर आपने यहां पर क्या किया, हर एक डेटा में से पी पॉइंट हटा के फिर स्क्वायर किया, पी वैल्यू हटा के फिर स्क्वायर करी, एन से डिवाइड किया, एंड यहां पर भी आपने वही काम किया, हर एक ऑब्जर्वेशन में से आपने पी सब्ट्रैक्ट किया, फिर आपने यहाँ पे एन से डिवाइड किया, फिर आपने यहाँ पर स्क्वायर किया, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि ये दोनों अलग-अलग होना चाहिए क्योंकि ये डेटा अलग है, ये डेटा अलग है, ये पुराना वाला डेटा है जो यहाँ पे वो पूछ रहा है, ये नया वाला डेटा है जिसके बारे में कुछ कुछ इंफॉर्मेशन यहाँ पर मुझे पता है। लेकिन हम क्या जानते हैं, हम ये जानते हैं कि यार स्टैंडर्ड डिविएशन जो है चेंज होता ही नहीं है। अगर आप यहाँ पे कांस्टेंट सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो आपका स्टैंडर्ड डिविएशन चेंज नहीं होगा। So let us calculate this blue expression and इसका जो स्टैंडर्ड डिविएशन आएगा वही मेरा आंसर होगा ओरिजिनल एक्साइज के लिए भी।
ठीक है। सो आपके पास में ये दिया हुआ है क्वेश्चन में, एक्स आई माइनस पी का स्क्वायर का सिग्मा दिया हुआ है 9 के बराबर, यहाँ पे बस लिखना है 9, ठीक है। समझ रहे हो, इतना आसान सवाल है ये, लेकिन आपको ये पता तो हो। अब ये मैं आपको लेक्चर के पहले मिनट में नहीं बता सकता था, है ना? यहाँ तक आखिरी मिनट तक आना पड़ेगा हमें, तो यही है बस कि एंड तक बने रहो तो आपको यहाँ पे सब कुछ पता रहता है। सो अंडर रूट के अंदर आपको बेसिकली यहाँ पर क्या मिलेगा, sigma X I minus P का स्क्वायर, ये डेटा डाल दो यहाँ पे 9, और नीचे क्या है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितने हैं 10, तो 10 से डिवाइड कर दो, minus sigma X I minus P, sigma X I minus P का डेटा भी दिया हुआ है 3 के बराबर, डाल दो फिर यहाँ पे, अपॉन एन कितना है 10 के बराबर, बस कैलकुलेट करो, ये आंसर देगा आपका। तो आपको क्या यहाँ पर दिखना चाहिए, आपको ये इंफॉर्मेशन दिखना चाहिए कि हाँ ये तो यूजेबल इंफॉर्मेशन है, इसको मैं यूज कर सकता हूं जल्दी जल्दी, ठीक है। नाइन बाय टेन क्या करोगे इसका, यहाँ पर जो है ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करो टेन, नाइनटी अपॉन हंड्रेड बनेगा, ये नाइन अपॉन हंड्रेड बनेगा, सब्ट्रैक्ट करोगे एटी वन अपॉन हंड्रेड आएगा, एटी वन अपॉन हंड्रेड का अंडर रूट कितना हो जाएगा, नाइन अपॉन टेन हो जाएगा, नाइन अपॉन टेन इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। These questions just look difficult but those are really easy question. और इसी से मिलता जुलता दिखने वाला सवाल और एक है हमारे पास, ठीक है, ये भी jee main 2020 में ही आया है, ठीक है, लेकिन ये थर्ड सितंबर का है और ये नाइन्थ जनवरी का है, ठीक है। तो ये, ये सवाल और ये पैटर्न भी आपको देख के समझ में आना चाहिए कि एक ही ईयर के अंदर मल्टीपल शिफ्ट्स में सेम टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, इसीलिए आप यहाँ पे जब पहला अटेम्प्ट दोगे तो उसके सारे पेपर्स के सॉल्यूशन देखना, जब दूसरा अटेम्प्ट दोगे तो उसके सारे पेपर्स के सॉल्यूशन देखना। आपको हो सकता है कि थर्ड अटेम्प्ट वाले पेपर में कहीं ना कहीं फायदा हो जाए, हो सकता है कि आपको सेकंड अटेम्प्ट वाले पेपर में फायदा हो जाए, कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है आपको वो सॉल्यूशंस देख के फायदा होता है, ठीक है। सो वो भी Unacademy JEE के ऊपर ही सबसे पहले आपको देखने के लिए मिलता है। So make sure that you, uh, stay connected. Subscribe तो आएगा सारे बच्चों ने कर ही लिया होगा जो यहाँ पर सेशन देखने, और लाइक भी मेरे ख्याल से कर ही दिया होगा। वैसे बच्चे यहाँ पे जो है संभव भूल जाते हैं पढ़ाई करते करते लाइक करना, ठीक है। ऑलराइट, दिखने में आशुतोष बोल रहा है कि सर बड़ा डिफिकल्ट दिख रहा है, यही तो डर हटाना है, यही तो डर हटाना है, ये डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। Uh, can 2023 aspirant watch this? Ayush yes, 24 वाले भी देख सकते हैं इसको, ठीक है। बहुत ही चिंदी टॉपिक है, आपको यहाँ पे बस स्टार्टिंग से देखना है, ठीक है। पहले मिनट से जो मैंने यहाँ पर बोलना स्टार्ट किया वो अगर आप यहाँ पे सुन रहे हो तो आपको यहाँ पर जो है समझ में आ जाएगा, भले ही आप यहाँ पे नाइन्थ क्लास के बच्चे भी हो तो भी आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा कि चल क्या रहा है, ठीक है। सो बिल्कुल देखो, आप यहाँ पे कोई टेंशन नहीं है, ठीक है आयुष। ऑलराइट, ऑलराइट, कोएफिशिएंट ऑफ स्टैंडर्ड डिविएशन, देखो जो यहाँ पर jee के सिलेबस के लिए इंपॉर्टेंट है वो तो मैं यहाँ पे कवर कर रहा हूँ, लेकिन हो सकता है कि आपके बोर्ड्स में, आपके बोर्ड्स की जो टेक्स्ट बुक है उसके अंदर और भी कई सारी चीजें हो सकती हैं। जैसे कि मुझे याद है कि यहाँ पे रेंज का भी डिस्कशन होना चाहिए, कुछ बोर्ड्स के अंदर है, अ, कुछ बोर्ड्स के अंदर और एक टर्म होती है, है ना, वो मैं यहाँ पे जब महाराष्ट्र बोर्ड में पढ़ाता था, मतलब महाराष्ट्र बोर्ड में पढ़ाता मतलब मुंबई में जब पढ़ाता था, तो महाराष्ट्र बोर्ड के जो बच्चे थे वो, अ, डाउट पूछते थे, ठीक है, कि सर ये, ये statistics में ये वाला पोर्शन नहीं आया समझ में, तो, अ, वो भी कुछ तो होता है, है ना। तो, अ, कुछ कुछ चीज़ें और एडिशनल हैं, ठीक है, बट, अ, जो इस्तेमाल होता है, जो यहाँ पे पूछा जा रहा है jee के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट है, वो हमने इस सेशन में बेटा कवर किया है, ठीक है।
हम्म, तो बोर्ड में हो सकता है कि आपको एक दो एक दो टॉपिक्स और पढ़ने पड़े, ठीक है। Okay, I can believe that this is easy. <laughs> Okay, ये इजी है, देखो मैं आपको बताता हूँ इजी क्यों है। Let the observations X I satisfies the equation this. तो ये आपको फील हो रहा है ना कि ये एक्स आई माइनस फाइव देने का रीजन क्या है, क्योंकि एक्स आई इस्तेमाल करो कैलकुलेशन में, चाहे एक्स आई माइनस फाइव का इस्तेमाल करो, आंसर सेम आता है स्टैंडर्ड डिविएशन और वेरिएंस का, ये हमें पता है, ठीक है। तो वो कहीं ना कहीं ये इस्तेमाल करवा रहा होगा, ठीक है। ये पिछले वाले क्वेश्चन में ये तो सीखा हमने कि यार एक्स आई माइनस पी, यहाँ पे पी की वैल्यू फाइव उसने क्लियरली देके रखी है, यहाँ पे पी दे दिया था, ठीक है, तो भी हमें फर्क नहीं पड़ा। If mu and lambda are the mean and variance of the observation this, तो आप यहाँ पे ये सोचो कि एक्चुअली यहाँ पर जो है स्टार्टिंग पॉइंट है एक्स आई, ठीक है, फिर यहाँ पे जो डेटा अवेलेबल है वो एक्स आई माइनस फाइव के लिए है और जो पूछा है वो एक्स आई माइनस थ्री के लिए है। सो तीन अलग-अलग लेवल्स पे बस आपको यहाँ पर सोचना है, इंटरमिक्सिंग करनी है, आपके यहाँ पे आंसर आते जाएँगे। देखो मुझे बताओ कि आपको तो एक्स आई माइनस फाइव का इंफॉर्मेशन पता है ना, आपको तो एक्स आई माइनस फाइव का इंफॉर्मेशन पता है, तो कैलकुलेशन भी आप उसके लिए ही कर पाओगे, ठीक है। कैलकुलेशन किस किस की करनी है हमें, मीन और वेरिएंस दोनों की कैलकुलेशन करनी है, करते हैं। तो आपको यहाँ पर जो मीन का कैलकुलेशन है वो एक्स आई माइनस फाइव वाले डेटा के लिए कितना आएगा, मीन का कैलकुलेशन बेसिकली आपको यहाँ पर बनता है sigma X I minus five obviously, है ना, और नीचे कितना आ जाएगा, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितने हैं यहाँ पे, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस आपके यहाँ पे दस है, ठीक है, दस है ना, दिख रहे हैं सर बच्चों को, दस, ठीक है। सो टेन से डिवाइड करेंगे। सो, uh, आपके पास में यहाँ पर ये जो sigma X I minus five है ये तो दिया हुआ है ना, ये तो दस के बराबर है, तो मतलब ये डेटा कितना आ गया आपका, वन के बराबर आ गया। तो ये जो एक्स आई माइनस फाइव वाला जो आपका डेटा का सेट है उसका मीन आपको यहाँ पर पता चल चुका है, ठीक है, उसका मीन आपको यहाँ पे पता चल गया है। कितना पता चल गया है, ये आपको पता चल गया है वन के बराबर। तो अगर आप यहाँ पे अब एक दूसरा डेटा सेट पे जाना चाहते हो, एक्स आई माइनस फाइव से आप एक्स आई पे जाना चाहते हो, तो इसका मीन के साथ में क्या होगा? क्या ऐसा लग रहा है कि आपके पास में जो ओरिजिनली आंसर आ चुका है उसमें फाइव ऐड करना पड़ेगा? करना पड़ेगा क्या? क्योंकि आपने इसका मतलब हर एक डेटा में पांच ऐड किया होगा तभी तो ये एक्स आई माइनस फाइव से एक्स आई बना होगा। अगर आपने हर एक डेटा में पांच ऐड करके ये अटेन किया है तो फिर मीन के लिए भी आपको इसके अंदर पांच ऐड कर लेना चाहिए, और इस वाले डेटा सेट का जो मीन आएगा वो छह के बराबर आएगा मतलब। लेकिन आपको पूछा गया है नीचे वाला, तो इसको भी आप यहाँ पे बता सकते हो। आपको यहाँ पे एक्स आई माइनस फाइव से एक्स माइनस थ्री पे अगर जाना है तो आप यहाँ पे कितना ऐड करवा रहे हो हर एक डेटा सेट में। डेटा सेट को चेंज करने के लिए आप यहाँ पे हर एक वैल्यू में कितना ऐड कर रहे हो, दो ऐड कर रहे हो। हर एक वैल्यू में आप टू ऐड करोगे तो यहाँ पे एक्स आई माइनस फाइव से एक्स माइनस थ्री पे पहुंच जाओगे। तो आपने मीन के अंदर भी क्या करना चाहिए, उतना ही वैल्यू ऐड करना चाहिए ना। मीन तो यहाँ पे बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम करता है, ठीक है। तो ये बेसिकली आपका इसका मतलब तीन देगा आंसर। अरे तो आपका आंसर आ गया, आपका आंसर आ गया एक्स आई माइनस थ्री वाले data set, X I minus three वाला जो आपका डेटा सेट है उसका जो मीन है उसको हम म्यू से डिनोट कर रहे हैं, तो ये बेसिकली आपका म्यू है, ये जो निकला है ये आपका बेसिकली म्यू का इंफॉर्मेशन, ठीक है। सो म्यू तो आपका आ गया, मतलब यहाँ पे पहले थ्री आना चाहिए। सो ये और ये तो आपका हो गया गलत, है ना। पहला वाला जो आपका यहाँ पे वैल्यू है वो सिक्स तो नहीं आ सकता, पहला वाला वैल्यू आपका थ्री आना चाहिए। अब यहाँ पर हमारे पास जो दूसरा डिस्कशन है वो वेरिएंस के लिए है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फिर से वेरिएंस कैलकुलेट करूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे सिग्मा स्क्वायर भी हटाओ, चलो इसको, ठीक है, वी ए आर लिखते हैं, खत्म कहानी। वेरिएंस का फॉर्मूला क्या है, सिग्मा एक्स आई माइनस फाइव का होल स्क्वायर। किस, किस डेटा सेट के लिए कर रहा हूं मैं, बीच वाले डेटा सेट के लिए कर रहा हूं, ठीक है। एक्स आई माइनस फाइव का whole square upon number of observations minus mean जो भी आपका निकला है, मीन इस केस में कितना निकला है वन, उसका स्क्वायर, है ना। मीन यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं ना, क्योंकि ये जो एक्स आई माइनस फाइव है उसी को यहाँ पर यूज करूँगा मैं। सो आपको सिग्मा एक्स आई माइनस फाइव का स्क्वायर दिया कितना है, चालीस के बराबर दिया, ठीक है। तो ये हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा आपका चालीस अपॉन दस एंड माइनस वन, मतलब ये हो जाएगा आपका तीन के बराबर। आपको ये दिख रहा है कि आपका वेरिएंस जो है वो कितना आया, वो तीन के बराबर आया, लेकिन किसके लिए आया, वो आपका आया ना, कुछ तो आया आंसर। वो कौन से डेटा सेट के लिए है, तीन डेटा सेट यहाँ पे आप इमेजिन करो, हालाँकि यहाँ पे दो से भी काम चल जाता। ये पहला वाला जो एक्सआई वाला डेटा सेट है ये इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे हमारे लिए इस क्वेश्चन में, ठीक है। चलो हमने यहाँ पे एक्सआई माइनस फाइव वाले डेटा सेट के लिए वेरिएंस कैलकुलेट कर लिया है, वो कितना आया है, तीन के बराबर आपका निकल कर आया है। अब मैंने यहाँ पे अगर जो है केवल सब्ट्रैक्ट ही किया है, या तो फाइव सब्ट्रैक्ट किया है या फिर थ्री सब्ट्रैक्ट किया है, मल्टीप्लाई तो मैंने कुछ किया नहीं है। तो सब्ट्रैक्ट जब होती हैं चीजें या फिर ऐड जब होती हैं चीजें, तो वेरिएंस को कहाँ फर्क पड़ता है, स्टैंडर्ड डिविएशन और वेरिएंस तो सेम रहेंगे आपके। तो इसका मतलब यहाँ पे आंसर अगर थ्री आया है तो यहाँ पर भी आंसर थ्री आएगा, यहाँ पर भी आंसर थ्री आएगा। तो आपको यहाँ पे नीचे वाला चाहिए था, तो नीचे वाले का आंसर कितना आएगा आपका, नीचे वाले का आंसर आपका ये लैम्डा थ्री के बराबर आएगा, तो आपका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, समझ रहे? तो आप यहाँ पे एक्स आई माइनस फाइव के लिए ही कैलकुलेशन कर रहे हो, आपने ये दोनों वैल्यूज कैलकुलेट किए जो बहुत ही ऑब्वियस थे कैलकुलेट करना, लेकिन पूछा आपको क्योंकि इस डेटा सेट के लिए था, तो आपने नोटिस किया कि यहाँ पर मैंने टू ऐड करना चाहिए और यहाँ पर मैंने कोई चेंज नहीं करना चाहिए, यहाँ पर मैंने टू ऐड करना चाहिए, यहाँ पर मैंने कोई चेंज नहीं करना चाहिए। This is, this is the power of knowing this last topic, ठीक है, जो आपको यहाँ पर अभी पढ़ाया गया है, ठीक है, adding and multiplying data with a constant, ठीक है। इसके ऊपर सवाल आ रहे हैं, काफी फ्रीक्वेंटली आ रहे हैं और सॉल्व करने में ये ज्यादा आसान होते हैं as compare to the regular question of standard deviation and, uh, variance, क्योंकि उसके अंदर आपको एक्चुअली कैलकुलेशन करनी पड़ती है। यहाँ पे कैलकुलेशन है, मौजूद है सब कुछ आपके पास, ठीक है, आपको अच्छे तरीके से सोचना है। Uh, let us do another question from JEE Main 2020। Now this is actually a good question. ये वाला क्वेश्चन देखें एक बार सारे बच्चे, ठीक है, ट्राई करो। Yes, A was the answer last time, yes, बहुत बढ़िया, ठीक है। Alright, so let us, let us do this, let us do this. देखते हैं यहाँ पर क्या आंसर आता है बच्चों का। क्या है फाइनल सवाल आप यहाँ पे करके बता सकते हैं।
यस, अतुल मेरे बाल देखा, हाँ हेयर कट का समय हो चुका है। ऑलराइट, सो देखो ये वाले क्वेश्चन में क्या हो रहा है, mean and standard deviation of 10 observations are 20 and 2 respectively. ठीक है, तो आपका मीन, अ, जो है वो कितना निकला है, मीन आपका यहाँ पर जो है 20 के बराबर है और सिग्मा आपका जो है वो 2 के बराबर है। Okay, no problem. Standard deviation, each of these 10 observations is multiplied by p and then reduced by q. Each of the observation is multiplied by p and reduced by q, uh, where p and q are not zero. Okay, uh, if the new mean and new standard deviation become half of the original value, then q is equal to how much? ऐसा ये सवाल है। तो हम यहाँ पर, अ, चेंजेस जो है उनको इनकॉर्पोरेट करना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, ये जो है इनको अगर मैं स्पेसिफिकली लिखना चाहूँ तो ये ओल्ड वाले हैं, ओरिजिनली ये था, फिर आपने कुछ तो छेड़खानी करी है ना, क्या करी आपने? Uh, each observation, uh, each of these 10 observations is multiplied by p. अगर आपने हर एक ऑब्जर्वेशन को p से मल्टीप्लाई किया है तो आपका जो न्यू मीन आना चाहिए क्या वो भी p से मल्टीप्लाई हो जाएगा? तो ये होना चाहिए था। आपका ओरिजिनली मीन जो है 20 था, आपने हर एक ऑब्जर्वेशन को 20 से मल्टीप्लाई किया तो ये 20p हो जाना चाहिए था, लेकिन फिर आपने और एक चेंज कर दिया, देन रिड्यूस्ड बाय क्यू। अगर आपने हर एक ऑब्जर्वेशन को फिर बाद में 20 से रिड्यूस भी कर दिया तो आपका मीन भी एक्चुअली, अ, क्यू से रिड्यूस हो जाएगा। अगर आपने हर एक ऑब्जर्वेशन को क्यू से रिड्यूस किया है तो आपका मीन भी क्यू से रिड्यूस हो जाएगा। ठीक है, but then what do you observe if the new mean is half of the original value? Standard deviation अभी मैंने स्किप कर दिया बीच में से पढ़ते समय। New mean is half of the original value. Original value कितनी थी इसकी? 20, तो ये कितना हो चुका है, मतलब 10 के बराबर। तो ये हमारी एक इक्वेशन बन गई, ये हमारी एक इक्वेशन बन गई। ठीक है, तो इसको संभाल के रख लो। ओके, एंड देन हमारे पास यहाँ पे जो है मीन के लिए तो इक्वेशन बन चुकी है। हमारे यहाँ पर जो नया, अ, स्टैंडर्ड डिविएशन है उसके लिए देखो यहाँ पर क्या बनेगा, न्यू स्टैंडर्ड डिविएशन। ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, अगर मैंने यहाँ पे, अ, कोई भी वैल्यू मल्टीप्लाई करी है तो स्टैंडर्ड डिविएशन भी उतने टाइम्स हो जाता है। स्टैंडर्ड डिविएशन अगर उतने टाइम्स हो जाएगा तो यहाँ पर आपको पी टाइम्स ऑफ 20 मिलेगा। लेकिन अगर मैं कोई वैल्यू अगर सब्ट्रैक्ट करता हूँ तो स्टैंडर्ड डिविएशन को कोई फर्क नहीं पड़ता। स्टैंडर्ड डिविएशन बोलता है सब्ट्रैक्ट करो ऐड करो वैल्यूज के अंदर, मैं यहाँ पर जो है अपनी वैल्यू चेंज नहीं करूँगा। लेकिन हाँ, आपने अगर कुछ मल्टीप्लाई किया है तो मैं भी जो है वो चीज मल्टीप्लीकेशन में ले लूँगा। ठीक है, लेकिन ये करने के बाद में हमने नोटिस क्या किया, हमने नोटिस किया कि यहाँ पर आपका जो आंसर है वो स्टैंडर्ड डिविएशन का भी ओरिजिनल के कंपैरिजन में आधा हो जाता है। New standard deviation becomes half of the original value. ठीक है, तो half of the original value मतलब कितना हो जाएगा, 1 के बराबर हो जाएगा, समथिंग लाइक दिस। ठीक है, तो ये बेसिकली आपका यहाँ पर जो है, अ, डिस्कशन चल रहा है। हाँ, और यहाँ पर जो है ओरिजिनल वैल्यू जो स्टैंडर्ड डिविएशन की है वही यहाँ पर इस्तेमाल करनी पड़ेगी, विच इज इक्वल टू 2। ठीक है, तो let us make that change as well. Original जो आपकी स्टैंडर्ड डिविएशन की वैल्यू है उसमें आपको पी मल्टीप्लाई करने से नया स्टैंडर्ड डिविएशन मिलना चाहिए था, which was, which is half of the original value. तो यहाँ से आप अगर कैलकुलेट करते हो पी का वैल्यू तो आता है वन बाई टू। पी का वैल्यू जो वन बाई टू आपके पास में आया है उसको अगर यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करते हो तो आपको यहाँ पर जो है मिलता है 10। 10 और 10 आपस में कैंसिल हो जाएँगे और क्यू का वैल्यू आ जाएगा आपका 0।
ठीक है, और जीरो यहां पर आपका क्यू का वैल्यू हो नहीं सकता, ऐसा तो उसने क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन दिया है। तो यहां पर आप करेंगे क्या, यहां पर आप अटक जाओगे अगर आप ये भूल जाते हो कि यहां पे मॉड आना चाहिए था। आप अगर यहां पे p से अगर किसी भी, अ, जो है वैल्यू को मल्टीप्लाई कर रहे हो, डेटा सेट को अगर p से मल्टीप्लाई कर रहे हो, तो नया जो आपका स्टैंडर्ड डिविएशन होता है उसके कैलकुलेशन में एक्चुअली फॉर्मूले में मॉड आता है, ठीक है, समझ रहे हो। इसलिए ये क्वेश्चन अच्छा है क्योंकि इतनी छोटी सी डिटेल के ऊपर फोकस कर रहा है यहां पर मॉड आता है, डायरेक्टली आपने p multiply करके नहीं लिखना चाहिए, ठीक है। तो आपको यहां पर मिलता क्या, अगर आप ये मॉड का भी ध्यान रखते हैं तो आपको p के दो पॉसिबल मिलते हैं, वैल्यू मिलते हैं plus minus one by two. आपको यहाँ पे p के दो वैल्यू मिलते हैं, है ना, वन बाई टू तो मिल रहा है, मॉड p का वैल्यू वन बाई टू मतलब p का वैल्यू आपको plus minus one by two है। प्लस वन बाई टू हम इस्तेमाल करके ऑलरेडी देख चुके हैं। प्लस वन बाई टू अगर मैं यहाँ पे इस्तेमाल करता हूं तो यहाँ पर बनता है प्लस टेन, और टेन और टेन कैंसिल होकर क्यू का वैल्यू आता है जीरो, तो ये तो यूजलेस है। माइनस हाफ एक ऑप्शन है आपके पास में, दूसरा माइनस हाफ अगर आप यहाँ पे इस्तेमाल करते हो तो हो जाएगा माइनस टेन के बराबर, ठीक है। और अल्टीमेटली क्यू के लिए अगर आप कैलकुलेट करोगे तो आपको मिलता है माइनस ट्वेंटी, ठीक है। और P is equal to one by two, Q is equal to zero, तो ये तो हो जाएगा आपका केस इग्नोर, क्योंकि उसने दिया हुआ है कि Q cannot be equal to zero. But for P is equal to minus half, आप यहाँ पे जब कैलकुलेशन करोगे तो आपको मिलता है twenty into minus half minus Q is equal to ten, which gives us Q is equal to minus twenty, जो एक्चुअली एक पॉसिबिलिटी है और हम यहाँ पे ऑप्शन सी में नजर आ रही है। समझ में आ गया सारे बच्चों को? ठीक है, तो आज के दिन आपको इतना ही परेशान करने का इरादा है मेरा, ठीक है। आपको यहाँ पर जो है एंड टू एंड हर एक चीज जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है statistics से रिलेटेड वो मैंने आपको यहाँ पर बता दी है, ठीक है। कुछ बच्चे जैसे यहाँ पर बोल रहे थे कि बोर्ड्स में आपकी जो बुक है टेक्स्ट बुक के अंदर आपको कुछ चीजें और मिल सकती हैं, वो आप यहाँ पे बोर्ड्स लेवल पे ही पढ़ लें, उतना भी काफी सफिशिएंट है। हमने यहाँ पर जो भी डिस्कशंस किए हैं वो JEE पॉइंट ऑफ व्यू से किए हैं, एंड इसलिए यहाँ पर जो है हमारे पास जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे वो इतने ही थे, ठीक है। अ, यहाँ पर मैंने डेलिबरेटली जो है सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की मदद से ही आपको यहाँ पर जो है टॉपिक समझाने की कोशिश करी है, ताकि आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंस समझ में आए कि कितने फ्रीक्वेंटली सवाल आ रहे हैं, ठीक है। And now I am going to give you five important practice problems as well, ठीक है। एंड ये प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स आप यहाँ पे सॉल्व करो। आज, अ, यहाँ पर हो सकता है कि कुछ कुछ क्वेश्चंस में आपको यहाँ पे थोड़ा, अ, है ना रुक कर कैलकुलेशन करनी पड़े, but spend some time on it, क्योंकि, अ, statistics में अपार्ट फ्रॉम कैलकुलेशन और कोई आपको दिक्कत नहीं आ सकती है। इतना ही है। कितनी देर से पढ़ रहे हैं हम यहाँ पे, कितना टाइम स्पेंड किया हमने, इतने आसानी से चार नंबर आपको लाइफ में कभी नहीं मिलेंगे। तीन घंटे के अंदर चार नंबर, तीन घंटे में हमने यहाँ पर जो टाइम स्पेंड किया है वो सफिशिएंट यहाँ पर आपके चार नंबर जो आपके आने वाले हैं उसको लाने के लिए, ठीक है। All right, so practice problem एक बार देख लें सारे बच्चे।
jee main 2015 का पहला क्वेश्चन यहाँ पर मैं आपको दे रहा हूँ एज होमवर्क, ठीक है। ये आपके होमवर्क है, आपको इनको करना है और मैं बिल्कुल भी जो है इनके सॉल्यूशन बताने में इंटरेस्टेड नहीं रहूँगा क्योंकि आप इनको कर लोगे, मुझे पता है, ठीक है, डेफिनेटली कर लोगे। लेकिन अगर कोई बच्चा नहीं कर पाता है तो कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली बताना, ताकि बाकी बच्चे आपकी हेल्प कर पाए, ठीक है, और बाकी बच्चे हेल्प करना, ठीक है। And this actually happens on our Telegram channel as well कि बच्चे अगर डाउट पोस्ट करते हैं तो दूसरे बच्चे भी यहाँ पे सॉल्यूशन बता देते हैं, ठीक है। So if you are not part of this group already, be a part of that, ठीक है। uh, क्या है वो, T dot M E, T dot M E slash Sameer chat, ठीक है, Sameer chat, not chat, chat, alright. तो समीर चैट, तो इसके साथ में आप जो है उस टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर भी आ सकते हैं, काफी अच्छे वहां पर जो है बच्चों का यहाँ पर जो है डिस्कशन मुझे देखने के लिए मिलता है, ठीक है। आ, मतलब एक बच्चा अगर डाउट पोस्ट कर भी रहा है, फोटो अगर पोस्ट कर रहा है, तो दूसरे बच्चे यहाँ पर जो बेसिकली उसको सॉल्व कर पाते हैं वो सॉल्यूशन भी उसका पोस्ट करते हैं, ठीक है। आप भी जो है एक अच्छी कम्युनिटी का पार्ट बनना चाहते हैं तो ज्वाइन करें, ठीक है, और वहाँ पे आके है ना आप भी यहाँ पे जो है बाकी बच्चों के डाउट्स भी सॉल्व कर सकते हैं, अपने डाउट्स भी वहाँ पे पोस्ट कर सकते हैं, ठीक है। बट I don't think कि वहाँ पे इन क्वेश्चंस का डिस्कशन जो है करने की जरूरत पड़ेगी, ये आप खुद से कर लोगे आज का सेशन अगर आपने अच्छे से देखा है तो, ठीक है। So first question, then we have our second question JEE Main 2016 का है, ये 15 का है, ये 16 का है, ठीक है। Then there is third question from JEE Main 2019। दिखने में फिर से देखो काफी गंदा सा है, डरना नहीं है, लेकिन डर गए तो नहीं होगा, है ना। यहाँ पे इसको ओपन करना, सिग्मा की प्रॉपर्टीज इस्तेमाल करना मैंने बहुत बार सिखा दिया आज के सेशन में, ठीक है। सिग्मा आप ब्रेक कर सकते हो, अलग अलग यहाँ पर जो है कांस्टेंट बाहर आते हैं, वो सब कुछ यहाँ वाले क्वेश्चन में इस्तेमाल होने वाला है, ठीक है। So make a good use of the knowledge that we studied, है ना, in today's session. JEE Main 2019 का सवाल, fourth question is from JEE Main 2020, integer type का क्वेश्चन, ठीक है। इसके अंदर थोड़ी सी कैलकुलेशन है, let me be very honest, इसके अंदर कैलकुलेशन है, लेकिन but stay with the calculation, आपको आंसर निकालते पक्के से आएगा, ठीक है। And then we have one more question from JEE Main 2020, ठीक है। ये सारे ही सवाल आपको करते आएंगे, I am pretty sure about this, लेकिन थोड़ा सा क्वेश्चंस के साथ में रुकना, आंसर की यहाँ पर मैंने इंक्लूड कर दी है, तो आपको यहाँ पर दिक्कत नहीं आएगी आंसर चेक करने में। But do let me know in the comment section अगर आपको बाई चांस दिक्कत आती है। एंड यहाँ पर ये बताओ कि नेक्स्ट यहाँ पर मैथमेटिकल रीजनिंग भी हो जाए, मैथमेटिकल रीजनिंग वैसे यहाँ पर जो ऑलरेडी सेट फ्लो है उसके अंदर uh, आपका pair of straight lines followed by circles है ना, ये तो है ही। बीच में कहीं ना कहीं हाँ मैथमेटिकल रीजनिंग का भी यहाँ पर मैं डिस्कशन करना चाहूंगा, क्योंकि वो भी आपका जो है एक most expected and easiest topic में से एक है, ठीक है। सो उसको भी यहाँ पर मैं डेफिनेटली इंक्लूड करना चाहूंगा। और आपने यहाँ पर जो है अभी अगर आ, कोई बड़े बड़े ऐसे टॉपिक्स अगर मिस आउट कर दिए हैं, live daily dot M slash J के ऊपर जाके आप देख सकते हैं। क्लास इलेवंथ एंड ट्वेल्थ के फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के सारे टॉपिक्स आपको मिलेंगे। अगर आप 2022 एस्पिरेंट हैं तो ये आपके लिए थोड़ा सा भारी पड़ सकता है, क्योंकि इसके अंदर हमने वाकई डिटेल में सब कुछ पढ़ा दिया था, ठीक है। लेकिन इसके लिए हमने लिया था एक पूरा साल, है ना। तो यहाँ पे टॉप पे आपको थ्री डॉट ओ के लेक्चर्स दिखाई देंगे, नीचे जाओगे टू डॉट ओ, नीचे जाओगे, अ, वन डॉट ओ, वो सारी चीजें आपको यहाँ पे दिखाई देने वाली हैं। लेकिन ऊपर ऊपर वाले फॉलो कर लो, उतना ही यहाँ पे सफिशिएंट है। अ, एक ही चैप्टर को अलग-अलग ईयर के लेक्चर्स देके प्रिपेयर करने को कोई सेंस नहीं बनता। आप यहाँ पे थ्री डॉट ओ के लेक्चर जो यहाँ पे टॉप पे उनको देख सकते हैं। अ, अगर आप 2023 एस्पिरेंट है तो ये आपने करना चाहिए, लेकिन आप अगर 2022 एस्पिरेंट है और आपको किसी टॉपिक में दिक्कत आ रही है, then I would recommend कि आपने यहाँ पे junoon-e-jee के सेशन जो चल रहे हैं उनको अच्छे तरीके से फॉलो डेफिनेटली करना है, क्योंकि इसके अंदर हम कम समय में आपको पूरा ज्ञान दे रहे हैं, ठीक है। तो जीरो टॉपिक प्रिपरेशन के साथ में जाओगे या यहाँ पे जो है नॉलेज के साथ में जाओगे, ठीक है, ये आपको डिसाइड करना है। और मेरा तो यहाँ पे सजेशन हमेशा ही होता है कि आपको यहाँ पर जो है, अ, नॉलेज के साथ में तो जाना ही चाहिए, भले प्रैक्टिस थोड़ी सी कम रहे, लेकिन हो सकता है कि JEE Main में इतना जो है लल्लू क्वेश्चन आ जाए कि आपको कम प्रैक्टिस के साथ में भी वो सॉल्व करते आ जाएगा, अगर आपके पास में नॉलेज है तो, ठीक है। तो नॉलेज तो आपके इसमें यहाँ पे होना ही चाहिए। junoon-e-jee के सेशन में आपको सबसे कम समय में बेस्ट क्वालिटी कंटेंट जो हम यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं, है ना, उसको आपने यूटिलाइज करना चाहिए। आपका बैकलॉग अगर है, आपको रिवीजन करना है, सभी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बेस्ट सीरीज है, ठीक है। एंड, uh, आप यहाँ पे फर्दर सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म के ऊपर भी जुड़ सकते हैं, जहां पर हमारी नई बैचेस भी स्टार्ट हो चुकी है। QR batch one of the best revision batches आपके यहाँ पे ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। uh, उसका अनाउंसमेंट हमने कर दिया था, ये मत बोलना कि सर आपने बताया नहीं, ठीक है। एंड, uh, उसके साथ साथ आपका फास्ट ट्रैक रिवीजन का जो आपका Special classes, मतलब फ्री क्लासेस के थ्रू जो आपकी यहाँ पे बैचेस हैं वो भी यहाँ पे स्टार्ट होने वाली है फ्रॉम 14, ठीक है। तो आप अगर यहाँ पे क्यूआर बैच अगर बाय चांस नहीं ज्वाइन कर पा रहे हैं because of, uh, some financial issues, आपने डेफिनेटली यहाँ पे जो Fastrack Revision Series हमने लॉन्च करी है Special classes, मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट, उसको भी यहाँ पे Unacademy App के ऊपर डेफिनेटली फॉलो करना चाहिए। बाकी आपके साथ में यहाँ पे यूट्यूब के ऊपर बच्चों तो हम जुड़े हुए हैं, आपको यहाँ पे बेस्ट एंड क्वालिटी कंटेंट हम देने की कोशिश हमेशा ही करते हैं और हमेशा यहाँ पे आपके साथ में जुड़े रहेंगे, ठीक है। लेकिन हाँ, एक जो डिसिप्लिन होता है, एक जो एनवायरमेंट होता है, उसके लिए हम यहाँ पे बच्चों को हमेशा ही रिकमेंड करते हैं कि Unacademy App एक बेहतर, अ, लोकेशन हो सकती है आपके लिए to, uh, take on your preparation to the next level. And यहाँ पे आप SAMEERLIVE के साथ में ज्वाइन कर सकते हैं। मुझे भी यहाँ पर पता चलेगा कि आप सारे स्टूडेंट जो है ऑलरेडी मुझसे Unacademy JEE channel पे पढ़ चुके हैं and further you want to transition on to subscription platform, and आपको यहाँ पे फाइनेंशियल बेनिफिट मतलब discount वाला तो यहाँ पे मिलता ही है फिर उसके चलते, ठीक है। एंड, uh, आइकॉनिक I guess सारे बच्चों को पता होगा is one of the best offering, जहां पर आपको, uh, पर्सनल कोच मिल जाता है, आपको यहाँ पर, uh, स्टडी मटेरियल और आपको यहाँ पर जो अपना, uh, स्टडी प्लानर है वो सारी चीजें इंटीग्रेटेड मिल जाती हैं, तो आपको ज्यादा आसान, आसानी होती है यहाँ पर जो है अपनी जर्नी कवर करने में। Uh, plus also has academically everything, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं तो प्लस के साथ में भी यहाँ पे जुड़ सकते हैं एंड आप यहाँ पे प्लस लेने के बाद में फिर अपग्रेड भी कर सकते हैं इंटू आइकॉनिक, तो वो भी यहाँ पर ऑप्शन आपके इसमें हमेशा ही होता है, ठीक है। सो, uh, स्टे कनेक्टेड, इतना ही कहना चाहूंगा। क्यूआर सीरीज के बारे में जैसे कि मैं यहाँ पर आपको बता रहा था, अगर आपको शेड्यूल देखना है तो इस क्यूआर कोड को अभी के अभी स्कैन करें, because this is definitely your QR code to success, ठीक है। इसको स्कैन करो और यहाँ पर जो है, अ, अपनी तैयारी आगे बढ़ाओ। अ, आपके साथ में यहाँ पे कुछ सेशंस क्यूआर सीरीज के ऑलरेडी हो चुके हैं, आपके साथ में मटेरियल भी यहाँ पर जो है शेयर हमने करना स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। शेड्यूल अगर आपको चाहिए, कन्वीनियंस अगर आपको पता करनी है कि आप यहाँ पे इस बैच में अच्छे तरीके से पार्टिसिपेट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, तो this is the schedule.
Two P M to four P M and then four thirty to six thirty. इसमें हमने ये ख्याल रखा है कि ग्यारहवीं वाले बच्चों का जो है एक अलग से रूटीन क्रिएट हो जाए, बारहवीं वाले बच्चों का अलग से रूटीन क्रिएट हो जाए, और यहाँ पर जो है ड्रॉपर्स तो यहाँ पर और ट्वेंटी ट्वेंटी वाले तो यहाँ पे दोनों ही सेशन अटेंड करना चाहेंगे, ठीक है। अ, मतलब ये हमने इसलिए किया है क्योंकि जो बच्चे यहाँ पे अभी ग्यारहवीं से बारहवीं में जाने वाले हैं, ठीक है, वो भी क्यूआर सीरीज को इस्तेमाल कर सकते हैं अपने रिवीजन के लिए, ठीक है। आप यहाँ पे बस दो से चार आना स्टार्ट कर दो जो ग्यारहवीं से बारहवीं में जाने वाले हैं, ठीक है। तो आपके यहाँ पर पूरा का पूरा जो रिवीजन है वो इलेवंथ क्लास के टॉपिक्स का हो जाएगा before you take on your twelfth class syllabus, ठीक है। सो ये काफी अच्छा आइडिया है आप सभी बच्चों के लिए। uh, नए बैचेस मेरे ख्याल से जो है आपको यहाँ पर पता ही है, क्विक रिवीजन के बारे में तो हमने आपको बता ही दिया, but there are lot more educators on this platform जो अलग-अलग बैचेस यहाँ पर लेते हैं, and we are very proud of having this strong community of educators on this same platform, जहाँ पर uh, बच्चे आके जो है अपने uh, हिसाब से तैयारी कर पाते हैं और इतनी अमेजिंग रैंक ला पाते हैं। हंड्रेड परसेंटाइल तीन बार हैट्रिक स्कोर करना जो है आसान काम नहीं था, लेकिन uh, बच्चों ने करके दिखाया है और इस साल भी यहाँ पे बच्चे कुछ ना कुछ कमाल करके डेफिनेटली दिखाएंगे। बस एग्जाम की डेट आ जाए, है ना, और यहाँ पे एग्जाम हो जाए, उसके बाद में जो है ऑब्वियसली रैंक आ पाएगी, ठीक है। एंड आप यहाँ पे बच्चों जो है प्रोडिजी को मिस मत करना। It is one of the most important exams जो Unacademy App के ऊपर होती है फॉर स्कॉलरशिप, ठीक है। एंड uh, ये आपकी जो डेट्स हैं उनको भी आप यहाँ पे जो है अच्छे तरीके से देख लें, आपका जो टाइम है वो भी अच्छे तरीके से देख लें। Unacademy Prodigy अगर आप सर्च करोगे तो आपको यहाँ पर जो है इन्फॉर्मेशन uh, मिलेगी। आपको डिस्क्रिप्शन में मेरे ख्याल से लिंक ऑलरेडी यहाँ पे प्रोवाइडेड होगा, uh, जिसके थ्रू आप यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हैं फॉर Unacademy Prodigy. Prizes तो मुझे लगता है कि यहाँ पर जो है अच्छे हैं ही, लेकिन अपार्ट फ्रॉम that scholarship है और आपको यहाँ पर जो है एक अपने आप को टेस्ट करने का मौका मिलता है, तो आपने ये टेस्ट मिस आउट डेफिनेटली नहीं करना है। आपको यहाँ पर मेरे ख्याल से ये ऑफर के बारे में पता होगा, ट्वेंटी फोर ईयर्स का, सॉरी ट्वेंटी फोर मंथ्स का अगर आप यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उसके ऊपर आपको यहाँ पे थ्री मंथ्स एडिशनल मिलते हैं और एटीन मंथ्स के ऊपर आपको यहाँ पे टू मंथ्स एडिशनल मिल रहे हैं। So make a good use of it. अगर आप लेना चाहते हैं सब्सक्रिप्शन तो अभी एक अच्छा समय है। और साथ ही साथ यहाँ पे ऑल इंडिया मॉक टेस्ट आपके यहाँ पर जो चल रही है इसमें पार्टिसिपेट डेफिनेटली करें। It is, it is the online version आप यहाँ पे मान सकते हो, ऑनलाइन इक्विवेलेंट मान सकते हो आप यहाँ पे JEE Main का, जो आपको यहाँ पे जो है फुल ऑन जो है आइडिया देगा कि आप कहाँ स्टैंड करते हो, ठीक है। हर संडे यहाँ पर आपको देना है दो से पाँच, सिंपल सा आइडिया है, है ना। JEE Main को सिमुलेट करेगा अच्छे तरीके से और आपको यहाँ पर जो है आइडिया देगा कि आप कहाँ स्टैंड करते हैं, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप जो है इसको अच्छे तरीके से दे दें एंड अपने कॉम्बैट के बारे में भी इंफॉर्मेशन आपको ऑलरेडी होगी। And that is it for the day. मिलते हैं यहाँ पर अपने अगले junoon-e-jee के सेशन में। आज I hope आपको यहाँ पर जो कॉन्फिडेंस आ गया होगा, एक टॉपिक आपके यहाँ पर रेडी हो गया है, ठीक है। टेक केयर बच्चों, बाय बाय, गुड नाइट।